दा इंटेलिजेंट इन्वेस्टर लेखग बेंजामिन ग्राहम परीचे यदि आप हवा में महल बना रहे हैं तो इसे करते रहें यह वह काम है जिसे करना चाहिए अब उन महलों की निव बनाने शुरू कर दें हेनरी डेविड थोरो वाल्डन ध्यान दें कि ग्राहम ने शुरूआत में ही यह गोशना की है कि यह पुस्तक आपको यह नहीं बताएगी कि आप बाजार पर कैसे काबू पाएंगे कोई भी सच्छी किताब यह नहीं कर सकती इसके बजाए यह पुस्तक आपको तीन शक्तिशाली सबक सिखाएगी पहला आप ऐ परिवर्तनिय नुकसान की बादाओं को कैसे कम कर सकते हैं दूसरा आप तिकाउला प्राप्त करने की संभावनाओं को अधिक्तम कैसे कर सकते हैं और तीसरा आप शुए को हराने वाले व्यवहार को कैसे नियंतरित कर सकते हैं जो अधिकाश निवेश्कों को उनकी पूरी क्षमता तक पहुँचने से उन्हें रोकता है 1990 के उत्राद के उच्छाल के वर्षों में जब टेक्नलोजी शेरों का मुल्य हर दिन दुगना हो रहा था तब यह सोचना या कहना बेतु का लगता था कि आप अपने सभी पैसे खो सकते हैं लेकिन 2002 के अंत तक डोटकॉम और दूरसंचार शेरों में से कई ने अपने मुल्य का 90% या उससे अधिक खो दिया था एक बार जब आप अपने पैसे का 90% खो देते हैं तो आपको शुरू करने के लिए उन्निस सो परतिसत लाप्राप्त करना होगा यह जोखिम लेना मुर्खता पूर्ण है कि इससे बाहर निकलना लगबग ऐसंबव है यही कारण है कि ग्राहम लगातार छेर्चार से बचने के महतों पर जोड़ देते हैं केवल अध्याई 6, 14 और 20 को छोड़ कर लेकिन वो भी चेताउनी के साथ लेकिन इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप कितने साउधान है आपके निवेश की कीमत समय के साथ खटती रहती है हालांकि कोई भी उस जोखिम को खत्म नहीं कर सकता ग्राहम आपको बताएंगे कि इसका प्रबंदन और अपने डर को नियंतरन में कैसे करें क्या आप एक intelligent investor है अब एक महतोपून सवाल का जवाब दें ग्राहम के intelligent investor का क्या अर्थ है इस उस्तक के पहले संस्क्रेण में ग्राहम इस शवद को परिभाषित करते हैं और वे यह स्पष्ट करते हैं कि इस तरह की बुध्दी के साथ IQ vs 80 score का कुछ लेना देना नहीं है इसका मतलब केवल परशिक्षू, अनुसाशित और सीखने के लिए उच्छुक होना चाहिए आपको अपनी भावनाओं का उप्योग करने और अपने लिए सोचने में भी सक्षम होना चाहिए ग्राहम इस तरह की इंटेलिजेंस बताते हैं कि मस्तिस्क की तुल्ना में चरित्र आधिक विशेश है इस बात के सबूत उपलवद हैं कि उच्छ IQ और उच्छ सिख्षा बुद्धिमा निवेशक बनने के लिए प्रयापत नहीं है 1998 में लोंग टरम कैपिटल मैनेजमेंट एलपी गनितग्यों कम्प्यूटर वैग्यानिकों और दो नोबेल पूरुसकार विजेता आर्थ सास्त्रियों की बटालियन दुआरा संचालित एक हेजबंड कुछ ही हफ्तों में कुछ ही हफ्तों में दो बिलियन डॉलर से ज्यादा की राशिक खत्म कर दी गई जो कि इस भारी बरकम शर्त पर था कि बोंड मार्केट सामान्य पर लोटे गी लेकिन बोंड मार्केट अधिक से अधिक ऐसा मन्य होती गई और LTCM ने इतना पैसा उधार लिया कि इसके पतन ने वैस्विक वितिय प्रनाली को बहुत छोटा बना दिया और 1720 के वसंत में सर आईजेक न्यूटन ने सौट सी कमपनी जो की इंग्लेंड में सबसे हाट स्टोक थी के शेरों का स्वामितव हासिल किया जब उन्हें लगा कि बाजार हाथ से बाहर निकल रहा था तब महान बाजार बोंड में बेच दिया लेकिन कुछ महिने बाद बाजार में एक जबरदस्त उचाल आया तब न्यूटन फिर से बहुत अधिक कीमत पर बाजार में वापस कूद पड़े और 20,000 पोंड यानि आज के हिसाब से 3,000,000 डोलर से अधिक पैसा खो दिया और इसका हमके शब्दों में न्यूटन एक बुद्धिमान निवेशक से कोसों दूर थे भीड के गरजने से अपने फैसले को ओवर्ड्राइव करके दुनिया का सबसे बड़ा वैज्यानिक मूर्खों की तरह काम करता रहा संक्षेप में यदि आप अभी तक निवेश करने में विफल रहे हैं तो एसा इसलिए नहीं है क्योंकि आप बेवकूफ हैं एसा इसलिए है क्योंकि सर आईजेक न्यूटन की तरह आपने भावनात्मक अनुशाशन विक्षित नहीं किया है जो सफल निवेश की आउशक्त अध्याय आठ में ग्रहम वर्णन करते हैं कि अपनी भावनाओं का उपयोग करके और इंटेलिजेंस से बाजार के स्तर पर उतरने से इंकार कर अपनी बुद्धी को कैसे बढ़ाया जाए वहाँ आप अपनी सीख को माश्टर कर सकते हैं कि एक बुद्धी मान निवेशक होने के नाते दिमाग की तुलना में चरित्र का विशय अधिक है आपदा का इतिहास आईए अब पिछले कुछ सालों के कुछ प्रमुख वितिय विकासों को देखते हैं पहला ग्रेट डिप्रेशन के बाद सबसे खराब बाजार दुरगटना अमेरिकी शेरों के साथ मार्च 2000 और अक्टुवर 2002 के बीच होई जिससे उनके शेर मुल्य का 50.2% यानी 7.4 ट्रिलियन डॉलर खत्म हो गया दूसरा 1990 के दशक की सबसे होट कमपनियों की शेर कीमतों में बहुत गिरावट आई जिसमें AOL, Cisco, DGS, UNICEF, LUCEN और कॉल कॉम प्लस शेंकडों इंटरनेट शेरों का विनाश भी शामिल है तीसरा एन्रोन, टाइको और जेराक समेत अमेरिका के कुछ सबसे बड़े और सबसे सम्मानित निगमों में भारी वितिय दोका दढ़ी के आरोप लगे चोथा, कांसेको, ग्लोबल क्रोशिंग और वर्ल्ड काम के रूप में चमक वाली कमपनिया दिवालिया हो चुकी थी पांचवा, आरोप है कि लेखांकन फर्मों ने पुस्तकों को गुमाया और यहां तक की रिकोर्ड नश्ट कर दिये ताकि उनके ग्रहाकों को निवेश करने वाले लोगों को गुम्रा करने में मदद मिल सके चठा, प्रमुक कमपनियों के शिर्स अधिकारियों ने आरोप लगाया कि अपने निजी लाब के लिए सैंक्रों लाख डोलर डंप कर दिये खे साथमा, वाल स्ट्रीट पर सुरक्षा विशलेशकों ने सारोजनिक रूप से स्टोक की परसंसा की लेकिन निजी तोर पर स्विकार किया कि वे सब कचरे थे आठमा, एक शेर बाजार जो की खतरना गिरावट के बाद भी एतिहासिक उपायों से अधिक परचलित लगता है जो कई विशेशग्यों को सुझाओ देता है कि शेरों में अभी गिरावट ओर आएगी नौवा, ब्याजदरों में निरंतर गिरावट ने निवेशकों को स्टोक के लिए कोई आकरशक विकल्प नहीं छोड़ा दस्वा, मध्यपुरू के वैश्विक आंतकवाद और युद्ध के एपरत्यासित खत्रे के साथ एक निवेश वातावन खत्म हो चुका था ग्राहम के सिधानतों को सीख कर इस से अधिकतर नुक्सान से बचा चा सकता था जैसा कि ग्राहम ने कहा वाल स्ट्रीट पर कहीं और बड़ी उखलबदियों के लिए उच्सा जरूरी हो सकता है लेकिन यह लगबग हमेशा आपदा की और जाता है इंटरनेट शेरों वे बड़े विकास शेरों पर और पूरे स्टोक के रूप में कई लोगों ने सर आईजेक न्यूटन की तरह बेवकुफाना गलतियां की उन्होंने अन्य निवेश्कों के नेड़ने से खुद को निर्धारित होने दिया उन्होंने ग्राहम की चेतावनी को नजर अंदाज कर दिया कि खरीदार पूछना बूल गए के बाद वास्तों में डरावना नुक्षान हमेशा होता है सबसे अधिक दर्दनाक रूप से जब वे इससे सबसे ज़्यादा चाहते थे तब उन्होंने अपने आत्मनी अंतरन को खो दिया इन लोगोंने ग्राहम के दावे को साबित कर दिया कि निवेशक की मुख्य समश्या और यहां तक कि उसका सबसे बुरा दुश्मन वहे खुद होने की सबसे ज़्यादा संभावना है यह सुनिश्चित था कि वहन नहीं था उन लोगों में से कई लोग विसेश रूप से प्रोधोकी की और इंटरनेट शेरों पर यह बताते हुए हाई टेक परचार कर रहे थे कि यह उद्ध्योग आने वाले सालों तक एक दूसरे को आगे बढ़ाते रहेंगे लेकिन हमेशा के लिए ऐसा नहीं हुआ 1990 के मद्धे में वर्स के पहले पांच महिनों में 117.3% की वापसी के बाद स्मार्क इंटरनेट एंड पोर्टपोलियो मैनेजर एलेकजेंडर चेंग ने बहुश्यवानी की कि अगले 3-5 वर्सों में उनका फंड सालाना 50% और वार्शिक वसत 35% अगले 20 वर्सों तक रिटर्न देगा 1999 में अपने एमेरिंडो टेकनोलोजी फंड के एविस वसनिये 248.9% की बढ़ोतरी के बाद पोर्टपोलियो मैनेजर अलबर्टो वीलर ने कहा कि इंटरनेट एक सतत पैसा बनाने वाली मशीन है यदि आप इस क्षेतर से बाहर हैं तो आप कम परदर्शन कर रहे हैं आप गोड़े और छोटी गाड़ी में है और मैं पोर्श में हूँ आपको दस गुना विकास के आउसर पसंद नहीं है तो फिर किसी और के साथ चले जाओ परवरी 2000 में हेज फंट मैनेजर जेमस जे क्रेमर ने गोशना की कि इंटरनेट से संबंदित कमपनिया नई दुनिया के विजेता है क्रेमर ने ग्राहम पर भी एक टिपनी की कि आपको वेब के सामने मोजूद सभी मैट्रिक्स और सुत्रों वैगरंथों को फेंक ना होगा अगर हम किसी भी ग्राहम और डोड से सीखते हैं तो हमारे पास परवंदन के तहट कोई पैसा नहीं होगा इन सभी तथा कतित विशेशग्यों ने ग्राहम के चेतावनी के शांत सब्दों को नजर अन्राज कर दिया व्यावसाई में विकास के लिए स्पष्ट संभावनाए निवेशकों के लिए स्पष्ट मुनाफ़े में रुपांतरित नहीं करती है हालांकि यह देखना आसान लगता है कि कौन सा उद्योग सबसे तेजी से बढ़ेगा दूर दर्शिता में कोई वास्त्विक मुल्य नहीं है अगर अन्य निवेशक पहले से ही एक ही चीज़ की उमीद कर रहे है कम से कम तब तक किसी को दावा करने का परियास करने में कोई दिक्कत नहीं है कि तकनीक अभी भी दुनिया का सबसे बढ़ा विकास उद्योग होगा लेकिन सुनिश्चित करें कि आपको यह याद है वे लोग जो अब दावा करते हैं कि अगली निश्चित चीद स्वास्त्य देखवाल या उर्जा या अचल संपत्ती या सोना होगी उच्छ तक्निके हाइपरेटर की तुलना में अंत में सही होने की संभावना नहीं है सिल्वर लाइनिंग यदि 1990 के दसक में स्टोक के लिए कोई कीमत बहुत ज़्यादा नहीं लगती तो 2003 में हम उस बिंदू तक पहुँच गए हैं जिस पर कोई कीमत कम नहीं लगती है पेंडूलम गूम गया है क्योंकि ग्रहाम जानते थे कि यह हमेशा अजीव उच्छा और अन्याय पूर्ण निराशा से होता है 2002 में निवेशकों ने स्टोक म्यूचल फंड में 27 बिलियन डोलर की कमाई की और Securities Industries Association द्वारा किये गए एक सर्वेक्षन में पाया गया कि 10 निवेशकों में से एक ने कम से कम 25 परतिशत शेरों का घाटा खाया है वही लोग जो 1990 के दसक के अंत में स्टोक खरीदने के इचुक थे जब उनकी कीमतें बढ़ रही थी और इसलिए महेंगे बेचे गए स्टोक बन गए क्योंकि वे कीमत से नीचे उतरे और परिभाशा के अनुसार सस्ते हो गए जैसा कि ग्रहम अध्याई आठ में इतनी शांदार तरीके से बताते हैं कि बुद्धिमान निवेशक को पता चलता है कि कौन सा शेर अधिक जोखिम बढ़ा है और कौन सा कम जोखिम बढ़ा बुद्धिमान निवेशक बुल बाजार से डरता है क्योंकि इसका स्टोक खरीदने के लिए अधिक महंगा होता है और इसके विक्रित आपको बेर बाजार का स्वागत करना चाहिए क्योंकि इससे शेरों को विक्री के लिए वापस रखा जाता है तो दिल थाम ले, बुल बाजार की मोत बुरी खबर नहीं है हर कोई यह मानता है कि यह होना चाहिए स्टोक की कीमतों में गिरावट के कारण अब संपत्ति का निर्मान करने के लिए एक काफी सुरक्षित और स्वच्छ समय है आगे बढ़ें और सुनते रहें ग्रहम आपको बताएंगे कि इसे कैसे करें धन्यवाद, hindi-audiobook.com आपका दिन शुब हो दा इंटेलिजेंट इन्वेस्टर अध्याए एक निवेश बनाम अटकलें इंटेलिजेंट इन्वेस्टर द्वारा परिणाम की उम्मीद क्या आप जानते हैं कि न्यूयार्क स्टोक एक्षेंज पर हमेशा क्लोजिंग बेल बजते ही बिना किसी खास वज़े के दलाल खुशी के मारे जूमने लगते हैं क्योंकि जब भी आप व्यापार करते हैं तब वे पैसा बनाते हैं चाहे आपने ट्रेडिंग की हो या नहीं आप निवेश के बज़ाए अठकलों के द्वारा अपनी वेल्थ को कम करते हैं बल्कि अपने हालातों से किसी और को बढ़ाते हैं ग्राहम की निवेश की परिभासास पस्ट है निवेश पूरी तरह से विशलेशन, प्रिंसिपल और एक परियाप्त रिटर्न की सुरक्षा का वादा करता है भी महसूस करना चाहिए इस से पहले कि आप अपने शेर खरिदते हैं दूसरा आपको समझदारी पूर्वक अपनी गंभीर नुक्सानों से रक्षा करनी चाहिए तीसरा आपको परियाप्त नहीं बल्कि ऐसा धहन परदर्शन करना चाहिए एक निवेशक अपने कारोबार के मुल्या के आधार पर शेर मुल्या की गंणा करता है एक शेर को इस आधार पर चुनना कि उसमें दूसरे लोग अधिक बुगतान कर रहे हैं एक तरह से जुआ है एक सटेवाज के लिए स्टाक कोट्स लगातार अक्सिजन धारा की तरह है इसे काटते ही वह मर जाता है एक निवेशक के लिए ग्राहम के कही कोटेशन के मुल्या बहुत कम है ग्राहम आग्रह करते हैं कि आपके वल तभी शेर में निवेश करें जब आप आराम दे स्टीती में हो कि निवेश करने के बाद आपको रोजना अपने शेर की दैनी कीमत जानने की आवशकता महसुस नहीं हो यदि आप भाग्यशाली हैं तो कैशिनों, जुवा या गोडों पर सटेवाजी की तरह बाजार की अटकलें आपको रोमान चक या पुरुसकरत कर सकती है लेकिन पैसा बनाने का यह सबसे बुरा काल्बनिक तरीका है इसा इसलिए है क्योंकि वाल स्ट्रीट, लास वेगास या गुरदोर की तरह यह हमेशा इस तरह है कि इसमें विश्वास करने वाले सबसे पहले अपने आपसे ही हारे होते हैं दूसरी ओर निवेश कैसी नोकाए कानूठा परकार है जिसमें आप अंतमे खोते नहीं है तो नियम यह है कि जब तक आप अपने निवेश के साथ बाजार में रुकेंगे यह आपके पक्ष में गुनात्मक फर्क डालता है जो लोग खुद के लिए पैसा बनाने के लिए निवेश करते हैं और हर बार वॉल स्ट्रीट के भड़किले परचार के कारण घरिदते और बेशते रहते हैं वो लोग अपने दलालों के लिए पैसे बनाते हैं High Speed ग्रहम चेताते हैं कि ब्रहमक अठकलों की वज़ेशे निवेश हमेशा एक गलती होती है 1990 के दशक में ब्रहम ने सामोहिक विनाश का नेतरतों किया था एसा लगता था जैसे हर किसी का धहर्येख खत्म हो गया और अमेरिका अठकलों का राश्टर बन गया ट्रेडर्स एक शेर से दूसरे शेर की खरीद परोक्त इस तरह से कर रहे थे जैसे अगस्त के महिने में गहास के मेदान के चारों और टिड़ी दल मड़ा रहा हो लोगों ने यह विश्वास करना शुरू कर दिया कि यह एक निवेश टकनीक का परिक्षन था कि यह काम कर रहा है अगर उन्होंने किसी भी आउदी के दोरान बाजार से लाब उठाया था चाहे उनकी रणनिती कितनी ही खतरनाक हो लोगों ने दावा किया कि वेश सही थे लेकिन बुद्धिमान निवेशक की ऐस थाई रूप से सही होने में कोई दिलस्थ भी नहीं है अपने दिर कालिन वितिय लक्षों तक पहुँचने के लिए आपकी तकनीक को स्थाई और भरोशे मंद होना ही चाहिए 1990 के दशक के कारोबार की तकनीकें जो डे ट्रेडिंग, डाइवर्सिफिकेशन को अंदेखा करना, होर्ट म्यूचल फंडोंग में जाना, स्टोक पिकिंग सिस्टम के बाद काम करती है लेकिन उन्हें लंबे समय तक परचलित होने का मुका नहीं मिला क्योंकि वे ग्राहम के निवेश के सभी तीन मान दंडों को पूरा करने में नाकाम रहे यह देखने के लिए कि क्यों ऐस थाई रूप से प्राप्त उच रिटर्न कुछ साबित नहीं करते हैं कल्पना करें कि दो स्थान आपस में एक दूसरे से 130 मिल की दूरी पर है अगर मैं 65 मिल परती गंटे की गती से चलता हूँ तो मैं उस दूरी को दो गंटों में पूरा कर सकता हूँ लेकिन अगर मैं 130 मिल परती गंटे की रफथार से ड्राइव करता हूँ तो मैं वहाँ एक गंटे में पहुंच जाता हूँ लेकिन अगर मैं इस कोशिश में जीवित रहता हूँ तो मैं सही हूँ क्या आपको यह कोशिश करने का लुप उठाना चाहिए क्योंकि आप मुझे यह कहते हुए सुनते हैं कि यह काम करता है बाजार को जीतने के लिए बहुत से चमकदार चीजें एक जैसी होती है जब तक आप इसे होल्ड कर सकते हैं तब तक आपकी किस्मत काम करती रहती है 1973 में जब ग्राहम ने आखिरी बार इंटेलिजेंट इन्वेस्टर को संसोधित किया तो निव्यार्क स्टोक एक्सचेंज की वार्षिक कारोबार दर 20% थी जिसका आर्थ है कि ठेट शेर धारक ने इसे बेचने से पहले 5 साल तक स्टोक को होल्ड पर रखा था 2002 तक कारोबार दर में 105% की गिरावट दर्ज की गई जिसकी केवल 11.4 महिने की होल्डिंग अवदी थी 1973 में ओसत म्यूचल फंड लगबग तीन वर्षों तक स्टोक पर आयोजित हुआ 2002 तक शेर स्वामितों के अवदी केवल 10.9 महिने तक घट गई थी एसा लगता है कि म्यूचल फंड परबंदक अपने शेरों का अध्यन कर रहे थे ताकि वे सीख सकें कि उन्हें सबसे पहले नहीं खरीदा जाना चाहिए था फिर उन्हें तुरंत डंप कर दिया गया और सभी पर काम करना शुरू कर दिया गया यहां तक कि सबसे सम्मानित मनी परबंदन फर्मों को भी परेशानी हुई 1995 की शुरुवात में फिडेलिटी मेगलन जो तब दुनिया का सबसे बड़ा म्यूचुल फरंड था जिसके प्रबंदक जेफरी विनिक की प्रोधोगी की शेरों में 45.5% समपतियां थी विनिक ने गोष्णा की कि उनके ज्यादातर शेरधार को ने उन लक्षों के लिए फरंड में निवेश किया है जो वर्सों दूर है मुझे लगता है कि उनके उदेश है मेरे जैसे ही है और वे मानते हैं जैसा की मैं करता हूँ कि दिर्क कालिन दृष्टिकों सबसे अच्छा है लेकिन उन उच विचारधारा वाले शब्दों को लिखने के छे महिने बाद विनिक ने लगबग सभी तकनिकी शेरों को बेश दिया और उन आठ उनमादी सब्ताहों में लगबग 19 बिलियन डोलर के मुल्या के शेर बेचे और 1999 तक फिडेलिटी के डिसकाउंट ब्रोकरेज डिविजन अपने ग्रहाकों को किसी भी समय पॉम हैंड हैल्ड कम्प्यूटर का उप्योग करके कहीं भी व्यापार करने के लिए मोका दे रहा था जो पूरी तरह से फर्म के नई नारे के साथ पूरी तरह से समबंध था हर क्षण माईने रखता है फाइनेंसियल वीडियो गेम वॉल स्टीट ने ततकाल पैसे कमाने के लिए ऑनलाइन ट्रेडिंग सिस्टम बनाया मारगन स्टेनली की फर्म की ओनलाइन शाखा डिसकावर ब्रोकरेज ने एक टीवी एड चलाया जिसमें एक स्कुरूफी टाव ट्रक ड्राइवर एक समरद दिखने वाले कार्यकारी को चुनता है उसके डैश पोर्ड पर चितकाए गए एक उशन कटी बन दिया समुंदर तड की तस्वीर को देखते हुए कार्यकारी पूस्ता है अवकास चुटियां चालक ने जवाब दिया यह मेरा घर है ठीक है सूट पहने हुए आदमी कहता है यह एक द्वीब की तरह दिखता है और नए ही किसी विचार की आवशकता है ओनलाइन ब्रोकर अमेरी ट्रेड के एक टीवी विग्यापन ने दो ग्रहनियों को जोगिन से वापस आते हुए दिखाया एक अपने कंप्यूटर पर लोगवान करती है माउस को कई वार क्लिक करती है और उत्साही तोकर कहती है मुझे लगता है कि मैंने अभी लगबग सत्रा सो डोलर कमाई है वाटर हाउस प्रोक्रेज फर्म के टीवी विग्यापन में किसे ने बास्केट वाल कोज फिल जैक्सन से पूछा आप इसके बारे में कुछ जानते हैं उनका जवाब था मैं इसे अभी बनाने जा रहा हूँ वे किसी भी तरह दूसरी टीम के बारे में कुछ भी नहीं जानते लेकिन कहे रहे थे मैं अभी खेलने के लिए तैयार हूँ 1999 तक कम से कम 6 मिलियन लोग ओनलाइन व्यापार कर रहे थे और उनमें से दसवां हिस्सा तिवर गती से स्टोक खरीदने और बेचने के लिए इंटरनेट का उप्योग करके डे ट्रेडिंग कर रहा था क्यूबेंस न्यूवियर्क में 25 वर्षिया पूरू वेटर शोविज डिवा बारबरा स्ट्री सेंट से निकोलस बीरबास के सभी लोग लाइव कोईलों के स्टोक भर रहे थे इस से पहले बीरबास ने निंदा की मैं लंबी अवदी के लिए निवेश कर रहा था और मुझे पता चला कि यह स्मार्ट नहीं था अब बीरबास ने दिन में दस बार शेयरों का कारोबार किया और एक साल में दस लाख डोलर कमाने की उमीद की मैं अपने लाव या हानी कोलम में लाल देखने के लिए खड़ा नहीं हो सकता स्ट्री सेंड ने फोर्चुन के साथ एक साक्षातकार में कहा मैं बेलस बेल हूँ इसलिए मैं लाल पर प्रतिकरिया करता हूँ अगर मैं लाल देखता हूँ तो मैं अपने स्टोक बेशता हूँ नाई की दुकानों, रसोई, कैफे, टैक्सी कैप्स और ट्रक स्टॉप वित्य वेब साइटों और वित्य टीवी शेरों के बारे में निरंतर डेटा डालने से शेर बाजार को नौन स्टोप राष्ट्रिय वीडियो गेम में बदल दिया गया जनता पहले से कहीं ज़्यादा बाजारों के बारे में अधिक जानकार महसूस कर रही थी दुर्भाग्य वस जब लोग डेटा में डूब रहे थे तब ग्यान कहीं नहीं था उन कम्पनियों के स्टाथ पूरी तरह से खात्म हो गई जिन्होंने उन्हें जारी किया था शुद्ध अवाश्ट रशन बस एक टीवी या कंप्यूटर स्क्रीन पर चलने वाले ब्लिप मातर रह गए थे 20 दिसंबर 1999 को जुनो आनलाइन सर्वीस ने एक ट्रेल ब्लेजिंग बिजनेस प्लान का शुभारम किया जिससे उन्हें संभावत है कुछ नुक्षान होना निश्चित था जुनो ने गोशना की कि अब से यहें अपनी सभी खुद्रा सेवाओं को ईमेल के द्वारा निशुल्क परदान करेगा वे इंटरनेट एकसेस के लिए कोई शुल्क नहीं लेगा विग्यापन पर और अगले वर्ष विग्यापन पर लाकों डॉलर खर्च करेगा कॉर्पोरेट हर कीकी की इस गोशना पर जुनो का शेर दो दिन में 16.375 डॉलर से बढ़कर 66.75 डॉलर हो गया व्यावसाई को सीखना क्यों फाइदे मन था या यह क्यों आवशक था कि कंपनी दोरा उतवादित सामान या सेवाएं कैसी थी या उसका प्रबंदन कैसा था या कंपनी का नाम क्या था आपको स्टोक के बारे में जानने की जरूरत थी उनके परतिकों का आकरशक कोर था CBLT, INKT, PCLN, TGLO, VRSN, WBVN इस तरह आप उन्हें तेजी से खरीच सकते हैं पिना दो सेकेंड की देरी किये 1998 के उत्रार्द में एक छोटी दुरलब व्यापार रखरकावाली कंपनी टेमको सर्विसेज का स्टोक रिकोर्ड हाई वल्योम पर कुछ मिनटों में लगबग तीन गुना हो गया क्योंकि वितिय डिस्पलेसिया के एक विचितर रूप में हजारों व्यापारियों ने टीकर मास्टर के लिए अपने टीकर परतिक T.M.C.O. को भूलने के बाद टेमको खरीदा इस इंटरनेट स्टोक ने पहली बार सारजुनिक रूप से व्यापार शुरू किया ओसकर वाइल्ड ने मजाक किया कि एक सन की सब कीमत जानता है और कुछ भी नहीं इस परिभासा के तहप शेर बाजार हमेशा क्रोधित होता है क्योंकि 1990 के उत्रार्द में इसने आसकर को चौका दिया एक शेर की कीमत पर ब्लेड राइ कमपनी शेर को दुगना कर सकती है भले ही इसका मुल्य पूरी तरह से एपरत्यासित हो गया हो फिर भविशय में विकास की संभावना का हवाला देते हुए उन्होंने अपना मुल्य लक्षय Amazon.com पर डेड़ सो से चार सो तक बताया उस दिन Amazon ने उननीस परतिसत की बढ़ोतरी की और ब्लैक जेट के विरोध के बावजूद उनका मुल्य लगबग एक साल का पूरवानुमान था जो सिर्फ तीन हफतों में चार सो से आगे बढ़ गया था एक साल बाद पैन वेबर के विशले सक वाल्टर पाई सीक ने भविशय वानी की कि कौलकाम स्टोक अगले बारा महिनों में एक हजार डॉलर परतिस शेर पर पहुंच जाएगा उस साल स्टोक में पहले से ही अठारा सो ब्यालिस परतिसत की बढ़ोतरी हुई और उस दिन 31 परतिसत की बढ़ोतरी हुई जो की 669 डॉलर परतिशेर पर पहुँच गया पारमूले से नाकाम्याबी तक लेकिन व्यापार जैसे कि इतनी तेजी पर है यह अटकलों का एक मातर रूप नहीं है पिसले एक दसक में एक के बाद एक 60 सुतर को बढ़ावा दिया गया लोकप्रिय किया गया और फिर एक दरब फेंक दिया गया उन सभी ने यह जल्दी है यह आसान है बिना दर्द वाले लक्षन विक्सित किये और उन सभी ने निवेश और अनुमान लगाने के बीच ग्रहाम के नियमों में से एक का उलंगन किया यहां कुछ ट्रेंडी सुत्र है जो ओंदे मुँए गिर गए थे नकदी कलेंडर जनवरी प्रभाव साल के यंत में बड़े लाब पैदा करने के लिए छोटे शेहरों की प्रवर्ती 1980 के दशक में प्रकाशित, विद्वानों के लेखों और लोगप्रिय पुस्तकों में व्यापक रूप से प्रचलित थी इन अध्यनयों से पता चलता है कि यदि आपने दिसंबर के दूसरे चैमाई में छोटे शेहरों में स्टोक किया और उन्हें जनुरी तक रखा तो आप 5-10% तक रिटरन पाएंगे जिसने कई विसेसिग्यों को चकित कर दिया आखिरकार अगर यह आसान था निश्चित रूप से हर कोई इसके बारे में सुनता था बहुत से लोग ऐसा करेंगे और उनके अवसर दूर हो जाएंगे जनुरी जटके का क्या हुआ सबसे पहले कई निवेशक अपने कर बिलों को कम कर सकते हैं जो नुकसान में लोग के लिए साल के अंत में अपने क्रमिस्ट शेयर बेसते हैं दूसरा पेसे वर मनी मैनेजर अधिक स्तरक हो जाते हैं क्योंकि वर्ष नजदिक आ जाता है जो उनके प्रदर्शन को सुरक्षित रखने की मांग करता है इससे उन्हें गिरने वाले स्टोक खरीदने के लिए अनिचुक बनाता है और यदि एक अंडर फॉर्मिंग स्टोक भी छोटा और एसपस्ट है तो एक मनी मैनेजर होल्डिंग की सालाना सूची में इसे दिखाने के लिए भी उत्सुक होगा ये सभी कारक छोटे स्टोक को क्षणिक सोदेवाजी में बदल देते हैं जब करसंचालित बिक्री जनवरी में स्वाप्त हो जाती है तो वे आम तोर पर मजबूत और तेजी से लाब पैदा करते हुए वापस बेशते हैं जनवरी का प्रभाव ज्यादा नहीं चला है और यह कमजोर हो गया है रोचेस्टर विश्वी द्याले के विद प्रोफेसर विलियम स्वाट के मुताबिक यदि आपने दिसंबर के आखिर में चोटे सेर खरीदे थे और उन्हें जनवरी के शुरू में बेश दिया था तो 1980 से 1989 तक 4.4 अंक से 8.5 प्रतिशत अंक तक आपने बाजार से लाब लिया होगा और 1990 से 2000 तक 5.8 अंक तक जैसा कि जनवरी के प्रभाव के बारे में अधिक लोगों ने सीखा ज्यादा व्यापारियों ने दिसंबर में चोटे शेर खरीदे जिससे उन्होंने सोदा कम किया और इस प्रकार उनके रिटर्न कम हो गए इसके अलावा जनवरी प्रभाव सबसे चोटे शेरों में सबसे बड़ा है लेकिन ब्रेलेकसेज ग्रूप के अग्रिनी प्राधी करन प्लेकसस ग्रूप के मताबिक एसे चोटे स्टोग खरीदने और बेजने की कुल लागत आपके निवेश का आठ परतिसाद तक बढ़ा सकती है अफसोस की बात है कि आपके ब्रोकर का बुगदान करने के समय जनवरी प्रभाव पर आपके लाब बहे जाते हैं बस वही करें जो काम करता है 1996 में जेम्स ओर्शांगनेश नामक एक एसपस्ट मनी मैनेजर ने वर्ट वक्स ओन वाल स्ट्रीट नामक पुस्तक परकाशित की इसमें उन्होंने तर्क दिया कि निवेशक बाजार से काफी बहतर प्राप्त कर सकते हैं और शांगनेश ने एक शांदार दावा किया 1954 से 1994 तक आप 10,000 डोलर से 80,54,504 डोलर तक कमा सकते हैं बाजार से 10 गुनाशे अधिक यानी 18 विठ्षत ओसत वार्षिक रेटर्न से उस्च तम एक साल के रेटर्न के साथ 50 चेरों की बकेट खरीद कर कमाई के 5 सीधे साल और अपने कार्परेट राजसों में डेट गुना से भी कम कीमते साजा करें जैसे कि वे वाल स्ट्रीट के एडिशन थे ओशानेस ने यूएस पेटेंट प्राप्ट किया उनकी स्वेशालित रणनीतियों के लिए संक्या 5, 988, 778 और अपने निशकर्षों के आधार पर चार म्यूचल फंडों का एक समू लोंच क किया 1990 के उत्रार्द तक उन फंडों ने जनता से 155 मिलियन डॉलर से अधिक ले लिये थे और शेर धारकों को उनके वार्षिक पत्र में ओशान सेनी ने कहा हमेशा की तरह मुझे आशा है कि हम साथ मिलकर अपने दिर्ग का निल लक्षों तक पहुंच सकते हैं लेकिन वाल स्ट्रीट पर क्या काम करता है ओसेन्सी ने इसे परचारित करने के ठीक बात काम करना बंद कर दिया उनके दो फंड इतनी बूरी तरह से डूप गए कि वे 2000 के आरम में बंद हो गए जून 2000 में वे अपने नए लंबे समय के लक्षों के करीब चले गए और उस दन को नए परवंदकों के हातों में अपने ग्रहाकों को समय पर इक्षन निवेस रन्नितियों के बाद खुद को बचाने के लिए छोड़ दिया दशिशित फूर का पालन करें 1990 के दसक के मद्धे में मोटली फूल वेबसाइट और कई किताबों ने दफुलिश फूर नामक तकनीक को डेलाइट्स और हाइलाइट किया मोटली फूल के मुताबिक आपके बाजार ओसत पिछले 25 वर्सों में आपके निवेश की योजना बनाने पर सालाना केवल 15 मिनिट खर्च करके अपने म्यूचल फंड को क्रेश कर सकता है सबसे अच्छा इस तकनीक में निनुतम जोखिम था आपको बस इतना करना था शेर में अपने पैसे का 40 परतिसत दूसरे सबसे कम किमत वाले में रखें चोथा सेस तीन शेरों में से प्रतेक में 20 परतिसत रखो पांचवा एक साल बाद डाउजोंज को वैसे ही शोट करें और चरण एक से चार के अनुसार पोर्टफोलियो को रिसेट करें चटा अमीर बनने तक इसे दोहराते रहें 25 साल की अवधी में मोटली फूल ने दावा किया कि इस तकनीक ने सालाना उलिखनिये 10.1 परतिसत अंक से बढ़ोतरी हासिल की है उन्होंने बताया कि दैफुलिश पोर में आपके 20 अजार का निवेश अगले दो दसकों में 17,90 अजार का हो जाएगा आएए माल लेकी यहर अनिती ग्रहाम की निवेश की परिवासाओं को पूरा कर सकती है पहला किस तरह का गहन विशलेशन स्टोक को एकल सबसे आकरशक मुल्य और लाभास के साथ छोड़ने का उचुत्ते साबित कर सकता है लेकिन उन चार गुनों के साथ दूसरा आपके पैसे का 40% केवल एक स्टोक में रखें यह नुनुतम जो खिम्में डाल सकता है और तीसरा प्रिंसिपल की सुरक्षा परदान करने के लिए केवल चार शेरों का पॉर्टपोलियो कितना विविद्धा पूर्ण हो सकता है संक्षेप में कभी भी सबसे अधिक कोक मामी स्टोक पिकिंग फॉर्वलों में से एक था लोगों ने ओस एंगनेस के साथ कलती की यदि आप बड़ी मात्रा में डेटा को काफी देर तक देखते हैं तो पैटरन की एक बड़ी संख्या उबर कर सामने आएगी अकेले या चादिद भागे से कमपनियां जो ओसत स्टोक रिटरन का उत्पाधन करती है उन में बहुत सारी चीजें आम होंगी लेकिन जब तक उन कारकों से शेरों का प्रदर्शन नहीं हो जाता है तब तक भविश्य में रिटरन की भविश्य वानी करने के लिए उनका उप्योग नहीं किया जा सकता निश्चित रूप से बाजार को कुचलने की बजाए मूर्कों ने हाजारों लोगों को कुचला जो यह विस्वास बेवकुफी स्थर तक मानते थे कि निवेश का यह एक रूप था अकेले 2000 में चार मूर्क शेर कैटरपिलर इस्ट मैन कोडक, एस बी सी और जनरल मोटर 14% की गिरावट आई जबकि डौव में केवल 4.7% की कमी आई जैसा कि इन उधारनों से पता चलता है केवल एक चीज है जो वाल स्टीट पर बेर बाजार को कभी भी डराती नहीं है डोपी विचार इन तथापित निवेश द्रिष्टी कोणों में से परतेग ग्राहम के कानून का शिकार हो गया उच्च स्टोक परदर्शन अरजित करने के लिए सभी यांतरिक सुत्र एक प्रकार की आत्म विनाशकारी परकिरिया जैसे कम रिटर्न के कानून के समान है रिटर्न कम होने के दो कारण है अगर सुत्र केवल या चादित संकी की फ्लूक्स पर आधारित था केवल समय से पता चलता है कि पहली जगे में कोई समज नहीं आया दूसरे तरफ अगर सुत्र वास्तों में अतीत में काम करता था जनूरी प्रभाव की तरह तो इसे परचारित करके बाजार पंडित हमेशा खराब हो जाते हैं और आम तोर पर भविश्य में एसा करने की ख्षमता को खत्म कर देते हैं यह ग्राहम की चेताउनी को मजबूत करता है कि आपको अटकलों से बचना चाहिए जैसे कि अनुबविजुवारी अपनी कैसिनों के यात्राओं में करते हैं पहला आपको कभी यह सोचने के लिए खुद को ब्रहमित नहीं करना चाहिए कि आप अनुमान से निवेश कर रहे हैं दूसरा जब आप इसे गंभीरता से लेना शुरू करते हैं तो अटकले मोतिक रूप से खतरनाक हो सकती है और तीसरा आपको उस राशी पर सक्त सीमाई डालनी चाहिए जो आप दाओं पर लगाने के इच्छुक हैं जैसा की समझदार जुआरी करते हैं कैसी नों में 100 डॉलर से भी कम लेकर जाएं और अपने बाकी की पैसे को अपने होटल के कमरे में सुरुच्छित रूप से बंद कर दें बुद्धिमान निवेशक अपने कुल पोर्टपोलियों का एक छोटा सा हिस्सा पागल धन खाते के रूप में रखते हैं हम मेंसे अधिकांस के लिए हमारी कुल संपत्ती का 10 परतिसत सट्टा जोकिंपर अधिक्तम स्विकारियर राशी है अपने निवेश खातों में जो कुछ भी है उसके साथ अपने सट्टा खाते में धन को कभी भी ने जोड़ें कभी भी अपनी सट्टा सोच को अपनी निवेश कतिविदियों में फैलने की अनुमती ने दें और अपने पागल धन खाते में 10 परतिसत से अधिक संपतियों को कभी भी ने डालें इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि क्या होता है बेहतर या बद्दर के लिए जुआ वरती मानो परकरती का हिस्सा है इसलिए अधिकांस लोगों के लिए इसे दबाने की कोशिस करना व्यर्थ है लेकिन आपको इसे सीमित और सैयोजित करना होगा यह सुनिशित करने का एक मात्र सबसे अच्छा तरीका है कि आप कभी भी निवेश के साथ ब्रहमित अटकलों में खुद को मुर्ख नहीं बनाएंगे धन्यवाद हिंदी ओडियोबुक डोट कॉम आपका दिन शुब हो दा इंटेलिजेंट इन्वेस्टर लेखक बेंजामिन ग्राहम भाग दो अध्याई दो इन्वेस्टर और इन्फलेशन अमेरिकी मजबूत हो रहे हैं 20 साल पहले 10 डोलर में करीदे गई किरानी का सामान उठाने के लिए दो लोगों को लगना पड़ता था लेकिन आजकल केवल 10 डोलर में इतना ही समान आता है कि एक 500 वर्षिय बच्चा भी उसे उठा सकता है हैनी यंग मैन मुद्रास फिति कीदर इसकी कौन परवा करता है 1997 से 2002 के बीच वस्तुओं और सेवाओं की लागत में ओसत वर्दी 2.2% से कम थी और आर्थ सास्त्रियों का मानना है कि यहां तक की राक डाउन दर भी अधिक हो सकती है उधारन के लिए कम्प्यूटर और घरेलू इलेक्टोनिस की कीमते कम हो गई वे इन वस्तुओं की गुण मत्ता बढ़ गई जिसका आर्थ है कि उब वोगताओं को उनके पैसे का बेहतर मुले मिल रहा है हाल के वर्षों में संग्त राजय अमेरिका में मुद्रास्पिती की वास्ट्विक्टर सालाना लगबग एक प्रदिसत चल रही है इसको पंडितों ने गोशना की कि मुद्रास्पिती मुरत प्राए हो गई है पैसे का ब्रहम मुद्रास्पिती के महतव को नजर अंदाज करने का एक अन्य कारण है जिसे मनो वेग्यनिक पैसे का ब्रहम कहते है यदि आपको एक वर्ष में दो प्रतिशत की वर्दी होती है और मुद्रास्पिती चार प्रतिसत पर चल रही है तब आप लगभग दो प्रतिसत पे कट पाते हैं उस समय आप निश्चित रूप से बहतर महसूस करेंगे जब मुद्रास्पिती सुन्य होने पर एक वर्स के दोरान जीरो प्रतिसत वेतन कटोती होती है फिर भी आपके वेतन में दोनों वर्लाव आपको वस्तुते समान सिती में छोड़ देते हैं जब तक नाम मात्र या पूर्ण परिवर्तन सा कारात्मक होता है हम इसे एक अच्छी चीज़ के रूप में देखते हैं भले ही मुद्रस पिती के बाद परिणाम नकारात्मक हों और आपके वेतन में कोई भी बदलाव पूरी तरह से अर्थ्वी आउस्ता में कीमतों के समानीकरत परिवर्तन की तुलना में अधिक ज्वलंद और विशिष्ट हैं इसी तरह निवेशकों को 1980 में बेंक प्रमान पक्तर पर 11 प्रतिसत कमाने से प्रसंता हुई और वे उस समय बहुत निराश हुए जब 2003 में 2 प्रतिसत कमाई कर रहे थे भले ही वे मुद्रस पिती के बाद पैसे ने बचा पाए हों हमारे द्वारा अरजित मामूली तर बेंक के विज्यापनों में दिखती है और इसकी खिड़की से पोस्ट की जाती है जहां में बड़े अंक अच्छा महसूस करवाते हैं लेकिन मुद्रस पिती उन बड़े अंकों को गुपत रूप से खाती रहती है विज्यापन के बज़ाए मुद्रस पिती हमारी संपती ले जाती है यही कारण है कि मुद्रस पिती को नजर अंदाज करना इतना आसान नहीं है आपके निवेश की सफलता को मापने के लिए इतना महतवपूर्ण यह हैं कि आप क्या करते हैं ने की आप मुद्रास्पिति के बाद कितना बचाते हैं। मुल रूप से बुद्धिमान निवेशक को हमेशा ऐ प्रत्यासित और कम अनुमानित होने के खिलाफ साउधन रहना चाहिए। यहे विश्वास करने के तीन अच्छे कारण है कि मुद्रास्पिति अभी निस्परान नहीं हुई है। पहला, 1973-1982 के समय में सिम्ट राजय अमेरिका इतिहास में मुद्रास्पिति के सबसे दर्दनाग विसपोटों में से एक में से गुजरा है। इसे उब वोगता मुल्य सुचकांक द्वारा मापा गया है कि इस अवधी के दोरान किमते दूगनी से अधिक हो गई जो लगवग 9% वार्शिक दर्स से बढ़ रही है। अकेले 1989 में मुद्रास्पिती 13.3% पर बढ़ी जिसको अर्थव्यवस्ता के पैरलाइस के रूप में जाना जाता है। जिसने कईयों को यह पूचने के लिए प्रेरित किया कि अमेरिका वैस्विक बाजार में परतिस परदा कर भी सकता है या नहीं। 1993 की शुरुवात में 4 डॉलर की कीमत वाले सामान और सेवाओं की कीमत 1982 के अंत तक 230 डॉलर हो गई थी जो डॉलर के मुल्य को 45 सेंट से कम कर देती है। जो भी इसका प्रियोग करता है वह धन के इस विनाश पर उपहास करेगा। जो समझदार नहीं है वह जोखिम के खिलाफ सुरक्षा में ऐस अपहल हो सकता है और इसे दोहरा सकता है। दूसरा, 1960 से दुनिया के बाजार उन मुक्तेसों में 69 परतिसत ने कम से कम एक वर्ष में 25 परतिसत या उस से अधिक मुदरस्पिती की वार्षिक दर्का सामना किया है। ओसतन उन मुदरस्पिती अवदी ने निवेशक की क्रेशक्ती का 53 परतिसत नश्ट कर दिया। हम उम्मीद करते हैं कि अमेरिका इस तरह की आवदा से मुक्त है। लेकिन हम यहें निश्कर्ष निकालते हैं कि यहें यहां कभी नहीं हो सकता है। तीसरा बढ़ती कीमतों में अंकल सैम ने मुदरस्पिती से सस्ता डोलर के साथ अपने करज का बुगतान करने की अनुमती थी। मुदरस्पिती को पूरी तरह से खत्म करना उस किसी भी सरकार के आर्थिक स्वेहित के खिलाफ है जो नियमित रूप से धन उधार लेती है। आधा बचाओ। बुद्धिमान निवेशक मुदरस्पिती के खिलाफ सुरक्षा के लिए क्या कर सकता है। मानक जवाब स्टोक खरीदना है लेकिन सामान्य उत्तरों के रूप में अक्सर यह पूरी तरह से सच नहीं है। जब उब्वोगता वस्तुओं और सेवाओं की किम्ते गिर गई स्टोक रिटर्न भयानक थे। बाजार के मुल्य के 43% तक खोने के साथ साथ मुद्रा स्पिती 6% हो गई और स्टोक भी डूप खेया। स्टोक मार्केट ने 14 वर्सों में से 8 में पैसा खो दिया। जिसमें मुद्रा स्पिती 6% से अधिक हो गई उन 14 वर्सों के लिए ओस्त रिटर्न 2.6% था। हालांकि हलकी मुद्रास्पिती कमपनियां ग्राकों को अपनी कच्छी सामगरी की बढ़ी हुई लागत को पारित करने के अनुमती देती है लेकिन उच्छ मुद्रस्पिती के कारण ग्रहाकों को अपनी खरीद और अर्थवी आवस्ता में निराशा जनक गतिविदी को कम करने के लिए मजबूर किया जाता है एतियासिक सबूत सपस्ट हैं 1926 में सटीक स्टोक मार्केट डेटा के आगमन के बाद 64-5 वर्स की आवधी रही है उन 64-5 वर्स की आवधी में से 50 में शेयर मुद्रस्पिती से आगे निकल गए यह परभावशाली है लेकिन अपूर्ण है इसका मतलब है कि शेयर मुद्रस्पिती के साथ समय के एक पांचुए हिस्से में बने रहने में नाकाम रहे रेश्क्यू के लिए दो सटीक शब्द सुभग्य से आप शेयरों से बाहर शाखाऊं द्वारा मुद्रस्पिती के खिलाब अपने बचाओ को मजबूत कर सकते हैं चुकि ग्रहाम ने आखिरी बार लिखा था दो मुद्रस्पिती सेनानी निवेश्कों के लिए व्यापक रूप से उपलब्द हो गई है REITS और TIPS REITS रियल इस्टेट इन्वेस्ट्मेंट ट्रस्ट या REIT जिसका उचारन है RITS ये वे कमपनिया है जो कमर्शियल और आवासिय संपतियों से किराया कमाती है और उन्हें एकत्रित करती है दस रियल इस्टेट म्यूचल फ़ंड बंडल में REIT मुद्रस्पिती का मुगावला करने का एक अच्छा काम करते है सबसे अच्छा विकल्प Vengard REIT Index Fund है अन्य अपेक्षा करतकम लागत वाले विकल्पों में कोहें एंड स्टी अर्स रियल्टी शेर कोलंबिया रियल इस्टेट एक्विटी फ़ंड और फिडेलिटी रियल इस्टेट इन्वेस्टमेंट फ़ंड शामिल हैं जबकि REIT फ़ंड की एक सटीक मुद्रस्पिती लडाकू होने की संभावना नहीं है इसके अपने समगर रिटर्न में बादा डाले बिना क्रेशक्ती के क्षरण के खिलाब रक्षा के लिए लंबे समय तक इसे आपको कुछ देना चाहिए TIPS Treasury Inflation Protected Securities या TIPS US सरकार के बोंड है जिने पहली बार 1997 में जारी किया गया था जो मुद्रास्पिती बढ़ने पर स्वेचालित रूप से मुल्य में बढ़ जाती है चुकि सहीं प्राजिया अमेरिका का पूर्ण विश्वास और क्रेडिट उनके पीछे खड़ा है इसलिए सभी Treasury Bond Default या ब्याज के गयर पुक्तान के जोखिन से सुरक्षित है लेकिन T.I.P.S. यहे भी गारंटी देता है कि आपके निवेश का मुल्य मुद्रास्पिती से खत्म नहीं होगा एक आसान पैकेज में आप वित्य नुक्षान और क्रेशक्ती के नुक्सान के खिलाफ खुद को भीमित करते हैं जब मुद्रास्पिती के गर्म होने के खारण आपके T.I.P.S. बॉन्ड का मुल्य बढ़ता है आंतरी के राजसव सेवा मानती है कि कर्योग्य आई के रूप में मुल्य में व्रदी भले ही यह पूरी तरह से एक पेपर लाब है जब तक कि आप अपने नए उच मुल्य पर बॉन्ड नहीं बेशते बुद्धिमान निवेशक, वित्ये विशलेशक मार्च श्वेबर के बुद्धिमान शब्दों को याद रखें एक सवाल यह है कि नोकर सासे कभी नह पूछें क्यों इस बेहद उतेजित कर जटिलता के कारण TIPS एक आई आरे जैसा कर्स तगित सेवा निवर्थ खाते के लिए सबसे उप्यूपते है 401K जहां वे आपकी कर्योग्य आए को जैक नहीं करेंगे आप चिदे US सरकार से TIPS खरीच सकते हैं या कम लागत वाले म्यूचल फंड जैसे वेंगार्ड मुद्रास्पिती सरक्षित परतिभूतियां या फिडेलिटी मुद्रास्पिती सरक्षित बॉंड फंड या तो सीधे या किसी फंड के माद्यम से TIPS अनुपात के लिए आदर्ष विकल्प है आपकी सेवानिवर्थी निदी का आप अन्यथा नगद में रहेंगे उन्हें व्यापार ने करें TIPS कम रन में एस्तिर हो सकता है लेकिन वेस्थाई आजीवन होल्डिंग के रूप में सर्वस्रेष्ट काम करते हैं ज्यादातर निवेश्कों के लिए आपकी सेवानिवर्थी संपतियों में से कम से कम 10% TIPS को आपटित करना आपके पैसे का एक हिस्सा पूरी तरह से सुरक्षित रखने और मुद्रस्विति के लंबे एद्रश्य पंजे की पहुंच से परे एक बुद्धिमान तरीका है धन्यवाद हिंडियोडियोबुक डोट कॉम आपका दिन शुब हो अगर आपको पता नहीं है कि आप कहां जा रहे हैं तो आपको सावधन रहना होगा क्योंकि आप वहां नहीं जा सकते हैं योगी भेरा इस अध्याई में ग्राहम बताते हैं कि बहुष्यवाणिया कैसे काम करती हैं वे दो साल बाद के बाजार के हाल अपने दूर दर्शिता से देखते हैं कि 1934 के विनाशकारी समय में भी बाजार से कैसे लाव लिया जा सकता है वे उसे कैसे परदर्शित किया जाता है जिसमें अमेरिकी शेयरों ने अपना 37% मुलेक हो दिया था जिसका आसर भविश्य में दो दस्कों से भी अधिक समय तक दिखता था इसी समय बाजार उन गुरुओं और सर्वसरेश्ट किताबे बेजने वालों के तरक को सुनता है जो कभी भी अपने जीवन काल में इस क्षितिजबर नहीं पहुंचे थे ग्राहम के तरक कमूल यह है कि बुद्धिमान निवेशक को अतीद के आधार पर भविश्य का पूरवानुमान कभी नहीं करना चाहिए दुर्भाग्यवश यह वास्तों में एक गलती रही कि 1990 के दसक में एक के बाद एक बुलिश किताबों की एक धाराने जैसे वाटन फाइनस प्रोफेसर जेरेमी सिगेल की स्टाक फोर्दा लोंग रन 1994 के बाद जेम्स गलासेन और केविन हैसेट के डव 36,000 डेविड एलियास के डव 4,000 और चार्ल कैडलेक के डव 1,00, क्रेशेडो 1999 आधी सभी परकाशित हुई पुर्वा नुमानियों ने तरक दिया कि 1802 के बाद से मुद्रास फिती के बाद शेरों ने वार्षी कोसत में 7% तेजी बना ली थी इसलिए उन्होंने निसकर से निकाला कि निवेशकों को भवी शेय में और ज़्यादा तेजी की उमीद करनी चाहिए कुछ शेयर ऐसे भी थे जो कम से कम 30 वरसों की किसी भी आउदी में हमेशा आगे रहे थे इसलिए स्टोक में बॉंड या यहां तक की बैंक नगत से कम जोखिम था और यदि आप लंबे समय तक शेयरों का स्वामी तो रखकर सभी जोखिमों को खत्म कर सकते थे तो आप उनके लिए कितना भुगतान करते 1999 और 2000 के आरंब में बैलोनी हर जगे था 7 दिसंबर 1999 को फर्स्ट हेंड म्यूचल फंड के पोर्ड फोलियो मैनेजर केविन लेंडिस CNN के मनी लाइन पर सारन पर दिखाई दिये यह पूछे जाने पर कि वाइरलेस दूर संचार स्टोप कितना लाब देगा कमाई के अनंत गुणकों पर उनके पास एक तैयार उतर था यह एक मानिया नहीं है पूरी तरह से विकास विकास के पूर्ण मुल्यों को देखो यह बड़ा है 18 जनवरी 2000 को केमर फैंस के मुखे निवेश रन नितिकार रोबर्ड फ्रोलिच ने वाल स्टीट जनरल में यह गोशित किया यह एक नई विसो व्यवस्था है हम देखते हैं कि लोग सही कमपनियों को त्याग देते हैं क्योंकि उनके शेर की कीमत बहुत अधिक होती है यह निवेशक द्वारा की जाने वाली सबसे बड़ी गलती है 10 अपरेल 2000 को बिजनस वीक पर जेफरी एम एपल गेट फिर लेमन ब्रदर्स के मुखे निवेश रन नितिकार ने एसिस्टता से पूछा क्या शेर बाजार दो साल पहले से आज खत्रे में है क्योंकि कीमत अधिक है जवाब ना है लेकिन जवाब हाँ है यह हमेशा रहा है यह हमेशा रहेगा और जब ग्राहम ने पूछा क्या इस तरह की अशक्तता निर्दोस हो सकती है वह जानते थे कि उस प्रसन का कोई शाष्वत उतर नहीं हो सकता है एक क्रोधित यूनानी भगवान की तरह शेर बाजार ने उन सभी को कुचल दिया जो इस बात पर विश्वास करते थे कि 1990 के उत्रार्द के उच्छ रिटर्न किसी प्रकार का दिव्यवरदान था देखें कि लेंडिस, फ्रोई लीक और एपल गेट द्वारा किये गए पूरवा नुमानों का क्या हुआ 2000 से 2002 तक लेंडिस के पालतू वायरलेश शेरों का सबसे स्थीर नो किया 67 परतिसत गिर गया जबकि सबसे खराब विन स्थार कम्यूनिकेशन 99.9 परतिसत गिर गया प्रोईज के पसंदीदा शेर सिसको सिस्टम्स और मोटरोला 2002 के यांत तक 70 परतिसत से अधिक गिर गई निवेशकों को अकेले सिसको पर 400 बिलियन डोलर से अधिक का नुक्सान हुआ जो कि हौंकोंग, इस्राइल, हुएब और सिंगापूर के संयुक्त आर्थिक उतबादन से अधिक था अपरेल 2000 में जब एपल गेट ने उधारवादी सवाल पूछा तो डाक्टर जोन्स इंडस्ट्रीज 11,187 पर नासड़क कम्पोजिट इंडेक्स 4,446 पर था 2002 के अंतर तक डाव 3300 के स्तर के आसपास गूम रहा था जबकि नासड़क लगबग सबसे निचले स्तर 1300 पर अपने सभी लाबों को खत्म करके ओंदे मूंग गिर गया था निसकर्स यह रहा कि जो जितनी स्पीड से उंचा गया वह उतनी ही स्पीड से नीचे गिरा इस प्रकार के शेर के लिए स्थाई परतिरक्षा के रूप में ग्राहम बुद्धिमान निवेशक से कुछ सरल संदिग्द सवाल पूछने का आगरह करते हैं शेरों का भविश्य रिटर्न हमेशा अपने पिछले रिटर्न के समान क्यों होना चाहिए जब प्रतेक निवेशक का मानना है कि लंबे समय तक पैसे कमाने के लिए स्टोक की गारंटी है तो क्या बाजार में भारी गिरावट नहीं होगी जब एक बार ऐसा होता है तो भविश्य में कैसे संभववते उच रिटर्न प्राप्त हो सकते हैं ग्राहम के जबाब हमेशां से तर्क और सामन्य ग्यान में नहीत हैं किसी भी निवेश का मुल्य हमेशां इसके लिए भुगतान की जाने वाली कीमत का एक कारिया होना चाहिए 1990 के दसक के अन्त तक मुद्रास्पिती दूर हो गई थी कार्परेट लाग तेजी से बढ़ रहे थे और अधिकांस दुनिया शान्ती में थी लेकिन इसका मतलब यह नहीं इसका मतलब यह हो सकता था कि शेर किसी भी कीमत पर खरीदने लाइक थे चुकि कमपनिया कमाई कर रही थी जो सीमित है निवेशकों को स्टोक के लिए भुगतान करने के इचुक होने की कीमत भी सीमित होनी चाहिए इस बारे में सोचें माइकल जोर्डन अपने पूरे समय का सबसे बढ़ा बास्केट बाल खिलारी हो सकता है और उसने परसंसकों को शिकागो स्टेडियम में एक विशाल इलेक्ट्रो मैनेट की तरह खींच लिया शिकागो बूल्स को लकडी के तल के चारों और एक बड़ी चमडे की गेंद उचालने के लिए जाडन को सालाना 34 मिलियन डोलर का भुगतान करने का सोदा मिला लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि बूल को प्रतिस सत्र 340 मिलियन या 3.4 बिलियन या 34 बिलियन का भुगतान करना उचित होगा आप्टीमिजम की शिमाएं बाजार की हालिया रिपोर्ट पर ध्यान के अंदरित करते हुए ग्राहम चेताउनी देते हैं कि यह काफी आजीद और खतरनाक निश्कर्स है कि भविश्य में आम शेरों के लिए समान रूप से आस्टेरेजनक परिणाम की उम्मिद की जा सकती है 1995 से 1999 तक बाजार में 20% वर्दी हुई जो अमेरिकी इतिहास के स्टोक खरीदारोंग में अभूत पूरू आशावादिता बन गई 1998 के मद्धे में पैन वेबर प्रोक्रेज फर्म की गैलूप संग्थन दुबारा सर्वेक्षन किये गई निवेश्कों ने उम्मीद की थी कि आने वाले वर्ष में उनके पॉर्टपोलियो ओस्तन 13% की कमाई करेंगे 2000 की शूरुवाद तक उनकी ओस्त अप्यक्षित वाफसी 18% से अधिकों हो गई थी प्रिश्कर्त प्रेशेवर्ट भविश्य के रिटर्न के अपनी धार्नाओं के रूप में बस उत्साही के उधारन के लिए 2001 में SBC कम्यूनिकेशन में अपनी पेंशन योजना पर 8.5% से 9.5% तक अनुमानित वाफसी की 2002 तक मानक 500 स्टोक इंडेक्स में कम्पनियों की पेंशन योजनाओं पर वाफसी की ओस्त अनुमानित 9.2% की गई थी एक बिना सोचे समझें त्वरित उत्सा के बाद का भयानक सथ 2001 और 2002 में पाया गया की शेरों पर एक साल के रिटर्न की ओस्तों भी 7% तक गिर गई जी है हलांकि निवेशक अब 2000 की कीमतों में लगबग 50% कम कीमत पर स्टोक खरीच सकते थे वाल स्ट्रीट के अनुमानों के मुताबिक उन पेंशन योजनाओं पर रिटर्न के बारे में उन धारनाओं को M&P 500 में कंपनियों को 2002 और 2004 के भी 32 अरब डोलर का नियुन्तम खर्च होगा हलांकि निवेशकों को पता है कि वे कम पर खरीदना और उच पर बेचना चाहते हैं प्रैक्टिस में वे अक्सर इसे पीछे की ओर ले जाते हैं इस अध्याय में ग्राहम के चेताउनी सरल है विपरीट के सिधान्त के अनुसार अधिक उत्साही निवेशक जो लंबे समय तक शेर बाजार में बने रहते हैं उनके बारे में निश्चित हैं कि वे कम समय में गलत साबित हो सकते हैं 24 मार्च 2000 को अमेरिकी शेर बाजार का कुल मुल्य 14.54 ट्रिलियन डोलर तक पहुँच गया 9 अक्टूवर 2002 तक केवल 30 महिने बाद कुल अमेरिकी शेर बाजार 7.34 ट्रिलियन डोलर यानि 50.2 प्रतिसत कम हो गया था जो कि 7.41 ट्रिलियन डोलर का नुक्सान था इसे बीच कई बाजार पंडित, सालाना यहां तक की आने वाले दश्कों तक फ्लेट या यहां तक की नकारात्मक बाजार रिटर्न की भविश्य वणी करते हैं इस बिन्दू पर ग्रहा में एक साधार्ण सवाल पूस्ते हैं इस बात पर विचार करते हुए कि विशेशक के आखिरकार गलत साबित हो चुके थे तब क्यों बुद्धिमान निवेशक फिर भी इन पर विश्वास करते थे आगे क्या होगा शोर को ट्यून करें और भविश्य के रिटर्न के बारे में सोचें इस से पहले ग्राहम के तरीके पर गोड करें उनके अनुसार शेर बाजार का प्रदर्शन तीन कारकों पर निर्भर करता है पहला वास्तविक विकास कंपनियों की कमाई और लाभाश की बढ़ोतरी दूसरा मुद्रास्पिती व्रधी अर्थ व्यावस्ता में कीमतों की सामान्य बढ़ोतरी तीसरा सटा व्रधी या गिरावट निवेश के लिए जनता की भूप में कोई कमी या व्रधी लंबे समय तक प्रती शेर कारकोरेट कमाई में वार्शिक व्रधी ओसत 1.5 प्रतिसत से 2 प्रतिसत ओसत है 2003 की शुरुवात से मुद्रास्पिती सालाना लगवग 2.4 प्रतिसत तक चल रही थी स्टोग पर लाभांग 1.9 प्रतिसत था इसका मतलब है कि आप उसी तुरूप से स्टोग की अनुमानित रिटर्न 6 प्रतिसत की उमीद कर सकते थे यदि निवेश करने वाले लोगों को फिर से लालच मिलता है और स्टोग को वापस भेजता है तो वह सक्टा बुखार ऐस्ताई रूप से उच रिटर्न चलाएगा यदि इसके बजाए निवेशक 1930 और 1970 के दशक के अनुसार डर से भरे हुए हैं क्योंकि स्टोग पर रिटर्न ऐस्ताई रूप से कम हो जाएगा येल वी सुवी द्याले के कॉमर्स प्रोफेसर राबर्ट शिलर का मानना है कि ग्राहम ने उनके मुल्याकंद रिष्टिकोंड को प्रेडित किया शिलर पिछले 10 वर्सों में उसत कॉर्परेट मुनाफे के मुकावले मानक 500 शेयर सूचकांग की वर्तमान कीमत की तुलना करते हैं एतियासिक रिकोर्ड स्कैन करके शिलर ने दिखाया है कि जब उनका अनुपाद 20 से उपर चला जाता है तो बाजार आम तोर पर खराब रिटर्न देता है जब यह 10 से नीचे गिरता है तो स्टाक आम तोर पर लाब उत्वन करते हैं 2003 के आरंब में शिलर के गणित से शेरों की कीमत पिछले दसक की ओसत मुद्रस पीती समायोजित कमाई के लगबग 22.8 गुना थी अभी भी खत्रे के क्षेत्र में लेकिन दिसंबर 1999 में 44.2 गुना कमाई के उनके डिमेंटेड स्टर से नीचे थी इसलिए 2003 के शुरुआती दिनों के मुल्यांकन के स्तर से शेर बाजार ने कभी-कभी आने वाले दस वर्सों में बहुत अच्छा प्रदर्शन किया है कभी-कभी खराब और सेज समय के साथ उलजन वरीस्तिति में भी रहा है मुझे लगता है कि ग्राहम सब से कम और उच्छतम रेटर्न और परियोजना के बीच अंतर को विभाजित करेंगे कि अगले दसक में शेयर सालाना लगवक 6 परतिसत कमाएंगे या मुद्रास पीती के बाद 4 परतिसत कमाएंगे 1990 के दसक की तुलना में 6 परतिसत कुछ भी नहीं है लेकिन यह लाबों की तुलना में बेहतर है जिससे बॉंड का उत्वादन होने की संभावना है और अधिकांश निवेशकों के लिए एक वीविद पोर्टॉलियों के हिस्से के रूप में परियाप्त कारण है लेकिन ग्राहम का दृष्टिकोंड दूसरा है भावी स्टॉक रिटर्न की भविश्यवानी करते समय आपके वल एक चीज़ पर भरोसा कर सकते हैं कि आप शायद गलत हो जाएंगे एक मातर निर्वी बाद सकते है जो अधित हमें सिखाता है वह यह है कि भविश्य हमेशा हमें आस्चिर चकित करेगा और वित्य इतिहास के उस कानून के लिए अनुशासनिक यह है कि बाजार सबसे अधिक लोगों को कुरूरता से आस्चिर चकित करेगा जो सबसे निश्चिन्त है कि भविश्य के बारे में उनके विचार सही है ग्राहम के अनुसार शक्तियों के बारे में विनम्मर रहना आपको भविश्य के एक द्रिश्टी कौन पर बहुत अधिक जोखिम से बचाएगा जो गलत सावित हो सकता है भविश्य का एउ तो गलत सावित हो सकता है तो हर तरह से आपको अपेक्षाओं को कम करना चाहिए लेकिन ध्यान रखें कि अपनी भावनाओं को निराश्ट नय होने दे बुद्धिमान निवेशक के लिए आशा हमेशा शाश्वत स्प्रिंग होते हैं वित्य बाजार में भविश्य में जितना बुरा दिखता है वह उतना ही बेटर होता है एक बार एक सनकी ने ब्रिटिस उपन्यासकार और निवंदकार जीके चेस्टरनन को बताया धन्य है वह जो कुछ भी उमीद नहीं करता है क्योंकि वह निराश्ट नहीं होगा चेस्टर टन का पूनर विचार धन्य वह है जो कुछ भी उमीद नहीं करता क्योंकि वह सब कुछ का आनंद लेगा धन्यवाद हिंदी ओडियोगुक डोट कॉम आपका दिन शुब हो ता इंटेलिजेंट इन्वेस्टर अध्याए चार समन्य पोर्टफोलियो निती रक्षात्मक निवेशग हिंदी ओडियोगुक डोट कॉम आपका पोर्टफोलियो कितना आकरामक होना चाहिए ग्राहम कहते हैं आप किस परकार के निवेश पर कम निर्भर करते हैं और आप किस तरह के निवेशक हैं यहाँ पर बुद्धिमा निवेशक बनने के दो तरीके हैं पहला लगातार शोद, चैन और निगरानी करके स्टोक, बॉन्ड या म्यूचल फंड का मिसन बनाकर निवेश करके दूसरा या एक स्थाई पोर्टफोलियो बनाकर जो आटो पाइलेट पर चलता हो और उसे और प्रियास की आउशकता नहीं होती है ग्राहम का पहला दृष्टिकोन सक्रिय या उद्दमी है, यह बहुत समय और उर्जा लेता है निश्करिय या रक्षात्मक रिननेती थोड़ा समय या प्रियास लेती है, लेकिन इसमें बाजार के हिलने से लगबग स्थिर रहने की आउशकता होती है निवेश विचारक के रूप में चार्ल्स एलिस ने कहा है, कि उद्दमी दृष्टिकोन फिजिकली है, जबकि रक्षात्मक दृष्टिकोन मांग भावनात्मक है यदि आपके पास अतिरिक्त समय है, तो एक अत्यदिक परतिस परदी खेल परसंसकी तरह सोचें, कि आपको विरोधी टीम ने एक जटिल बोधिक चुनोती दी है अब आपका दिमाग एक्टिव होकर समाजान के लिए सोचना शुरू करता है यदि आप इस से भागते हैं, सादगी चाहते हैं और पैसे के बारे में सोचना पसंद नहीं करते हैं, तो यह है आपका निश्करिय द्रिश्टिकोन है कुछ लोग दोनों विदियों को सहयोजित करने में सबसे सहज महसूस करेंगे वे एक ऐसा पोर्टफोलियो बनाएंगे जो मुख्य रूप से सक्रिय और आंशिक रूप से निश्करिय होता है या इसके विपरीद दोनों द्रिश्टिकोन समान बुद्धिमानी है, इससे आप या तो सफल हो सकते हैं या नहीं लेकिन अगर आप सही चुनने के लिए प्रियाप्त रूप से प्रियाप्त जानते हैं तो अपने निवेश के जीवन काल के दोरान इसके साथ रहें और अपनी लागत और भावनाओं को नियंतर्ण में रखें सकरिया और निशकरिया निवेश्कों के बीच ग्राहाम वितिया जोखिमों की याद दिलाने वालों में से एक है कि विद्धिय जोखिम ने केवल उस अस्थान पर है जहां हम में से अधिकांस इसकी तलास करते हैं यानि अर्थव्यवस्ता में या हमारे निवेश में बलकि खुद के भीतर भी है एक रक्षात्मग निवेशक कैसे शुरू करता है वह पहला और सबसे बुन्यादी निरने यह करता है कि शेरों में कितना रखा जाए और बॉंड और कैश में कितना रखा जाए स्टोक और बॉंड के बीच अपनी संपत्ती को निवेश करने के तरीके के बारे में ग्राहम की चर्चा में सबसे ऐसा मन्य बात यह है कि उन्होंने कभी भी उम्र शब्द का उलेक नहीं किया है। यह परंपरागत ग्यान के खिलाब द्रड़ता से उनकी सलाव बताता है कि जिसमें यह माना जाता है कि आपको निवेश में कितना जोखिम लेना चाहिए। यह इस बात पर निर्वर करता है कि आप कितने साल के हैं। एक थंबरूल है कि सोव में से आपकी उम्र घटाने से बाकी बची संख्या के बराबर परतिशत में स्टोप वे बाकी बचे परतिशत में अपनी संपती का निवेश बोंड आदी में करना चाहिए। यानि एक 28 वर्षिय वेक्ती अपने पैसे का बहतर परतिशत स्टोप में रखेगा, 81 वर्षिय वेक्ती केवल 1-9 परतिशत स्टोप में रखेगा। बाकी सब की तरह 1990-1999 के उतरार्द तक ये धारणाए आम थी। 1999 में एक लोग प्रिय पुस्तक ने तर्क दिया कि यदि आप 30 वर्ष से कम उमर के हैं तो आपको अपने पैसे का 95 परतिशत स्टोप में निवेश करना चाहिए। भले ही आपके पास जोखिम के लिए कुछ भी नए हो। जब तक आप इस सला के समर्थकों को अपने IQ से सो गटाने के इजाज़त नहीं देते हैं तो आपको यह बताने में सक्षम होना चाहिए कि यहां कुछ गड़वड है आपकी आईउ को यह निर्धारन क्यों करना चाहिए कि आप कितना जोखिम ले सकते हैं एक 89 वर्षी अव्यक्ति 3 मिलियन डॉलर के साब परियाप्त पेंशन और अपने पोते पोतों के लिए उसके ज़्यादातर पैसे को बोंड में निवेश करने की सला देना क्या मुर्गता नहीं होगी उसके पास पहले से ही बहुत सी आय है और उसके पोते जो अंतते उसके वारिस होंगे जिन के लिए दसकों पहले ही निवेश किया जा रहा है दूसरी तरफ एक 25 वर्षी अनवीवक्त जो अपने शादी और घर के बुकतान के लिए बचत कर रहा है वहे अपने सारे पैसे स्टोक में डाल देगा यदि शेर बाजार एक बड़ा गोता लगा लिता है तो उसके पास उसके खर्चे वाले हिस्से को कवर करने के लिए कोई आये ही नहीं बचेगी इससे कोई भी फर्क नहीं पड़ता कि आप कितने युवा हैं आपको अपने पैशे की आऊ सकता शायद 40 सालों तक ने पड़े और चेतावनी के बिना अचानक अब से 40 मिनित ब भी आ सकता है इसलिए हर किसी को कुछ नगत संपत्ती जो कि में इन जगहों पर रखनी चाहिए जिसे जब चाहें एक मिनिट में कैश किया जा सकता हो आखिरकार कई लोग ठीक से निवेश करना बंद कर देते हैं क्योंकि शेर बाजार नीचे चला जाता है मनो वैग्यनिकों ने बताया है कि हम में से अधिकांश भविश्य वानी करते हुए आज कम काम करते हैं कि हम भविश्य में गतिसी रूप से चार्ज किये जाने वाले कारिकरम के बारे में कैसा महसूस करेंगे जब स्टोक 1980 और 1990 के दसक में 15 परतिसत या 20 परतिसत सालाना बढ़ रहा था तब यह कल्पना करना आसान था कि आप और आपके स्टोक आपके जीवन के साथ साथ चलेंगे लेकिन जब आप परतेग डोलर को देखते हैं तो आप एक डाइम पर उतरने का निवेश करते हैं तब बॉंड और नगदी की सुरक्षा की उलजन में विरोध करना मुश्किल होता है अपने शेरों को खरीदने और रखने के बजाए बहुत से लोग उन्हें उंचे भाव में खरीदते हैं और कम भाव में बेशते हैं और अपने हाथों से अपने सिर को पकड़ लेते हैं चूंकि इतने कम निवेशकों के पास गिरते बाजार में शेरों को पकड़ने की हिम्मत है। ग्राहम जोर देकर कहते हैं कि हर किसी को बोंड में कम से कम 25% निवेश करना चाहिए। वे तरक देते हैं कि वेह कुशन आपको शेरों के बदले में अपने बाकी पैसे को शेरों में रखने का साहस देगा। बेहतर जो खिम पाने के लिए आप इतना जो खिम ले सकते हैं। अपने जीवन की मौलिक परिस्थितियों के बारे में सोचें कि वे कब किक करेंगे, वे कब बदल सकते हैं और नगदी के लिए आपकी आउशकता को कैसे प्रभावित कर सकते हैं जैसे कुछ कारण यहां बताई जा रहे हैं पहला, आप कुवारे हैं या शादी सुधा, आपके पती या पतनी क्या करते हैं? दूसरा, क्या आपके बच्चे हैं? ट्यूशन बिल कब तक आने लगेंगे? तीसरा, क्या आपके पैसे का किसी को वारिश बनाएंगे? या क्या आप अपनी या अपने माता-पिता की उम्र बढ़ने के लिए अर्थिक रूप से जिम्मेदार होंगे चोथा, आपके करियर को कौन से कारक पर भावित कर सकते हैं पांचवा, यदि आप स्वेयरोजगार से कमाते हैं तो आपके जैसे व्यावसाई कितने समय तक चलेंगे चोथा, क्या आपको अपने निवेश चे नगदी आए की जरूरत है साथवा, आपके वेतन और आपकी व्याकी जरूरतों को देखते हुए आप अपने निवेश में कितना पैसा खो सकते हैं यदि इन कारकों पर विचार करने के बाद आपको लगता है कि आप शेरों के अधिक स्वामितव में निहिद उच्च जोखिम ले सकते हैं तो आप ग्राहम के निउन्तम बोंड या नगद में 25 परतिसत के आसपास हैं यदि नहीं तो अपने अधिक्तम शेरों को खत्म कर दें क्योंकि ग्राहम के अधिक्तम निवेश यानि पिचेतर परतिसत बोंड या नगदी में बढ़ते हैं एक बार जब आप लक्षय परतिसत निजारित करते हैं तो उन्हें के वल अपने विशेस जीवन परिस्तितियों में ही बतलें तब अधिक शेर ने खरीदें जब शेर बाजार चड़ रहा हो और उन्हें तब ने बेचें जब शेर बाजार नीचे चला गया हो ग्राहम के दृष्टिकोन का मूल अनुसासन के साथ अनुमान लगाने का है सो भाग्य से आपके 401K के माद्यम से अपने पोर्टपोलियो को स्थाई ओटो पाइलेट पर रखना आसान है आईए मान लें कि आप काफी हाई लेवल जोखिम के साथ सहज है मान ले कि आपका स्टोक में 70% संपतिया है और बॉंड में 30% यदि शेर वाजार 25% बढ़ता है लेकिन बॉंड स्थिर रहते हैं तो अब आपके पास स्टोक में 75% से कम और बॉंड में केवल 25% ही होगा अपनी 401K की वेब साइट पर जाएं या इसके टोल फ्री नंबर पर कॉल करें और अपने 37 लक्षे पर वापिस स्टोक फंड बेचते हैं कुझी एक अनुमानित रुग्ण सेडूल पर दोबारा बेचना है इतनी बार नहीं कि आप अपने आपको पागल कर दें और इतनी मुश्किल में नहीं कि आपके लक्षे विचलित हो जाएं मेरा सुझाव है कि आप नए साल और 4 जुलाई जैसे आसान याद रखने वाली तारीकों पर हर 6 महीने कम और अधिक नहीं पुनर विक्रिय करते हैं इस समायवदी के दोरान सेल की सुंदरता यह है कि यह है आपको अपने निवेश निर्नों को एक सरल उदेश्य पूर्ण मानक पर निर्हरित करने के लिए मजबूर करता है क्या आप मेरे पास इस योजना के मुकाबले इस संपत्ती के अधिकलाब हैं ब्याजदरें कहां जा रही है इसकी अनुमानित अनुमान के बारे में बताएं चाहे आपको लगता है कि डोव डूबने वाला है तीरो प्राइस समेब कुछ म्यूचल फंड कंपनिया जल्द ही एसी सेवा पेश कर सकती है जो आपके प्रिसेट लक्षों को स्वैचालित रूप से आपके 401 के पोटफोलियो को पुने संतुलित कर देगी इसलिए आपको कभी भी सक्रिय नेने लेने की आवशक्ता नहीं होगी 100% स्टोक में क्यों नहीं ग्राहम आपको सला देते हैं कि स्टोक में आपकी कुल संपत्ती का इचेतर परतिसत से अधिक निवेश नहीं करना है लेकिन क्या आपके सारे पैसे शेयर बाजार में हर किसी के लिए उपलब्द है निवेशकों के एक चोटी संख्या के लिए 100% स्टोक पोर्टपोलियो समझ में आ सकता है यदि आप इन में से एक हैं पहला यदि आपने कम से कम एक वर्ष के लिए अपने परिवार के लिए परियापत पैसा सुरक्षित रख दिया है दूसरा आप आने वाले कम से कम 20 वर्षों तक लगातार निवेश कर रहे हैं तीसरा साल 2000 में शुरू होने वाले बेर बाजार से आप बच गए हो चोथा साल 2000 में शुरू होने वाले बेर बाजार के दोरान शेर नहीं बेचे हो पांचवा, साल 2000 में शुरू होने वाले बाजार के दोरान आपने अधिक शेयर खरीदे हो छठा, इस पुस्तक के अध्याय आठ को पड़ा हो और अपने शुमे के निवेश वेवाहर को नियंतरित करने के लिए एक ओपचारी की योजना लागू की हो जब तक आप इन सभी परिक्षनों को इमानदारी से पारित नहीं कर लेते हैं तब तक आपको अपने सभी पैसे स्टोक ओप्चन में नहीं डालने हैं आखिरी बेयर बाजार में गभरा जाने वाले किसी भी व्यक्ति को अगले शेर मार्केट संकट में गभराहट होगी जब उसके पास कोई भी नगत या बॉन्ड नहीं होगा ग्राहम के दिनों में बॉन्ड निवेशकों को दो बुनियादी विकल्पों का सामना करना पड़ा कर्योग्य या कर्मुक्त अल्पकालिन या अधिरकालिन जो आज एक तिया ही है बॉन्ड या बॉन्ड फंड कर्योग्य या कर्मुट जब तक कि आप सबसे कम टेक्स ब्रैकेट में ने हो आपको अपने सेवानुरतिक हातों के बाहर केवल कर्मुट बॉंड खरीबना चाहिए अन्यता आपकी बॉंड आए का बहुत अधिक आई यारेस के हातों में खत्म हो जाएगा कर्योग्य बॉंड रखने का एक मातर स्थान आपकी 401 के या किसी अन्य पेंशन खाते के अंदर है जहां आप अपनी आमदनी पर कोई मौजूदा कर नहीं देते हैं और जहां बॉंड कोई जगे नहीं है क्योंकि उनके करला बरबाद हो जाते हैं अलब कालिन या दिर कालिन बॉंड और ब्यास दरें एक नजर के वीपरित सिरों पर हैं यदि ब्यास दरें बढ़ती हैं तो बॉंड की किमते गिरती हैं हालांकि एक अलब कालिन बंदन दिर कालिन बंदन से बहुत कम होता है दूसरी तरफ यदि ब्यास दरें गिरती हैं तो बॉन्ड की किम्ते बढ़ती हैं और दिर कलिन बॉन्ड छोटे से बेहतर परदर्शन करेगा आप पांच से दस वर्चों के परिपकों मद्द वर्तियावदी के बॉन्ड को खरीद कर अंतर को विभाजित कर सकते हैं अधिकांस निवेशकों के लिए इंटरमेडियेटरी बॉन्ड सबसे आसान विकल्प होते हैं क्योंकि वे आपको अनुमान लगाने के खेल से बाहर निकालने में सक्षम होते हैं कि ब्यास दरें क्या करेंगी बॉन्ड या बॉन्ड फण चुकि बॉन्ड आम तोर पर 10,000 डोलर के प्लोट में बेचे जाते हैं और आपको कम से कम 10 बॉन्ड की आवशकता होती है ताकि जोखिम में विचलन हो सके कि उन में से कोई भी बश्ट हो सकता है विक्तिकत बॉन्ड करीदने से कोई मतलब नहीं होता जब तक कि आपके पास निवेश करने के लिए कम से कम एक लाख डोलर ने हो बॉंड फंड मासिक आये की सुविदा के साथ सस्ते और आसान विविद्धा प्रदान करते हैं जिसे आप कमीशन के बॉंड फंड में फिर से निवेश कर सकते हैं अधिकांश निवेशकों के लिए बॉंड फंड व्यक्तिगत फंड को हराते हैं बेंगार्ड, इडालेटी, स्वाब और टीरो प्राइस जैसे परमुक कम्पनिया कम लागत पर बॉंड फंड का विस्तरत मेन्यू पर दान करती है आप अपनी नगदी से अधिक आई कैसे ले सकते हैं बुद्धिमान निवेशक को जमा या मनी मार्केट खातों के बैंक परमान पत्रों से बाहर जाने पर विचार करना चाहिए जिनोंने हाल ही में कम रिटर्न दिया है इन नकद विकल्पों में से कुछ है ट्रेजरी सिक्योरिटीज यूएस सरकार के दाईतों के रूप में ट्रेजरी सिक्योरिटीज वस्तूते कोई क्रेडिट जोखिम नहीं लेते क्योंकि अपने करज पर चूप करने के बज़ाए अंकल सेम सिर्फ करों को जैक कर सकता है या आपकी इच्छा पर अधिक पैसा प्रिंट कर सकता है ट्रेजरी बिल 4, 13 या 26 अबें परिपकव हो जाते हैं उनकी बहुत चोटी परिपकवता की वज़े से टी बिल मुश्किल में डूप जाते हैं जब बढ़ती ब्याजदरें अन्य आई निवेश की कीमतों को कम करती है लंबी आउदी के ट्रेजरी रिन हलांकि ब्याजदरें बढ़ने पर गंभीर रूप से पीडित हो जाते हैं ट्रेजरी सिक्यूरिटीज पर ब्याज आई आमतोर पर रज्य आईकर से मुक्त होती है और सारवजनी का हातों में 3.7 ट्रिलियन डॉलर के साथ ट्रेजरी रिन के लिए बाजार बहुत अधिक हैं इसलिए यदि आपको परिपकवता से पहले अपने पैसे की जरूरत है तो आप आसानी से एक खरीदार को इसे बेच सकते हैं सेविंग बॉंड्स ट्रेजरी के विप्रित विपनन योग्य नहीं है आप उन्हें किसी अन्य निवेशक को नहीं बेच सकते और यदि आप उन्हें पांच साल से कम समय में रिडिम करते हैं तो आप तीन महीने के ब्याज को खत्म कर देंगे इस परकार वे भविश्य में व्याकी जरूरत को पूरा करने के लिए मुख्य रूप से सिट अलोन मनी के रूप में उप्योकते हैं एक धार्मिक समारों के लिए उपहार जो वरसों दूर है या हावर्ड में अपने नवजात सिसु को लगाने के लिए बचत शुरू करें वे 25 डोलर जिदने कम मुल्य में आते हैं जिससे उन्हें पोते के लिए उपहार के रूप में आधर्श माना जाता है निवेशकों के लिए जो आस्वस्त रूप से आने वाले सालों तक पुछ नगत छोड़ सकते हैं मुद्रास्पिती सरंक्षित आई बॉर्ड ने हाल ही में लगबग 4% की आकर सक ब्यासदर पेश की है मौटगेज सिक्योरिटीज यानि बंदग पर्तिबूतियां सभी तराजिय अमेरिका के आसपास हजारों परतिबूतियों से मिलकर इन बॉर्ड को पेडरल नेशनल मार्टगेज एसोसेशन या सरकारी नेशनल मार्टगेज एसोसेशन जैसी एजेच्चियों द्वारा जारी किया जाता है हाला कि उन्हें यूएस ट्रेजरी द्वारा समर्थित नहीं किया जाता है इसलिए वे अपने अधिक जोखिम को दर्साने के लिए उच लाभांस पर बेशते हैं मोर्टगेज सेक्योरिटीज आम तोर पर जब व्यास दर्यें गिरती है तब कम परदर्शन करते हैं अच्छा मोर्टगेज सेक्योरिटीज फंड वेंगार्ड विडेलिटी और पिमको के पास उपलब्द है लेकिन यदि कोई ब्रोकर कभी आपको सीमो बेशने की कोशिश क करता है तो उसे बताएं कि आपकी प्रोटोलाइजिस्ट के साथ अपॉइंट्मेंट हो चुकी है एनुटी यानि वार्सिकियां ये बीमा जैसे निवेश आपको मौझूदा करों को रोकने और रिटायर होने के बाद पेंशन को बनाई रखने में सक्षम बनाता है और साव तर मामलों में एनुटी के स्वामितों के फुल खर्च जिसमें समर्पन मुल्य शामिल है जो आपके शुरुवाती निकासी पर लागू हो जाते हैं और इसके फाइदे खत्म हो जाएंगे कुछ अच्छी एनुटी खरीदी जाती है बेची नहीं जाती यह एक एनुटी वि CREF और बेंगार जैसी लागते हैं प्रेफर्ट स्टोप पसंदीदा शेयर सबसे खराब दोनों दुनिया के निवेश हैं यह बोंड से कम सुरुचिते हैं क्योंकि अगर बैंक दीवालिया हो जाता है तो उनके पास कंपनी की संपत्ती पर केवले एक माद्यमिक दावा होत है और वे आम शेयरों की तुलना में कम लाग शम्ता परदान करते हैं क्योंकि कमपनिया आम तोर पर ब्यास दरों में गिरावट या उनकी क्रेडिट रेटिंग में सुधार करते समय अपने पसंदीदा शेयरों को कोल या मजबूती से वापस खरीते हैं अपने अधिकांस पर ब्यास बुगतान के विपरेट एक जारी करने वाली कमपनी अपने कॉर्पोरेट कर बिल से पसंदीदा लावांस बुगतान गटा नहीं सकती है अपने आप से पूछें यदि यह कमपनी मेरे निवेश के लाइक होने के लिए प्रयाप्त सवस्त है तो यह बूंड जार करने और टेक्स ब्रेक प्राप्त करने के बजाए अपने पसंदीदा स्टोप पर वैसा लावांस क्यों दे रही है संभावित उत्तर यह है कि कमपनी स्वस्त नहीं है इसके बूंड के लिए बाजार खराब हो गया है और आपको अपने पसंदीदा शेयरों से संपर्क करना 115 शेयरों में लावांस 3% या उससे अधिक था कोई बुद्धिमान निवेशक कभी भी अपनी लावांस आई के लिए स्टोप खरीद लेगा कमपनी और उसके कारोबार ठोस होना चाहिए और इसकी स्टोप के मत उचित होनी चाहिए लेकिन 2000 में शुरू होने वाले बेर बा स्टोप जोड़ने से इसके आए बढ़ सकती है और इसकी संभावित वापसी बढ़ सकती है धन्यवाद hindi audiobook.com आपका दिन शुब हो अच्छा आकरमन ही सबसे अच्छा बचाओ है पिछले कुछ सालों के शेर बाजार के रक्तपात के बाद किसी भी रक्षात्मक निवेशक ने स्टोप में पैसा क्यों लगाया सबसे पहले ग्रहम के आग्रे को याद रखें कि आपके पोर्टफोलियों में समय और उर्जा लगाने के आपकी इच्छा के मुकाबले जोखिम के प्रती आपको कितना रक्षात्मक होना चाहिए और यदि आप निवेश के सही तरीके को अपनाते हैं तो स्टोप में निवेश करना आपके पैसे को बॉंड और नगदी में पारकिंग करना जितना आसान है साल 2000 में शुरू होने वाले बेर बाजार में यदि आप जला महसूस करते हैं और यदि बदले में यह भावना आपको द्रड़ता से जगड़े हुए है कि कभी एक भी स्टोप ने खरीदें एक पुरानी निती कहती है दूद से जला चाच भी फूंग फूंग कर पीता है क्योंकि साल 2000 वे 2002 की दुरुगटना इतनी बहानक थी कि कई निवेशक अब स्टोप को खतरनाक रूप से जोखिम बरा मानते हैं लेकिन विरोधा वासी रूप से दुरुगणा गरस्त होने के बावजूद बहुतों ने शेर बाजार से अधिक जोखिम उठाया है यह पहले गरम दूद था लेकिन अब यह कमरे के तापमान जिदनी चास है तार्किक रूप से देखा गया है कि आज शेरों के मालिक होने का निरने कुछ साल पहले उनके स्वामितों में कितना पैसा खोया होगा इसके साथ कुछ लेना देना नहीं है जब शेरों को भविश्य में वि पैदावार कम होती है जिससे आएकर उत्पाधन पर भविश्य में रिटर्न कम हो जाता है जैसा कि हमने अध्याय तीन में देखा है स्टार्क 2003 की शुरुवात में एतिहासिक मानकों से केवल हलके से अधिक मुल्यवान है इस वीद हाल के दामों पर बौंड एसी कम पान करके फेपड़ों के कैंसर के बजाए खुद को बचा सकता है इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप कितने रक्षात्मक है ग्रहाम की कम रख रखाओ की भावना में या कम जोखिम की समकालिन भावना में आज के मुल्यों का मतलब है कि आपको कम से कम अपने कुछ शे निवेश में हर महीने काम करने के लिए आपके पैसे का थोड़ा सा हिस्सा रखता है स्टाक पीगिंग में आपके जीवन का एक बड़ा हिस्सा गवाने से आपको बचा सकता है क्या आप जानते हैं कि आपको क्या खरीदना चाहिए सबसे पहले रक्षात्मक निवेशक को हम बचाव करना चाहिए यह विश्वास कि आप भिना होमवर्क किये स्टाक ले सकते हैं 1980 के दसक और 1990 के दसक के आरम में सबसे लोगप्रिय निवेश नारों में से एक था जो आप जानते हैं उसे खरीदें पीटर लिंच 1977 से 1990 तक फिडेलिटी मेगलन को म्यूचल फंड द्वारा संकलित सर्वतम ट्रैक रिकोर्ड में ले जाने वाले सबसे ज़्यादा करिश्माई परचारक थे इस सूर विचार का लिंच ने तर्क दिया कि शोकिया निवेश कों का एक फाइदा है कि पेशेवर निवेश सके इसका उपयोग कैसे भूल सकते हैं जैसा के लिंच ने कहा, कारों या कैमरों को खरीदने के दोरान आप समझते हैं कि क्या अच्छा है और क्या बुरा है, क्या बिक्ता है और क्या नहीं और सबसे महतवपूर्ण हिस्सा यह है कि वाल स्ट्रीट इसे जानता है, इससे पहले आप इसे जानते हैं लिंच का विचार है यदि आप उन कम्पनियों या उद्योगों में निवेश करके अपने किनारे का उप्योग करते हैं तो आप विसेशग्यों से बहतर परदर्शन कर सकते हैं यह पूरी तरह से असंबव नहीं है और हजारों निवेश को ने वर्सों से इसका लाब उठाया है लेकिन लिंच का नियम केवल तभी काम करता है जब आप इसके अनुशाशनिक कापालन करते हैं वादा करने वाली कमपनी ढूंडना केवल पहला कदम है अगला कदम शोध करना अपने क्रेडिट के लिए लिंच ने जोड़ देकर कहा कि किसी को भी किसी कमपनी में कभी निवेश नहीं करना चाहिए इससे कोई फरक नहीं पड़ता कि उसके उतपात कितने अच्छे हैं क् कि इसके वित्य विवरणों का अध्यन किये विना इसके व्यवसाइक मुल्य का अनुमान नहीं लगाया चाह सकता दुर्भग्य वश अधिकान शेयर खरिदारों ने इस इससे को नजर अंदास कर दिया है डे ट्रेडर बारबरा लोगों के सामने हमेशा लिंच की शिक्षा फिर भी आपको काफी से भी ज्यादा स्टार्बक्स के वित्य विरोनों का विशलेशन करना होगा और स्टाक सुनिश्चित करना होगा कि कहीं यह और प्राजिट तो नहीं है अंगिनत स्टाक खरिदारों ने Amazon.com के शेयरों को खरीद कर एक ही गलती की क्योंकि वे वेब पर दिये गई अपने एक साक्षातकार पें फर्स्ट हैंड फंड के पॉर्ट फोलियो मैनेजर केविल लेंडिस को बस्टारूप से पूछा गया था आप इसे कैसे करते हैं मैं एसा क्यों नहीं कर सकता केविल ठीक है आप इसे कर सकते हैं लेंडिस ने चिलाया आपको केव प्रेड सेवा निवर्ती योजनाओं में हुआ, यदि आपको आप जो जानते हैं उसे खरीदना चाहते हैं, तो संबवताय आपकी कमपनी के स्टाक की तुलना में आपके 401K के लिए बहतर निवेश क्या हो सकता है, आखिरकार आप वहां काम करते हैं, क्या आप कभी बाहरी व रखा है केवल इतना ही पता चला है कि अंदुरूनी लोगों को अक्सर ग्यान का अप्रहम होता है, ने कि वास्तविक चीजों का, कारने की मेलान विश्विद्याले के बारुक फिस होग के नेतरतों में मनुवग्यानिकों ने disturbing facts पेस किये हैं, किसी विशे से अधिक परीच परीचित होने से लोग इस बात को नजर अंदाज कर देते हैं कि वे वास्तों में इसके बारे में कितना जानते हैं, यही कारण है कि आप जो जानते हैं उसमें निवेश करना खतरनाक हो सकता है, यानि आप जितना अधिक जानते हैं उतनी ही कम संभावना है कि आप स्टोक क जांस नहीं करेंगे अति संवेदन सील्टा के इस हानिकार करूप को होम बायस कहा जाता है यानि जिससे आप पहले से परीचित हैं उससे चिपकने की आदत जैसे एक व्यक्तिकित निवेशकों के पास अन्यस अवी फोन कमपनियों की तुलना में अपनी स्थानिय फोन कमपनी के तीन गुना अधिक शेयर हैं 2. ज्यादतर mutual fund उन शेरों का मालिक है जिनके मुख्यले ओसत अमेरिकी कमपनी की तुलना में fund के मुख्यकारे लेके 115 मिल के करीब है 3. 401 के निवेशक अपनी खुद की कमपनी के स्टोक में सेवा निवर्ती संपतियों का 25 पर 30 और 30 पर 30 के बीच रखते है संक्षेप में familiarity नसल पैदा करती है जैसे टीवी समाचार हमेशा कहते हैं वह इतना अच्छा लड़का था यह कोई उसका पडोसी सबसे अच्छा दोस्त या अपरादी का अभिवावक नहीं है जो एक चोंकाने वाली आवाज में यह कहता है इसका कारण यह है कि जब भी हम किसी के पास या किसी चीज के बहुत करीब होते हैं तो हम उन पर सवाल पूछने के बजाए हमारी मान्यताओं को स्विकार करते हैं एक स्टोक जितना अधिक परीचित होगा उतना ही अधिक रक्षात्मक निवेशक को आलसी बना देगा जो सोचता है कि कोई हमवर करने की आवशकता नहीं है एसाम मत होने दो क्या आप अपना खुद का रोल कर सकते हैं सो भाग्य से एक रक्षात्मक निवेशक के लिए जो स्टाक पॉर्टफोलियो को इकठा करने के लिए आवशक हमवर करने का इच्छुक है वह स्वरन क्युक है वित्या इतिहास में पहले कभी भी शेयरों का मालिकाना हक पाना इतना सस्ता और सुविदाजनक नहीं था इसे स्वेय करें अगर आपके पास स्टोक खरीदने के लिए बहुत कम नकत है तो भी आप ओनलाइन ब्रोकरेज के माध्यम से स्टोक खरीद सकते हैं ऑनलाइन स्टाक वेब साइटें उपलब्द कराए गई हजारों शेयरों की प्रतेक पिरियोडिक खरीद पर केवल नाम मातर ही चार्ज करती है आप हर हफते या हर मैने निवेश कर सकते हैं अपने लाभांश को फिर से निवेश कर सकते हैं और यहां तक कि अपने बैंक खाते से इलेक्ट्रोनिक निकासी या अपने पेचेक से सिधे खाते से स्टाक में अपने पैसे को ट्रिकल कर सकते हैं जबकि सेर बिल्डर्स आपको खरीदने या बेचने के लिए याद दिलाने के लिए अधिक शूलक लेते हैं पारंप्रिक दलालों या म्यूचल फंडों के विपरीद जो आपको 2000 या 3000 डॉलर से कम खाता तक नहीं खोलते वहीं इन ओनलाइन फर्मों के पास जीरो बैलेंस पर आप अपना ट्रेडिंग अकाउंट खोल सकते हैं और वे उन निवेशकों के लिए तयार है जो आटो पाइल वेश वेबसाइटें विवित्ता पूर्ण पोर्टफोलियो बनाने के लिए एक मात्र गेम हो सकती है आप जारी करने वाली कमपनियों से सीधे व्यक्तिगत स्टॉप भी खरीच सकते हैं 1994 में यूएस सेकूरिटीज एंड एक्सेंज कमिशन ने हैंड कप को ढिला कर दिया जो लंबे समय से सीधी विक्री पर लगा था सेंकडों कमपनियों ने इंटरनेट आधारित कार्यकरमों का निर्मान करके जवाब दिया कि निवेशक ब्रोकर के बिना शेर खरीच सकता है कमपनी अक्सर विभिन परकार के शूलक लेती है जो परती वर्स 25 डोलर से अधिक हो कारा मिल सकता है यदि आप अपनी खरीद के स्थाई और व्यापक रूप से विस्तरत रिकोर्ड रखने के लिए तैयार नहीं है तो पहले स्थान पर खरीद दानी ने करें और केवल एक स्टोक में निवेश ने करें या यहां तक की कुछ अलग अलग स्टोक भी जब तक आ आप अपने दाओं को फैलाने के इचुक नहीं हो तब तक आपको बिलकुल भी शर्त नहीं लगानी चाहिए गराम के दिशा निर्देश अनुसार निवेशकों के लिए 10 से 30 शेरों के बीच एक अच्छा प्रारंबग बिंदू बनी हुई है जो अपने खुद के शेर चु कुल मिलाकर महिने में एक या दो घंटे से अधिक खर्च नहीं करते हैं तो कुल मिलाकर आपके कुछ निवेश गलत हो सकते हैं इंटरनेट को आसान और इसे मिनिट दर मिनिट नए महसूस करने से यह आपको एक सक्टे बाज बना देता है एक रक्षात्मक निवेशक इसमे को स्टाक पीकिंग का आधिकांस काम स्वे करना होगा ग्रहम के दिशा निर्देश आपको कौर पोर्टफोलियो बनाने में मदद करेंगे जो निनुनतम रख रकाओ और स्थिर वापसी को स्थाई करता है दूसरी तरफ यदि आप समय नहीं दे सकते हैं या खुद के लिए ब्याज नहीं कमा सकते हैं तो किसी को स्टोक या म्यूचल फंड खरीदने के लिए नियुक्त करने में शर्म महसूस नहीं करें लेकिन आपके लिए एक जिम्मेदारी भी है कि आप इसे कभी भी डेलिगेट नहीं यह केवल आप और आप ही कर सकते हैं कि क्या आपका सलाकार बरोसे मंद है और आपके सभी शुल्क और आप से सभी शुल्क उचित रूप से लेता है इसे बढ़ाएं म्यूचल फंड एक रक्षात्मक निवेशक के लिए अपने स्वें के संपूर्ण पोर्टफोलियो पर निगरानी के बिना स्टोक स्वामितव का सबसे अच्छा तर या रख रखाओ की आवशक्ता नहीं होती है इंडेक्स पंड एक प्रकार का रिप वान विकल निवेश है जो वासिगिटन इरविन के आल्ची किसान की तरह किसी भी तरह की पीड़ा या आस्चरिय का कार्ण बनने की संभावना नहीं है जैसे जैसे वितिय वाजार भारी ह होते हैं और दिन बदिन नीचे आने लगते हैं और डूब जाते हैं तब रक्षात्मक निवेशक इस संकट पर नियंतर पा सकता है आपका रेफ्यूजल तब एक्टिव हो जाता है आपके भविश्य की भविश्यवानी करने की किसी भी क्षमता का त्याग आपका सबसे शक का प्रियोग करने लगते हैं इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि यह कितनी विचितर रूप से उसलकूद करता है जैसा कि ग्राहम ने कहा है ओसत डालर लागत आपको नियमित अंतराल पर निवेश में निश्चित रासी लगाने में सक्षम बनाता है हर हापते, महिने या कैलेंडर तीमाही आप खरीच सकते हैं अधिक खरीचते हैं चाहे आप बाजार में उपर, नीचे या किनारे पर हों कोई भी परमुक म्यूचल फंड कंपनी या ब्रोकरेज फर्म स्वेशालित रूप से आपके लिए इलेक्टोनिक रूप से पैसे सुरक्षित रूप से स्थानांतरित कर सकती हैं इसलिए आपको कभी भी चेक लिखना या भुगतान के सचेत पौंग को महसूस नहीं करना प रहा है बलकि यह भी कि बाजार के कौन से क्षेतर और उनके बीतर कौन से विशिष्ट स्थाक या बॉंड सर्व से रेस्ट होंगे मान लीजिए कि आप एक महिने में 500 डॉलर इन्वेस्ट करते हैं उल तीन इंडेक्स पंडों में 300 डॉलर अमेरिकी शेयर बाजार 100 डॉलर विदेशी शेयर और 100 डॉलर यूएस बॉंड में लगाते हैं आप यह सुनिशित कर सकते हैं कि आप लगबग हर निवेश के मालिक ह हर महिने हर गड़ी आप अधिक खरीदते हैं यदि बाजार गिर गया हो तो आपकी प्रिसेट राशी आगे बढ़ जाती है इससे पहले महिने से ज्यादा शेयर मिलते हैं यदि बाजार बढ़ गया है तो आपका पैसा आपके लिए कम शेयर खरीदता है अपने पोर्टपो इबाटसन एसोसियेशन के अनुसार यदि आपने सितंबर 1929 की शुरुआत में 500 स्टाक इंडेक्स में 12,000 डोलर का निवेश किया था तो 10 साल बाद आपके वल 7,223 डोलर ही बचा पाए लेकिन अगर आपने 100 डोलर के साथ शुरुआत की होती और हर महीने 100 डोलर का निवेश क किया होता तो अगस्त 1949 तक आपका पैसा 15,571 डोलर हो गया होता यह ग्रेट डिप्रेशन और हर समय के सबसे खराब बाजार के रूप में भी अनुशाशित खरीद की शक्ती है एक बार जब आप इंडेक्स पंड के साथ एक स्टाई आटो पाइलेट पोर्टफोलियो बना लेते हैं तो आप एक रक्षात्मक निवेशक की सबसे शक्ति शाली पर्तिकिरिया के साथ हर बाजार प्रशन का उत्तर देने में शक्षम होंगे अगर कोई पूसता है कि क्या बॉन्ड स्टोक से बेहतर परदर्शन करेंगे तो बस जवाव दें मुझे नहीं पता और इंडेक्स पंड में दिखेगा और आप लोंग ड्राइव पर जा सकते हैं जब वे कहते हैं कि विदेशी शेरों ने अगले साल अमेरिकी शेरों को हराया मुझे नहीं पता और मुझे परवा नहीं तो आप उस लाग को पकड़ लेंगे यदि वे ऐसा नहीं करते हैं तो आपको इस भावना से मुक्त करता है कि आपको वित्य बाजारों के बारे में क्या करना है और किसी ब्रहम की बजाए यह कहना कि मुझे नहीं पता और मुझे परवा नहीं है आपको सक्षम बनाता है भविश्य के बारे में आप कितना कम जान सकते हैं इस बारे में ग्यान आ दा इंटेलेजेंट इन्वेस्टर अध्याई च्छे उद्वी निवेशक के लिए पोर्टपोलियो निती नकारात्मक दृष्टिकॉन हिंदी ओडियोबुक डोट कॉम आकरामक और रक्षात्मक निवेशक के लिए जो आप करते हैं उतना ही महतवपून है जितना आप जो नहीं करते हैं इस अध्याई में ग्राहम आकरशक निवेश्टों के लिए अपने डोंट्स सुचिबद करते हैं जंक याड डोग्स हाई रिटर्न बॉंड जिने ग्राहम सेकंड ग्रेड या लोवर ग्रेड कहते हैं और आज इसे जंक बॉंड कहा जाता है अपने दिनों में यह डिफर्ट निवेश के जोखिम को दूर करने के लिए एक व्यक्तिकत निवेशक के लिए बहुत महगा और बोजिल था आज हालंकी 130 से अधिक म्यूचल फंड जंक बॉंड में विशे सग्या है ये फंड कोर्ट लोड द्वारा जंक खरीदते हैं वे दरजनों अलग अलग बॉंड से रखते हैं यह विवित्ता की कठनाई के बारे में ग्राहम की शिकायतों को कम करता है 1978 के बाद से जंक बॉंड बाजार का 4.4 परतिसत वार्शिक ओसद डिफाल्ट के रूप में चला गया है लेकिन उन चूप के बाद भी जंक बॉंड ने 10 वर्ष के वार्शिक ट्रेजरी बॉंड के लिए 8.6 परतिसत बराम 10 परतिसत की वार्शिक वापसी की है दुर्भाग्यवश अधिकांस जंक बॉंड फंड उच शुलक देते हैं और अपने निवेश की मूल रासी को सरक्षित करने का खराब काम करते हैं यदि आप सेवा निवर्थ हो जाते हैं तो एक जंक फंड उप्यूक तो हो सकता है जो आपकी पेंशन के पूरक के लिए अतिरिक्त माशिक आए की तलास कर रहे हैं और मुले में ऐस्ता ही टंबल सहन करते हैं यदि आप किसी बैंक या अन्यवितिय कमपनी में काम करते हैं तो ब्यास दरों में तेज वरधी आपके राइज को सिमित कर सकती है या यहां तक की आपकी नोकरी की सुरक्षा को भी खत्रे में डाल सकती है इसलिए एक जंक फंड जो ब्यास दरों में वरधी के दोरां अन् मुली विकल्प दाइतव नहीं है। ग्राहम ने जंक बॉंड की तुलना में विदेशी बॉंड को बेहतर शर्त नहीं माना। आज हालांकि विदेशी बॉंड के एक किस्में निवेशकों के लिए कुछ अपील हो सकती है। जो बहुत सारे जोखिम का सामना कर सकते हैं। लग बॉंड पॉर्टफोलियों का 10% से अधिक नहीं रखेगा। लेकिन उपरते बाजार बॉंड फंड शायद ही कभी अमेरिकी शेयर बाजार के साथ समनवे से चल पाते हैं। इसलिए वे दुरलब निवेशों में से एक हैं जिनके डाउन होने के कारण भी गिरने की संभाव नहीं है। इससे आपको अपने पॉर्टफोलियों में आराम का एक छोटा कोना मिल सकता है जब आपको इसकी आफशकता हो। जैसा कि हम पहले ही अध्याई एक में देख चुके हैं। एक समय में कुछ गंटों के लिए व्यापार होल्डिंग स्टोक दिन वित्याय आत्मत् और स्टाक खरीदने या बेशने की आपकी उत्सुकता आपकी रिटर्न को कम कर सकती है। कोई भी जो स्टाक खरीदने के लिए बेताब है वह किसी भी विक्रेता जिससे भाग लेने के इक चुक होने से पहले हाल ही के शेर मुल्य से 10 सेंट अधिक बोली लगा सकता है। बा के वल पांच सेंट तक बढ़ाते हैं तो आपने एक एदर्श है लेकिन बहुत वास्तविक 50 डॉलर खर्च किया है। फिलिप पक्ष पर जब घबराये हुए निवेशक एक स्टॉप पेजने के लिए बेकरार है और वे इसे हालिया कीमत से कम के लिए डंप करते हैं तो बा परतिसत से 4 परतिसत हो सकता है। यदि आप एक स्टाक में 1000 डॉलर डालते हैं तो भी शुरू होने से पहले आपके ट्रेडिंग लागत लगवग 40 डॉलर खा सकती है। स्टाक बेचें और आप व्यापार खर्च में 4 परतिसत से अधिक हो सकते हैं। ओ हां एक और बात जब आप निवेश के बजाए व्यापार करते हैं तो आप सामाने आए में लंबी आवदी के लाब को बदल लेते हैं। इसमें सब कुछ जोड़ें एक स्टाक व्यापारी को स्टाक खरीदने और बेचने में कम से कम 10 परतिसत हासिल करने की आवशकता है। अकेले भाग्ये से को कोशिश की है और सबूत सबस्ट है जितना आधिक आप व्यापार करेंगे आप उतना ही कम रखें। कैलिफोर्निया विश्विद्याले के वित प्रोफेसर ब्रेंट बावर और टेंडेंड ओडें ने एक प्रमुक छूट ब्रोकरेज फरम के 66,000 से अधिक ग्रहकों के व्य 96 में तक इन ग्रहकों ने 1.9 मिलियन से अधिक का व्यापार किया। अध्यन में लोगों ने प्रती वर्ष कम से कम आदा प्रतिसत अंक ओसत से कम प्रदर्शन किया लेकिन व्यापार लागत के बाद सबसे सक्रिय इन व्यापारियों ने प्रती महा अपने स्टोक में से 20% से अधिक स्थान अंत्रित किया बाजार को हर साल 6.4% अंक से रोंदने के बाद हलांकि अधिकांश निवेशक जिन्होंने ओसत माहुल में केवल कुल होल्डिंग का 0.2% कम से कम कारूबार किया है बाजार की कीमतों के बाद भी एक वैसकर द्वारा बाजार को बहतर प्रदर्शन करने में काम्याब रहे अपने दलालों को IRS को अपने लाव का एक बड़ा हिस्सा देने के बजाए उन्होंने लगबग सब कुछ अपने पास रखा सबक सपष्ट है कुछ ने करें वहां खड़े हो जाएं यह हर किसी के लिए यह स्विकार करने का समय है कि दिर कालिन निवेशक ही एक मातर प्रकार का निवेशक होता है कोई भी जो एक समय में कुछ मैनों से अधिक समय तक स्टोक नहीं रख सकता है वह एक विजेता के रूप में नहीं बलकि पीडित के रूप में खत्म हो जाता है 1990 के दसक में निवेश करने वाले लोगों के दिमाग को जब्त करने वाले समरद त्वरित्य विशाक्त पदार्थों में से एक सबसे गातक विचार यह था कि आप IPO खरीद कर धन का निर्माण कर सकते हैं एक IPO एक प्रारंबिक सार्वजनिक पेशकाश है या जनता के लिए कंपनी के सेर की पहली बिक्री है पहली बार ब्लूश में IPO में निवेश करना एक अच्छा विचार लगता है आखिरकार यदि आपने 13 मार्च 1986 को सार्वजनिक होने पर माइक्रोसोट के 100 शेर खरीदे थे तो 2003 के आरंब तक आपके 2100 डॉलर निवेश पर 7,20,000 डॉलर हो गई थे और वित प्रोफेसर जे रीटर और विलियम श्वाट ने दिखाया है कि यदि आपने जनवरी 1960 में प्रतेक आईपियो में खुल 1000 डॉलर इन्वेस्ट किया था तो उस महिने के अंत में बेचे गई कीमत पर फिर आईपियो के प्रतेक लगातार महिने की कमाई में फिर से निवेस्ट किया गया था तो आपका पॉर्टफोलियो 2001 के बाद तक 533 डिखियन डॉलर हो गया होता जिसका मतलब है कि अगर आप इस संख्या को कागज़ पर लिखें तो 533 के पीछे 33 जीरो लगानी पड़ेगी दुर्भाग्यवर्ष माइक्रोसोफ्ट की तरह हर आईपियो के लिए जो एक बड़ा विजेता बन जाता है वहां हाजारों हारे हुए हैं मनोवग्यानिक डेनियल कंडरमैन और आमोस टर्की ने बताया है कि जब मनुश्य किसी गटना की संभावना या आवर्ती का अनुमान लगाते हैं तो हम इस निर्ने को इस बात पर आधारित नहीं करते हैं कि गटना वास्तों में कितनी बार हुई है लेकिन पिछले उधारन कितने जोलंत है हम सभी अगली Microsoft खरीदना चाहते हैं क्योंकि हम जानते हैं कि हम पहले Microsoft को खरीदने से चूप गई थे लेकिन हम आसानी से इस तथ्य को नजर अंदाज करते हैं कि यदि कांस अन्य IPO बहानक निवेश थे यदि आप कभी भी IPO बाजार के दुरलव विजेताओं में से एक नहीं बलकि एक व्यभारिक ऐसंभावता को याद रखते हैं तो आप 533 डिकियन डॉलर लाबर जित कर सकते हैं अन्त में IPO पर अधिकतर उच रिटर्न एक विसेश नेजी कलब के सदश्यों द्वारा कबजा कर लिया जाता है बड़े निवेश बैंक और फंड हाउस जो स्टाक को सारवजनिक व्यापार शुरू करने से पहले प्रारंबिक कीमत पर शेर प्राप्ट करते हैं शेरों में सबसे बड़ा रनप अक्सर इतना छोटा होता है कि कई बड़े निवेशकों को भी शेर नहीं मिल सकते जो बस वहाँ जाने के लिए प्रियाप्त नहीं है यदि लगबग हर निवेशक की तरह आप IPO तक पहुंच प्राप्ट कर सकते हैं केवल उनके शेरों ने विशेश प्रारंब की मुल्या से उपर राकेट की तरह परदर्शन किया है तो आपके परियनाम जबरदस्तों होंगे 1980-2001 तक यदि आपने अपनी पहली सारुजनिक बंद कीमत पर उसत IPO खरीदा था और तीन वर्षों तक अपने पास रखा था तो आप सालाना 23% से अधिक अंक बाजार से कम परदर्शित करेंगे शायद कोई स्टाक VA Linux से बहतर IPO से समर्द होने के सपने को व्यक्त नहीं करता है अगला MS-FT Linux के एक प्रारंबिक मालिक होने का अनंद लिया अभी खरीदें और अब से पांच साल में रिटायर 9 दिसंबर 1999 को स्टाक को 30 डॉलर की शुरुआती सारुजनिक पेशकर कीमत पर रखा गया था लेकिन शेरों की मांग इतनी करूर थी कि जब सुबे नास्टाक कोला गया तो VA Linux के शुरुआती मालिकों में से किसी ने भी शेर को तब तक नहीं जाने दिया जब तक कीमत 299 डॉलर तक नहीं पहुंच गई शेर 320 डॉलर पर पहुंच गया और 249.25 डॉलर पर बंद हुआ जो एक दिन में 697.5% का लाव था लेकिन वह लाव के वल कुछ हद तक संस्तागत व्यापारियों द्वारा अर्जित किया गया था व्यक्तिगत निवेशक लगवग पूरी तरह से जम्य हुए थे अधिक महतवपूर्ण बात यह है कि IPO खरीदना एक बुरा विचार है क्योंकि यह जूटे तोर पर ग्रहाम के सबसे मौलिक नियमों में से एक का उलंगन करता है इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि कितने अन्य लोग स्टॉक खरीदना चाहते हैं आपको केवल तब ही करीदना चाहिए जब स्टॉक एक वांसनिय व्यावसाई का मालिक बनने का एक सस्ता तरीका हो पहले दिन की चोटी पर निवेशक V.A.L.N.X के शेरों का कुल 12.7 बिलियन डॉलर पर मुल्यांकन कर रहे थे कम्पनी का कारोबार क्या लाइक था? पांच साल से भी कम उमर के V.A.L.N.X ने अपने सोफ्टेर और सेवाओं के 44 मिलियन अमेरिकी डॉलर की संचई कुल शेर बेचे थे लेकिन इस प्रक्रिया में 25 मिलियन डॉलर खो दिये गए थे हालिया वितियती महाई में V.A.L.N.X ने विक्री में 15 मिलियन डॉलर कमाई थे लेकिन उन पर 10 मिलियन डॉलर खो दिये गए थे तब यह कारोबार हर डॉलर में लगवग 70 सेंट को रहा था V.A.L.N.X का सचित गाटा 30 मिलियन डॉलर था यदि V.A.L.N.X एक निजी कमपनी है जो उस व्यक्ति के स्वामितव में है जो अगले दरवाजे पर रहता है तो वह पैकेट बाड़ पर जुक गया और पूछा कि आप अपने संगर से छोटे विया वसाई को अपने हातों से लेने के लिए कितना बुक्तान करेंगे तो क्या आप जवाब देंगे ओ बारापमिट साथ बिलियन डॉलर मुझे इसमें कोई अचमबा नहीं लगता या फित आप विनमरता पूरुक मुस्कराते हैं अपने बारबेक्यू ग्रिल पर वापस आते हैं और आस्चरिया करते हैं कि पृत्वी पर आपका पडोसी धुमर पान कर रहा था विशेश रूप से अपने फैसले पर निर्वर करते हुए हम मैंसे कोई भी मुरत को लगवग 13 मिलियन डॉलर का बुगतान करने के लिए सहमत नहीं होगा लेकिन जब हम नेजी तोर पर सारवजने गुरूप से सारवजनिक होते हैं तो मुल्याकन अचानक लोग प्रिय परतिविता बन जाता है तो स्टाक के कीमत उस व्यापार के मुल्ये से अधिक महतब पोन लगती है जो इसका परती निदितों करती है जब तक कोई अन्य स्टोक के लिए आपके द्वारा किये गए भुगतान से अधिक भुगतान करेगा तो इस से कोई फर्क नहीं पड़ता की व्यावसाय क्या लाइक है व्यापार के पहले दिन एक राकेट की तरह ऊपर जाने के बाद VA Linux एक मक्थन वाली इनित की तरह नीचे आया 9 दिसंबर 2002 तक स्टोक के 249.50 डोलर के 3 दिन बाद VA Linux परती शेयर 1.90 डोलर पर पंद हुआ साक्षा के आधार पर निश्वक्ष बजन बुद्धिमान निवेशक को यहे निसकर्स निकालना चाहिए कि IPO के ओल प्रारंबिक सारोजनिक पेशकस के लिए खड़ा नहीं है अधिक सठीक रूप से यहे भी निवन के लिए शोर्टेड है यहे शायद अधिक मुल्यवान है केवल कल्पनात्मक लाब, अंद्रूनी निजी अवसर या बेवकूफ, निरर्थक और अपमान जनक धन्यवाद हिंदी ओडियोबुक डोट कॉम आपका दिन शुब हो अधियाए साथ, उद्मी के लिए ओटफोलियो निति निवेशक, सकारात्मक पक्ष, हिंदी ओडियोबुक डोट कॉम एक महान भाग्या बनाने के लिए बहुत सावधानी की आवशकता होती है जब आप इसे प्राप्त कर लेते हैं तो इसे बनाए रखने के लिए दस गुना अथिक बुद्धी की आवशकता होती है नाथन मेयर रोट स्चाइल टाइमिंग कुछ भी नहीं है एक आदर्स दुनिया में बुद्धिमा निवेशक तवी स्टाग खरीदेगा जब वे सस्ते होंगे और जब वे ओर्राइड हो जाएंगे तो उन्हें बेच देंगे फिर बॉंड और नगदी के बंकर को छेडने का प्रयास करेंगे जब तक की स्टोक फिर से खरीदने लाइक सस्ते नहीं हो जाएं 1966-2001 के अंद तक एक अध्यन में दावा किया गया था कि स्टोक में एक डॉलर के निवेशको लगातार लगाए रखने से इसका मुल्य 11.78 डॉलर हो गया था लेकिन यदि आपने प्रतेक वर्ष के पांथ सबसे बुरे दिनों से पहले अपने स्टोक से इसे बाहर निकाल लिया तो आपके मूल एक डॉलर का मुल्य 980.12 डॉलर हो गया होता सबसे जादोई विचार बाजारों की तरह यह हाथ की सफाई वरने धारित है वास्तों में आप कैसे बुरे दिन आने से पहले पता लगा सकते हैं कि कौन से दिन सबसे बुरे दिन होंगे साथ जनुवरी 1973 को निव यरक टाइम्स ने देश के टोप वितिय पूर्वा नुमान करताओं में से एक की साथ एक इंट्रिव्यू दिखाया जिसने निवेशकों से बिना किसी हिच की चाहट के शेर खरीदने का आग्रे किया यह बहुत ही दुरलब बात है कि आप इस गोशना को सुनने के बाद भी आयोग्य हो सकते हैं होरकास्टर का नाम एलन ग्रीन स्पैन था और यह बहुत दुरलब है कि उन्होंने हर उसको आयोग्य ठहराया जो इस पल का लाव ने उठा सके वो चाहे फेडरल रिजर्व के अध्यक्स भी क्यों ने हो ग्रेट शेर बाजार के डिप्रेशन के बाद 1973 और 1974 आर्थिक विकास के लिए सब से खराब साल थे क्या पेशेवर एलन ग्रीन स्पैन की तुलना में किसी भी समय बाजार को बेहतर बना सकते हैं 3 दिसंबर 2001 को आर्यम लेरी एंड कमपनी की मारकेट टाइमिंग फर्म के अध्यक्स केट लेरी ली ने कहा मुझे नहीं लगता कि अधिकास गिरावट के बाद नुकसान होने का कोई कारण है उन्होंने कहा 2003 की पहली तिमाही के लिए स्टोक बढ़िया लग रहा था जिसकी भविश्यमानी करते हुए अगले तीन महिनों में शेरों के ओसत 0.28 रिटर्न अर्जित किया जिसने नगदी से 1.5% अंडर फोर्म किया इस विचार में लेरी अकेली नहीं है ड्यूक विश्यमानी के दो वित प्रोफेसरों के एक अध्यन में पाया गया कि यदि आपने सभी बाजार टाइमिंग न्यूज लेटर्स के सर्वेस रेष्ट 10% की सिभारिशों का पालन किया होता तो आपने 1991 से 1995 तक 12.6 वार्षिक रेटर नर्जित की होती लेकिन अगर आपने उन्हें अंदेखा किया और अपने पैसे को स्टाक इंडेक्स फंड में रखा होता तो आपको 16.4% की आई होती जैसा कि डेनिस दार्षनिक सोरेन किरके गाड ने उलेक किया है लेकिन आप इसे देखकर सोच में ने पड़ जाएं जब आप वास्त्विक समय में इसे देख रहे हों बस केवल इसमें अंदर जाना है और तुरंत बाहर निकलना है वित्या बाजारों में हमेशा के लिए 2020 की बाधा रही है लेकिन दूर दर्शिता कानूनी रूप से अंदी होती है इसलिए अधिकांश निवेशकों के लिए बाजार का समय जानना व्यवारिक और भावनात्मक रूप से असंभव होता है क्या चल रहा है जो स्टार्क अंतरिक सियान की तरह गती पकड़ते हैं वे जैसे ही प्रत्विके समताप मंडल से आगे बढ़ते हैं तो ग्रोथ स्टार्क अक्सर गुरुत्वाक्षन को चीर कर आगे बढ़ जाते हैं आईए 1990 के सबसे होट ग्रोथ शेरों में से तीन के ट्रांजेक्ट्रीज पर नज़र डालते हैं जो है जनरल इलेक्ट्रिक, होम डिपो और सन माइक्रो सिस्टम 1995 से 1999 तक प्रतेएक वर्ष में प्रतेएक बढ़ा और अधिक लाबधायक सावित हुआ सन का राजसव दुगना हो गया और होम डिपो का दुगने से अधिक हो गया वेल्यू लाइन के अनुसार जी ई का राजसव 29% बढ़ा था जिसकी कमाई 65% बढ़ी होम डिपो और सन की प्रतिश शेर आए लगवग 3 गुनी हो गई थी लेकिन कुछ ऐसा हो रहा था जिसने ग्राहम को एक बार भी हैरान नहीं किया जितनी तेजी से ये कमपनिया बढ़ी उनके शेर उतने ही महंगे होते गई और जब स्टॉक कमपनियों की तुलना में तेजी से बढ़ता है तो निवेशक हमेशा मुशिबत में होते हैं जैसा की ग्राहम बताते हैं कि एक महान कंपनी तब एक महान निवेश नहीं होती है जब आप स्टोक के लिए बहुत अधिक भुगतान करते हैं। जितना अधिक स्टोक बढ़ता है उतना ही उपर जाने की संभावना है लेकिन उस सहज विश्वास को वित्य भोतिकी के एक मौलिक कानून द्वारा स्पष्ट रूप से विरोधावाशी माना जाता है। जितना बढ़ावे प्राप्त करते हैं उतनी ही धीमी गती से बढ़ते हैं। 1999 तक फॉर्चुन 500 की सूची में सबसे बड़ी 500 कमपनियों में से केवल 8 ही दो दसकों से सालाना ओसतन कमाई कम से कम 15% अरजित करने में सफल रही। पांस दश्कों के आंकड़ों को देखते हुए सैन फोर्च सी बरंस्टीन एंड कमपनी की शोध फरम ने दिखाया कि बड़ी अमेरिकी कमपनियों के केवल 10% ने कम से कम लगातार 5 सालों तक अपनी कमाई में 20% की वरदी की जो 10 सालों के लिए केवल 3% कमपनियों ने 20% की थी और खास बात यह है कि एक भी कमपनी ने इसे लगातार 15 साल तक एसा नहीं किया 1991 से लेकर 1998 में तक के हजारों अमेरिकी शेहरों के एक अकादमी का ध्यन में पाया गया कि 10 वर्स की अवदी में शुद कमाई में ओसतन 9.7% सालाना व्रती होई लेकिन सबसे बड़ी 20% कमपनियों के लिए कमाई के वल 9.3% की वार्सिक ओसत से बढ़ी यहां तक कि कई कोर्पोरेट नेता इन बादाओं को समझने में विफल रहते हैं हालांकि बुद्धिमान निवेशक बड़े विकास शेरों में दिल्चस्वी लेते हैं जब वे अपनी सबसे लोगप्रिय प्रिस्तिती में नहीं होते हैं लेकिन जब कुछ गलत हो जाता है तो जैसे जुलाई 2002 में जोंसन एड जोंसन ने गोशना की कि संगिय नियामक अप उस निचले स्तर पर जोंसन एंड जोंसन एक बार फिर से एक ग्रोथ स्टोक बन सकता था जिसके विकास के लिए यह एक उधारण है जिसे ग्राहम अपेक्षाकरत ऐलोग प्रिय बड़ी कंपनी कहते हैं अच्छी कीमत में बड़िया कंपनी खरीदें क्या आपको सभी इने एक सदी पहले कहा था कि अपने सभी अंडों को एक टोकरी में रखें और फिर उस टोकरी को देखते रहें जीवन की महान सफलताएं एक अगरता से बनती हैं जैसा की ग्राहम बताते हैं आम शेयरों से वास्तों में बड़े भाग्ये उन लोगों द्वारा बनाए गई में केंदरित निवेश में अपनी संपत्ती का पता लगाते हैं 1982 से अब तक उधारन के तोर पर देखें तो फोर्थ 400 सबसे अमीर अमेरिकियों की सूची में से लगबग सभी ने अब तक अंडाइवर्सिफाइड फोर्चून से ही डोमिनेट किया है हालांकि लगबग कोई चोटी किसमत इस तरह से नहीं बनाई गई है और नए ही इस तरह से कोई बड़े भागय लिखे गए हैं कारनेगी ने जो उलेक करने के लिए जिसे छोड़ दिया है वह यह है कि एकागरता जीवन की अधिकांश महान ऐस अपालताओं को भी बनाती है फोब की रिच लिस्ट पर फिर से नजर डालें 1982 में वापस फोब 400 के सदश्यों का ओसत मुले 230 बिलियन डोलर था 2002 के फोब 400 पर इसे बनाने के लिए ओसत 1982 के सदश्य को अपने धन पर केवल 4.5 ओसत वार्षिक रिटर्नर जित करने की आवशक्ता थी इस अवदी के दोरान जब बैंक खातों की तुलना में कहीं अधिक कमाई हुई और शेर बाजार ने 13.2 पर तिसद का वार्षिक ओसत क्राप्त किया क्या आप जानते हैं कि 1982 से फोब 400 में से कितने बाग्य साली अमीर 20 साल बाद सूची में बने रहे कुल सदस्यों में से केवल 64 और 2002 की सूची में अभी भी 16 परतिसद हैं जो अपने सभी अंडे एक टोकरी में रखे हुए हैं जो उन्हें पहली बार सूची में मिल गए थे जैसे तेल, गैस या कंप्यूटर जैसे उद्योगों में जो हार्डवेर या बुनियादी निर्मान या अन्य सभी मूल सदस्य इन से दूर हो गए जब कठिन समय हिट होता है तो इन लोगों में से कोई भी लगबग सभी बड़े लाबों के बावजूद जो बहुत सारा धन ला सकते हैं उन्हें ठीक से तैयार किये गए थे वे केवल खड़े होकर क्रंच कर सकते थे और लगातार बदलती अर्थ व्यवस्ता के कारण क्रंच पर खड़े रह सकते हैं आप सोच सकते हैं कि हमारी अंतहीन नेट वर्थ की दुनिया में यह उन शेयरों की एक सूची बनाने और खरीदने के लिए हैं जो ग्राहम के मांदनों को पूरा करते हैं हलांकि इंटरनेट से एक मदद मिल सकती है फिर भी आपको बहुत से काम हाथ से करने होंगे आज के एकनोमिक्स टाइम की एक प्रतीले मनी एंड इन्वेस्टिंग सेक्शन पर जाएं और शेयरों की वो सूची देखें जो पिछले साल से इस साल निचले स्थर पर थे उन्हें देखने के लिए BSC, NSC और Nasdaq स्कोर कार्ड पर भी एक नजर डालें यह देखें कि क्या कोई शेयर नेट वर्किंग कैपिटल मुल्य से कम पर भिक रहे हैं एडगार डेटाबेस से पहले हालिया त्रेमासिक या वार्शिक रिपोर्ट डाउनलोड करें कमपनी की मौझूदा परी संपतियों से किसी भी पसंदिदा स्टोक या दिरकालें रिंड सहित अपनी कुल देनदारियों को घड़ाएं हाई टेकनोलोजी और टेली कम्म्नुकेशन जैसे क्षेत्रों से अधिकान स्टोक हाल ही में काफी संख्या में लिस्टिड हुए हैं उधारन के लिए 31 अक्तुवर 2002 तक कॉंवर्स टेकनोलोजी के पास वर्तमान संपति में 2.4 बिलियन डोलर और कुल देनदारियों में 1 बिलियन डोलर थे जिससे यह शुद कारिय पूंजी 1.4 बिलियन डोलर था स्टोक के 190 बिलियन से कम शेयरों के साथ और 8 डोलर परतीश शेयर के तहट एक शेयर की कीमत के साथ काउंवर्स का कुल बाजार पूंजी करन 1.4 बिलियन डोलर से कम था काउंवर्स के नगदी और इन्वेंटरी के मुले से अधिक स्टोक की कीमत के साथ कमपनी का चल रहा व्याफार अनिवारिय रूप से कुछ भी नहीं बेच रहा था जैसा कि ग्राहम को पता था आप कभी भी काउंवर्स जैसे स्टोक पर पैसा खो सकते हैं यही कारण है कि आपको उन्हें केवल तभी खरीदना चाहिए जब आपको वे एक समय में एक के मुल्य में एक दरजन मिल सकते हैं और आप उन्हें धहरे पूरवक पकड़ कर रख सकते हैं लेकिन बहुत ही कम मौकों पर जब मिस्टर मार्केट कई सच्चे सोधे बाजों को पैदा करता है तो आप पैसा बनाने के लिए निश्चिन्त हो सकते हैं आपकी विदेश निती क्या है? विदेशी शेरों में निवेश करना बुद्धिमान निवेशक के लिए निवारिया नहीं है लेकिन यह निश्चित रूप से उचित है क्यों? आईए थोड़ा विचार करके देखें यह 1989 का अंत है और आप जापानी है यहां तत्या यह है पहला पिछले दस वर्सों में जापान के शेर वाजार ने स्विउक्त राजय अमेरिका में 17.5% वार्सिक लाव के साथ 21.2% की वार्सिक उसत प्राप्त की है दूसरा जापानी कंपनिया स्विउक्त राजय अमेरिका में कंकर बीच कोल कोर्स से राखफेलर सेंटर तक सब कुछ खरीद रही है इसी बीच DVL Financial Corporation of America और टेक्सको जैसी अमेरिकी फरमेद दिवालिया हो रही है तीसरा अमेरिकी हाई टेक्निक उद्योग डूब रहा है जापान फल फूल रहा है 1989 में उगते सूरज की भूमी में आप केवल यह निश्कर्स निकाल सकते हैं कि सूशी वेंडिंग मशिनों के बाद से जापान के बाहर निवेश करना सबसे कठी निविचार है सो भाविक रूप से आप अपना सारा पैसा जापनी शेरों में डालते हैं परिणाम यह होता है कि आप अगले दसक में अपने पैसे का लगबग दो तियाई हिस्सा खो देते हैं ग्राहम कहते हैं कि सी की यह है कि ऐसा नहीं है कि आपको कभी जापान जैसे विदेसी बाजारों में निवेश नहीं करना चाहिए बलकि जापान को अपना सारा पैसा घर पर नहीं रखना चाहिए और नहीं आपको भी इसे घर पर रखना चाहिए यदि आप संयुक्त राजे अमेरिका में रहते हैं संयुक्त राजे अमेरिका में काम करते हैं जहां अमेरिकी डोलर में बुगतान किया जाता है तो आप पहले से ही अमेरीकी अर्थव्य वस्ता पर एक बहुस्तरिय दाउं लगा रहे हैं विवेक पूर्ण रूप से आपको अपना निवेश पोर्टफोलियो कहीं और लगाना चाहिए सिर्फ इसलिए कि कोई भी कहीं भी और कभी भी यह नहीं जानता कि भविश्य में मार्केट बेहतर कहां रहने वाली है घर पर या विदेश में अपने स्टाक मनी का एक प्याई हिस्सा उन म्यूचुल फंड में लगाएं जो विदेशी स्टोक रखते हैं ये जोखिम के खिलाब सुरक्षा में हमारी मदद करते हैं धन्यवाद hindiaudiobook.com आपका तिन शुब हो दा इंटेलिजेंट इन्वेस्टर अध्याए आठ इन्वेस्टर और मार्केट फ्लेक्श्वेशन्स hindiaudiobook.com जो लोग लोग प्रिय होना चाहते हैं उनकी खुशी दूसरों पर निर्भर करती है खुशी की चाहत रखने वालों की खुशी उनके नियंतर्ण से बाहर के मूड के साथ होती है लेकिन बुद्धिमानों की खुशी अपने स्वें के सोतंतर करतियों से बढ़ती है मार्कस अरेलियस डॉक्टर जैकेल और मिस्टर मार्केट ज्यादातर समय बाजार ज्यादातर शेरों के मुल्ले निर्धारन में सटीक होता है लाखों खरीदार और विक्रेता सही कीमत पर कमपनियों के मुल्ले निर्धारन में ओसत अच्छा काम करते हैं लेकिन कभी कभी कीमत सही नहीं होती इसलिए निर्णे गलत हो जाते हैं ऐसे समय में ग्राहम कहते हैं कि मिस्टर मार्केट की छवी को समझने की जरूरत होती है जिसमें शायद सबसे शांदार मेटाफोर जो यह समझाने के लिए बनाया गया है कि स्टोक कैसे गलत हो सकते हैं मैनिक डिप्रेसिव मिस्टर मारकेट हमेशा स्टोक के मुल्यांकन के हिसाब से या उस तरह कीमत नहीं देता है जिस तरह एक नीजी खरीदार एक व्यावसाई को महत्तो देता है इसके बजाए जब स्टोक बढ़ रहा होता है तो वहे खुशिशे अपने उदेशे मुल्या यानि अबजेक्टिव वैल्यू से अधिक वुगदान करता है और जब स्टोक नीचे गिर रहा होता है तो वहे उन्हें उनके वास्तिक मुल्या यानि ट्रू वर्च से कम के लिए डंप करने के लिए बेताव रहता है क्या मिश्टर मार्केट अभी भी आसपास हैं? क्या वहे अभी भी द्वी धूर भी है? तुम शर्त लगा लो वहे है 17 मार्च 2000 को इंक टमी कॉर्पोरेक्शन के शेर ने 231.625 डोलर का नया हाई लेवल चुआ चुंकि वे पहली बार जून 1998 में बाजार में आये थे इसलिए इंटरनेट सर्च सोफ्ट एर कंपनी के शेरों में लगवग 19% की व्रदी होई थी दिसंबर 1999 के बार के कुछ हफतों में स्टाक लगवग 3 गुना हो गया था इंक टमी में ऐसा क्या चल रहा था जो कारोबार को इतना मुल्यवान बना रहा था उत्तर लगवग स्पष्ट था अभूत पूरों रूप से तेज विकास दिसंबर 1999 में स्माप्त होने वाले तिमाही में इंक टमी ने उत्पादों और सेवाओं की 36 मिलियन डोलर की विक्री की इसने पूरे वर्ष 1998 की स्माप्ती तक इससे अधिक विक्री की यदि इंक टमी फिसले 12 महीनों की विकास दर को केवल 5 और वर्षों तक बनाई रख सकता तो इसका रेवेन्यू प्रती महा 36 मिलियन डोलर एक तीमाही से 5 बिलियन डोलर तक विस्पोटक होता इस द्रिष्टी से इस तरह की व्रदी से शेर तेजी से उपर चला गया जितना दूर उसे जाना निश्चित था लेकिन इंक टमी के स्टोप के साथ अपने इस प्रेम संबन में मिश्टर मार्केट अपने व्यवसाई के बारे में कुछ अंदेखी कर रहा था कमपनी बहुत सारा पैसा गवा रही थी इसने हालियाती मही में 6 मिलियन डॉलर गवाए उससे पहले 12 महिनों में 24 मिलियन डॉलर और उससे पहले वाले वर्ष में 24 मिलियन डॉलर का नुकसान उठाया था अपने पूरे कॉर्परेट जिवन काल में इंक टमी ने कभी भी अपने मुनाफे से पैसा नहीं कपाया था फिर भी एक मार्च 2000 को मिस्टर मार्केट ने कुल 25 बिलियन डॉलर के एक छोटे व्यावसाई को महतव दिया और फिर मिस्टर मार्केट अचानक बुरे सपने की चपेट में आ गया 30 सितंबर 2002 को 231.625 डॉलर प्रती शेर की उंची छलांग के ठीक ड़ही साल बाद इंक टमी का शेर 25 सेंट पर बंद हुआ कुल बाजार मुले 25 बिलियन डॉलर से गिरकर 40 मिलियन डॉलर से भी कम हो गया था क्या इंक टमी का कारोबार खत्म हो गया था हरगीज नहीं पिछले 12 महिनों में कमपनी ने 113 मिलियन डॉलर का रेवेन्यू अरजित किया था तो क्या बदल गया था केवल मिस्टर मार्केट का मिजाज 2000 की शुरुवात में निवेशक इंटरनेट पर इतने एनियंतरित थे कि उन्होंने कमपनी के रेवेन्यू के 200 गुना इंक टमी के शेयरों की कीमत लगाई अब हालांकि वे इसके रेवेन्यू का केवल 0.35 गुना बुपतान करेंगे मिस्टर मार्केट ने डॉक्टर जेकेल से मिस्टर हाइक तक की यातरा की थी और हर उस शेयर को बुरी तरह से रोन दिया था जिसने उसे मुर्क बनाया था लेकिन मिस्टर मार्केट उनके इस गुसे में जायज नहीं था जितना की वे पहले उनमादीपन में था 23 दिसंबर 2002 को याहू इंक ने गोशना की कि वह इंक टमी को 1.65 डोलर परती शेयर में खरीदेगा 30 सितंबर को इंक टमी के स्टोक मुल्या का लगबग साथ गुना हो गया था इतिहाज शायद यह दिखाएगा कि याहू ने मौल भाव किया था जब मिश्टर मार्केट स्टोक को इतना सस्ता कर देता है तो यह कोई आसरिय नहीं है कि पूरी कमपनिया उसके तहर सही खरीद लेती है अपने लिए सोचें क्या आप स्वेच्छा से एक सर्टिफिकेट धारी को सब्ता में कम से कम पांस बार यह बताने के लिए अनुमती देंगे कि आपको ठीक उसी तरह महसूस करना चाहिए जिस तरह से वह महसूस करता है क्या आप कभी इस बाद के लिए सहमत होंगे कि वह सिर्फ इसलिए व्यर्थ है कि वह गलत है या फिर इसलिए क्योंकि वह सोचता है कि आपको भी गलत होना चाहिए बिल्कुल नहीं आप अपने अनुभों और अपने विश्वाशों के आधार पर अपने स्वें के भावनात्मक जीवन को नियंद्रित करने के अपने अधिकार पर जोड़ देते हैं लेकिन जब उनके वित्य जीवन की बात आती है तो लाखों लोग मिश्टर मार्केट को बताते हैं कि उन्हें कैसे महसूस करना है और क्या करना है इस तथ्य के बावजूग कि समय समय पर वह एक फुरूट केक से अधिक पोशक ततो प्राप्त कर सकते हैं 1999 में जब मिश्टर मार्केट पर संता से चिला रहा था कि अमेरिकी करमचारियों ने अपने 401 के सेवानेवर्ती योजनाओं में पोस्तन 8.6% का निर्देशन किया साल 2002 के बाद मिश्टर मार्केट ने 3 साल के स्टोक को कचरे के थेलों में रखकर खर्च किया तब ओसत योगदान दर लगबंग एक चुता ही गटकर सिर्फ 7% रह गई जितना सस्ता स्टोक मिला उतने ही उत्सुक लोग उन्हें खरीदने के लिए तयार हुए क्योंकि वे अपने लिए सोचने के बज़ाए मिश्टर मार्केट की नकल कर रहे थे बुद्धिमान निवेशक को पूरी तरह से मिश्टर मार्केट की उपेक्शन नहीं करनी चाहिए इसके बज़ाए आपको उसके साथ व्यापार करना चाहिए लेकिन केवल इस हद तक कि यह आपके हितों की सेवा करता रहे मिश्टर मार्केट का काम आपको कीमते परदान करना है आपका काम यह तै करना है कि आपके लाब यहानी को देखते हुए उचित खरीद वेच करना आपको उसके साथ केवल इसलिए व्यापार नहीं करना है क्योंकि वह लगातार आपसे मांग करता रहता है मिस्टर मार्केट को अपना मालिक होने से इंकार करके आप उसे अपने नोकर में बदल देते हैं आखिरकार जब वह मुल्यों को नश्ट करता हुआ परतीत होता है तब भी वह उन्हें कहीं और पैदा कर रहा होता है 1999 में विल्शेर 5000 इंडेक्स अमेरिकी स्टोक प्रदर्शन का सबसे बड़ा माप था टेकनोलोजी और टेली कम्यूनिकेशन शेरों द्वारा संचालित 23.8% लेकिन विल्शेर इंडेक्स में 7234 शेरों में से 3747 शेरोसत बढ़ने के बावजूद मुल्य में गिरावट आई जबकि उन उच तकनीक और दूर संचार शेरों को एक रेस कार के हुड की तुलना में एक अगस्त की दोपैर में गर्म किया गया था हजारों पुरानी अर्थवी अवस्ता के शेर कीचड में जमे हुए थे सस्ता और सस्ता हो रहा था CMGI का स्टोप, इंक्यूबेटर या इंटरन स्टार्टप फर्मों के लिए होल्डिंग कमपनी 1999 में आसरे जनक रूप से 949.9% हो गया इसी बीच बर्खशाइर हैथवे होल्डिंग कमपनी जिसके माद्यम से ग्राहम के सबसे बड़े शेश्य वारेन बफेट जो कोका कोला, जी लेट और वासिकेंटन पोस्ट कमपनी जैसे पुराने अर्थवी अवस्ता के दिगजों के मालिक हैं जो 24.9% तक गिर गई लेकिन तब जैसा कि यह अक्सर होता है, बाजार में अचानक मूर्ड स्विंग हुआ और 2002 के माद्यम से 1999 के सबसे खराब शेयर साल 2000 के सितारे बन गए उन दो होल्डिंग कमपनियों के रूप में CMGI ने साल 2000 में 96 परतीसत, 2001 में 70.9 परतीसत और अभी भी 2000 में 49.8 परतीसत अधिक जिसने 99.3 परतीसत का संचे मुल्यक हो दिया बर्क शेयर हैत्वे ने 2000 में 26.6 परतीसत और 2001 में 6.5 परतीसत की व्रदी की फिर 2002 में मामुली 3.8 का नुक्सान हुआ और 30 परतीसत का संचेई लाब हुआ क्या आप अपने खेल से आगे बढ़ सकते हैं? ग्राहम की सबसे शक्तिशाली अंतरद्रिष्टी में से एक यह है कि जो निवेशक अपने आपको अपनी होल्डिंग में बाजार की गिरावट से चिंतित होने के अनुमती देते हैं वह अपने बुन्यादी लाव को मूल नुक्सान में बदल रहा है मूल लाव यानि बेसिक एडवांटेज इन शब्दों से ग्राहम का अर्थ है कि बुद्धिमान वेक्टिगत निवेशक को यह चुनने के पूरी सोतंतरता है कि वह मिस्टर मार्केट का पालन करे या नहीं आपके पास खुद के लिए सोचने में सक्षम होने की लगजरी है हलांकि विसिस्ट मनी मैनेजर के पास मिस्टर मार्केट के हर कدم की नकल करने के अलावा कोई विकल्प नहीं है जो हाई खरीदता है और कम बेच रहा है जो अपने एनिश्ची चरणों में लगबग ना समझ है यहां कुछ हैंड़ पिक मुच्छल फंड मैनेजर और अन्य पेशवर निवेशक हैं जो इस परकार हैं एक मैनेजमेंट के तहट अर्बों डॉलर के साथ उन्हें सबसे बड़े शेरों की और बढ़ना चाहिए केवल वे ही मल्टी डॉलर की मात्रा में खरीद सकते हैं जिने अपने पोर्टफोलियो को भरने की जुरूरत है इस परकार कई फंड्स कुछ ही और प्राइजड दिगज़ों के मालिक हैं 2. बाजार में तेजी के साथ निवेशक फंड में और पैसा डालते हैं मैनेजरों ने उस नई नगदी का उप्योग उन शेरों को खरीदने के लिए किया है जो पहले से ही उनके पास हैं जो कीमतों को और भी अधिक खतरना कुछाईयों पर ले जाते हैं 3. यदि फंड मैनेजर बाजार में गिरावट आने पर अपने पैसे वापस मांगते हैं तो मैनेजरों को उन्हें नगत निकालने के लिए स्टोक बेचने की आफशकता हो सकती है जिस तरह फंड को एक बढ़ते हुए बाजार में इंफलेटेड प्राइस पर स्टोक खरीदने के लिए मजबूर किया जाता है वैसे ही वे मजबूर विक्रेता बन जाते हैं क्योंकि स्टाक फिर से सस्ते हो जाते है चार कई पोर्टफोलियो मैनेजरों को बाजार की धड़कन के लिए बोनस मिलता है इसलिए वे S&P 500 इंडेक्स जैसे बेंचमार्क के खिला अपने रिटर्न को जानबूज कर मापते हैं यदि कोई कंपनी एक इंडेक्स में जुड़ जाती है तो सेंकडों फंड्स उसे अनिवारीय रूप से खरीदते हैं पांस, फंड मैनेजरों को जल्दी से स्पेसलाइजेशन की उम्मीद होती है जिस तरह दवा में सामान्य चिकित सकने, बाल रोग दिशे सक्या और जियाट्रिक आटोलिंग्रोलाइजिस्ट को रास्ता दिया है फंड मैनेजर्स को अपने छोटे ग्रोच स्टॉक या केवल मिड साइज वैल्यू स्टाक या कुछ और नहीं तो लार्ज ब्लेंड स्टाक खरीदने चाहिए यदि कोई कमपनी बहुत जारा खरीती है या बहुत छोटी कमपनी खरीती है या बहुत सस्ते या बहुत थोड़े खरीती है तो फंड को इसे बेचना पड़ता है भले ही मैनेजर स्टोक से प्यार करता हो इसका कोई कारण नहीं है कि आप पेशेवरों के साथ भी ऐसा नहीं कर सकते आप क्या नहीं कर सकते अपने खेल में पेशेवरों को हरा सकते है पेशेवर अपना खेल भी नहीं जीत सकते है आप इसे क्यों खेलना चाहते है यदि आप उनके नियमों का पालन करते है तो आप हार जाएंगे, क्योंकि आप Mr. Market के एक दास के रूप में, पेशवरों के रूप में स्माप्त हो जाएंगे इसके बजाए पहचाने की समझदारी से निवेश करना नियंतरिणिये को नियंतरित करने के बारे में है आप यह नियंतरित नहीं कर सकते हैं कि आपके द्वारा खरीदे गए शेयर या फंड आज, अगले हफते, इस महीने या इस साल वाजार में बेहतर परदर्शन करेंगे या नहीं अलपावदी में आपकी रिटर्न हमेशा मिस्टर मारकेट और उनके स्वामियों के लिए बंदक होंगे, लेकिन आप इन्हें नियंतरित कर सकते हैं एक, आपकी ब्रोकरेज लागत, कभी-कभी धहरिय पूर्वक और सस्ती ट्रेडिंग करके आप इसे कम कर सकते हैं दो, आपके ओनर्शिप कोष्ट, अत्यदिक वार्शी खर्चों के साथ म्यूचुल फंड्स खरीदने से इंकार करके तीन, अपने उमेदों में यथार्थवाद का उप्योग करके, अपने रिटर्न का अनुमान लगाने के लिए ज़्यादा कलपना नहीं करके चार, आपका जोखिम, आपके कुल संपत्ती का कुछ हिस्सा, शेर बाजार में डालकर, डाइवर्शिप हाई करके और री बैलेंसिंग करके पांच, आपके टेक्स बिल्स, कम से कम एक वर्ष के लिए और जब भी संबव हो, कम से कम पांच साल के लिए अपने पूंजी लाब थेता को कम करने के लिए शेरों को हुल्ड करके च्छे, और सबसे बढ़कर आपके अपने व्यवहार से यदि आप फाइनेंसियल टीवी देखते हैं या आधिकांस मार्केट एडिटोरियल को पढ़ते हैं तो आप सोचते होंगे कि निवेश किसी परकार का खेल, युद्ध या शत्रूता पूर्ण जंगल में जीवित रहने जैसा संगर्स है लेकिन अपने खेल में दूसरों की पिटाई के बारे में सोचना निवेश नहीं है, यह अपने खेल में खुद को नियंद्रित करने के बारे में है बुद्धिमान निवेशक के लिए चुनोती उन शेरों को ढूना नहीं है जो सबसे उपर या सबसे नीचे जाएंगे बलकि अपने आपको अपने सबसे बड़े दुश्मन होने से रोकने के लिए केवल इसलिए हाई खरीद से कि मिस्टर मार्केट कहते हैं खरीदो वे केवल इसलिए कम विखना क्योंकि मिस्टर मार्केट कहते हैं कि बेचो यदि आप इन्वेस्टमेंट होरीजन लंबे समय से कर रहे हैं तो कम से कम 25 या 30 साल तक केवल एक समझदार दृष्टी कोन रखें हर महिने स्वेचालित रूप से खरीदें और जब भी आप कुछ पैसे को इन्वेस्ट कर सकते हैं करें इस आजिवन होल्डिंग के लिए सबसे अच्छा विकल पुल स्टोक मार्केट इंडेक्स फंड है इसे केवल नगदी की जवरदस जरूरत होने पर ही बेचें एक बुद्धिमान निवेशक होने के लिए आपको अपनी वित्य सवलता का आंकलन करने से भी इंकार करना चाहिए कि किसी एक समूने इसे कैसे किया है यदि आप ड्यू, डलास या डेनवर में कोई व्यक्ति हैं जिसने S&P 500 में बहुत कमाया है तो आप एक पैसा भी खराब नहीं है क्योंकि किसी ने भी इतना नहीं जाना है कि वह मारके को धराशाई कर देगा मैंने एक बार फलोरिडा के सबसे धनी सेवा निवर्थ समूदायों में से एक बोका रेटन में सेवा निवर्थ लोगों के एक समूदायों का साक्षात कर लिया मैंने इन लोगों से पूछा जो ज़्यादातर अपने सप्तर के दसक में थे अगर उन्होंने अपने निवेशत जिवन काल में बाजार को हराया था तो वे बताएं कुछ ने कहा हाँ कुछ ने कहा नहीं लेकिन सभी निश्चित नहीं थे फिर एक आदमी ने कहा कौन परवा करता है मुझे पता है कि मेरे निवेश ने बोका को समाप्त करने के लिए प्रयाप्त कमाई की है क्या इस से ज़्यादा सही जवाब हो सकता है आखिरकार निवेश का पूरा बिंदू ओसत से अधिक पैसा कमाना नहीं है बलकि अपनी जरूरतों को पूरा करने के लिए प्रियाप्त धन अरजित करना है आपकी निवेश की सफलता को मापने का सबसे अच्छा तरीका यह नहीं है कि क्या आप बाजार को हरा रहे हैं बलकि यह भी कि क्या आप एक वित्यय योजना और व्यवहार में अनुशाशन रखते हैं जो आपको उस जगह पर ले जाने की संभावना पैदा करता है जहां आप जाना चाहते हैं अंत में किसी और से पहले फिनिशिंग लाइन को पार करने के लिए क्या माइने नहीं रखता है लेकिन यह सुनिश्चित करें कि आप इसे पार करते हैं फिर निवेशकों को मिस्टर मार्केट इतना मोहक क्यों लगता है यह पता चला है कि हमारे दिमाग को मुश्किल में डालने में हमें मुश्किल होती है इनसान पैटर्न चाहने वाले होते हैं मनोवेगयनिकों ने दिखाया है कि यदि आप एक रेंडम सीक्वेंस वाले लोगों को परस्तूत करते हैं और उन्हें बताएं कि यह अए प्रत्यासित हैं वे फिर भी यह अनुमान लगाने की कोशिश करने पर जोर देंगे कि आगे क्या हो रहा है इसी तरह हम जानते हैं कि पासे का अगला रोल साथ होगा एक बेस बाल खिलारी बेस हिट करने वाला है वे पावर बाल लटरी में अगले जीत संक्या निश्चित रूप से 4, 27, 9, 16 या 42 होगी और यह हाट लिटल स्टाक अगला माइक्रोसोप्ट ही होगा नियूरो साइंस में नए शोद के आधार पर पता चला है कि हमारे दिमाग को उन रुजवनों का अनुवाव करने के लिए डिजाइन किया गया है जहां वे मौजुद नहीं है यह एक घटना के बाद एक पंक्ते में सिर्फ दो या तीन बार होता है मानो मस्तिस्क के ख्षेतरों को पूरोकाल सिंगुलेट और नाविक एक्यूबमस कहा जाता है स्वेचालित रूप से यह फिर से हो जाएगा यदि यह इसे दोराता है तो डोपामाईन नामक एक प्राकर्टिक रसाहिन जारी किया जाता है जो आपके मस्तिस्क को एक नरम उत्सा के साथ बढ़ा देता है इस प्रकार यदि कोई स्टाक लगातार कई बार उपर जाता है तो आप उमीद करते हैं कि यह जारी रहेगा और स्टाक बढ़ने पर आपका मस्तिस्क रसाहिन बदलता है जिससे आपको नेचरूल हाई मिलता है आप प्रभावी रूप से अपनी बहुश्यवाणियों के आदी हो जाते हैं लेकिन जब स्टाक गिरता है तो वित्य हानी आपके एमिगडाल को बढ़काती है मस्तिस्क का वह हिस्सा जो बहे और चिंता पर प्रक्रिया करता है इस समय आप अपने दिल की धड़कन को बढ़ने से रोक नहीं सकते हैं अगर आग का अलारम बंद हो जाता है तब वैसे भी आप आग की लप्टों से बचने ही सकते हैं तब स्टॉक की कीमते गिरने पर आप भैबित महसूस नहीं करने में अपनी मदद नहीं कर सकते हैं वास्तों में मनो वैगनिक डेनियल कहमेन और एमोस टावसकी ने बताया है कि वित्य नुकसान का दर्द एक समानलाब की खुशी के मुकावले तूगने से अधिक तीवर होता है एक शेयर पर एक अजार डोलर बनाना बहुत अच्छा लगता है लेकिन 1000 डोलर का नुकसान एक भावनात्मक दिवार को दो बार से अधिक शक्तिशाली बनाता है पैसा खोना इतना दर्दनाक है कि बहुत से लोग किसी और नुकसान की आशंका से घबरा जाते हैं और कम कीमत पर बेश देते हैं या अधिक खरीदने से इंकार कर देते हैं यह सपष्ट करने में मदद करता है कि हम बाजार में गिरावट के कच्चे परिणाम को ठीक क्यों करते हैं और नुकसान को अनुपात में रखना भूल जाते हैं इसलिए अगर एक टीवी रिपोर्टर का कहना है बाजार डूब रहा है डाव सो अंक नीचे है ज्यादातर लोग सहज रूप से काप उठते हैं लेकिन डाव के 8000 के हाली अस्तर पर यह सिर्फ 1.2% की गिरावट है अब सोचें कि आज के दिन का तापमान 81 डिगरी होता है तो यह कितना हाश्यासबद लगेगा कि टीवी की तड़क बढ़कने कहा तापमान गिर रहा है यह 81 डिगरी से गिर कर 80 डिगरी हो गया है वह भी 1.2% की गिरावट है जब आप बाजार की कीमतों को परतिशत के संदर्ब में देखना भूल जाते हैं तो मामूली कमपन से घवराना आसान हो जाता है 1990 के दसक के उतरार्द में कई लोगों को यह महसूस हुआ कि वे अंधेरे में थे जब तक कि वे दिन में कई बार अपने शेरों की कीमतों की जाच नहीं कर लेते थे लेकिन जैसा की ग्राहम कहते हैं यदि उनके शेरों में कोई बाजार भाव नहीं था तो उनके लिए विसिस्ट निवेशक बनना बेहतर होगा क्योंकि तब उन्हें मानसिक पीडा से बक्षा जाएगा जो अन्य व्यक्तियों की जजमेंट की गलतियों के कारण होता है एक बजगर 24 मिनट पर आपके स्टोप पोर्टोलियों का मुल्य एक बजगर 27 मिनट पर फिर से यह सब जांचने के लिए आप मजबूर महसूस करते हैं तो अपने आप से ये प्रशन पूछें एक क्या मैंने एक बजगर 24 मिनट पर अपने घर के बाजार मुल्य की जांच के लिए एक रियल इस्टेट एजेंट को बुलाया था क्या मुझे एक बजगर 37 मिनट पर उसे दुबारा बुलाना चाहिए दो अगर यह मेरे पास होता तो क्या कीमत बदल जाती अगर ऐसा होता तो क्या मैं अपना घर बेचने के लिए दोड़ पड़ता तीन मेरे घर का बाजार मुल्य मिनट दर मिनट की जांच करके या यह जानकर भी क्या मैं समय के साथ इसके मुल्य को बढ़ने से रोक सकता हूँ इन प्रश्णों का एक मातर संभावित उत्तर निश्चित रूप से नहीं है और आपको अपने पोर्टफोलियो को 10, 20 या 30 वर्ष के लिए निवेश होरीजन की तरह देखना चाहिए वे आपको कम पैसे में अधिक खरीदने में सक्षम बनाते हैं लंबे और आगे के स्टोक में गिरावट आती ही है और जितना अधिक आप खरीदते रहते हैं और अंत तक आप स्थिर रहते हैं तो उतने ही अधिक पैसे आप अंत में बनाएंगे एक बेर बाजार से डरने की बजाए आपको इसे गले लगाना चाहिए बुद्धिमान निवेशक को स्टार्ट या म्यूचल फंड के मालिक होने के बाउजूद पूरी तरह से अराम दायक होना चाहिए भले ही शेयर बाजार ने अपने दस वर्षों के लिए दैनिक कीमतों की आपूर्ती बंद कर दी हो नियूरो साइंटिस्ट एंटोनियो डेमाशियो बताते हैं यदि आपको एहसास है कि आप अपने नियंतर्ण में नहीं है तो हाई खरीदने और कम बेचने के लिए अपने जैविक प्रवर्ती को स्विकार करके आप डॉलर की ओसत लागत आवशक्ता को स्विकार कर सकते हैं अपने बहुत से पोर्टफोलियो को स्थाई आटो पाइलेट पर रखकर आप भविश्यवानी की लट से लड़ सकते हैं अपने दिर कालिन वितिय लक्षों पर ध्यान के अंदरित कर सकते हैं और मिस्टर मार्केट के मिजाज को समझ सकते हैं यद्पिगराहम सिखाते हैं कि आपको तब खरीदना चाहिए जब मिस्टर मार्केट चिला रहा हो बेचते रहें यह बुद्धिमान निवेशक को समझाने के लिए एक उधारन है एक बेर बाजार में बेचना समझ में आता है जब अगर आप पर टेक्स की मार पड़ती है अमेरिकी आंतरिक राजसव सहिता आपको साधारन आई में तीन हजार डॉलर तक की छूट देने के लिए आपको अपने वास्तविक नुकसान का उप्योग करने के अनुमती देते हैं मान लेजिए कि आपने जनवरी 2000 में कोका कोला स्टाक के 200 शेयर 60 डॉलर परती शेयर के हिसाब से कुल 12,000 डॉलर का निवेश करते हैं वर्स 2002 के अन्त तक स्टाक 44 डॉलर परती शेयर या आपके लोट के लिए 8,800 डॉलर से नीचे था तब आपका अनुमानित नुकसान 32 डॉलर हुआ आप ऐसा कर सकते थे जो ज़्यादातर लोग करते हैं या तो अपने नुकसान के बारे में सचेत रहें या इसे गलीचे के नीचे ज़ाडू देने जैसा महसूस करें और दिखावा करें कि यह कभी हुआ ही नहीं या आप इस पर नियंदरन कर सकते थे 2002 समाप्त होने से पहले आप अपने सभी कोक शेर पेच सकते थे 32 सो डोलर के नुकसान में ताला लगा सकते थे आई यारेस नियमों का पालन करने के लिए 31 दिनों के इंतजार के बाद आप कोक के 200 शेरों को फिर से खरीद लेंगे परिनामत है आप 2002 में अपनी कर्योग या आई को 3000 डोलर से कम करने में सक्षम होते और आप 2003 में अपनी आई को आफसेट करने के लिए 6200 डोलर के नुकसान का उप्योग कर सकते थे और इस से बेहतर आप अभी भी एक कंपनी के मालिक होंगे जिसका बमिशे आप पर विश्वास करता है लेकिन अब जितना आपने पहली बार भुतान किया है उससे लगबग एक तीहाई कम आपके पास होगा अंकल सेम आपके नुकसान की भरपाई के साथ नुकसान में बेचने और ताला लगाने का मतलब बता सकते हैं अगर अंकल सेम तुलना करके मिस्टर मार्केट को तार्किक बनाना चाहते हैं तो हम किस से शिकायद करें ग्राहम आपको एक इन्वेस्टर बनने के लिए एक इन्वेस्टमेंट ओनर्स कोंट्रेक्ट साइन करने के लिए कहते हैं जो इस परकार है मैं अपना नाम इसके द्वारा बताता हूँ कि मैं एक निवेशक हूँ जो भविश्य में कई वर्सों तक धन संचे करना चाहता हूँ मुझे पता है कि कई बार ऐसा होगा जब मुझे स्टोक या बॉंड में निवेश करने के लिए लुभाया जाएगा क्योंकि उनका मुले उपर जा रहा है और दूसरी बार जब मैं अपने निवेश को बेशने के लिए जाऊंगा तो ये मुझे लुभाएंगे क्योंकि वे नीचे चले गए है मैं इसके द्वारा अपने अजनवियों को मेरे लिए वितिय निड़ने लेने देने से मना करता हूँ मैं आगे कभी निवेश नहीं करने के लिए परतिबता जताता हूँ क्योंकि शेर बाजार उपर चला गया है और कभी बिखने वाला नहीं है क्योंकि यह नीचे चला गया है इसके बजाए मैं प्रतेक म्यूचल फंड और विविद पोर्ट पोलियों में एक स्वेचालित निवेश योजना या रुपए लागत ओसत कारिकरम के माध्यम से प्रती माहा खालिस्तान रुपए का निवेश करूँगा जब भी मैं नगदी को निवेश करने के स्थिति में होँगा मैं अतिरिक्त मात्रा में निवेश करूँगा मैं इसके द्वारा गोशना करता हूँ कि मैं इस में से प्रतेक निवेश को कम से कम निमन लेखिती थी जो इस संपरक की तारिक के बाद नियुनतम दर्श वर्श का होना चाहिए कि माध्यम से होल्ड करूँगा यहां तिथी लिखे इस अनुबंद की शर्तों के तहप अनुमती दिये गए एक मात्र अपवाद है नगदी की अचानक आवशक्ता जैसे कि स्वास्ते देखबाल की आपात सिती या मेरी नोकरी का नुकसान या एक योजनावद व्ये जैसे आवास डाउन पेमेंटिया या ट्यूशन बिल मैं केवल शर्तों का पालन करने के लिए अपना इरादा बताते हुए इस अनुमंद के नीचे हस्ताक्षर करता हूँ लेकिन जब भी मैं अपने किसी भी निवेश को बेशने के लिए ललचाया जाता हूँ तो मुझे इस दस्तावेश को फिर से पढ़ना होगा यह अनुमंद के वल तभी मान्य होता है जब कम से कम एक गवादवारा हस्ताक्षित किया जाता है और उसे एक सुरक्षित स्थान पर रखा जाना चाहिए जो भविश्य के संदर्व में आसानी से उपलब्द हो हस्ताक्षित, दिनांग और एक कवा के सिगनेचर अब आप इस कोंट्रेक्ट को साइन करके एक ऐसे स्थान पर रख लें जहां से आपको आसानी से उपलब्द हो सके धन्यवाद, hindi-audiobook.com, आपका दिन शुब हो एक अध्यापक ने स्कूली छातर बिली बोव से पूछा यदि आपके पास बारे बेड़े हैं और एक बार से बाहर कूद जाती है तो आपके पास कितनी बेड़े मचेंगी बिली बोव जवाब देता है, एक भी नहीं शिक्षक ने कहा, ठीक है, लेकिन क्या आपको यकीन है कि गटाने के सवाल का यह उत्तर सही है बिली बोव ने जवाब दिया, शायद नहीं लेकिन मुझे यकीन है कि मेरी बेड़ों को पका पता है एक पूराना टेकसास मजाक लगभग आदर्ष विशुद रूप से mutual fund जिसका निर्मान अमेरिका में हुआ था को 1924 में एल्यूमिनियम के एक पूरो सेल्जमेन और एडवर्ड जी लेसलर नाम के पैंद्वारा स्थाफित किया गया था mutual fund काफी सस्ते बहुत सुविदाजनक आमतोर पर विविद पेशेवर रूप से मैनेजड और संगिय परतिबूती कानून के कुछ सबसे कठिन प्रावधानों के तहट टाइटली रेगुलेटेड होते हैं इनके माध्यम से लगभग किसी के लिए निवेश को आसान और सस्ता बना कर इसके द्वारा लगभग 54 मिलियन अमेरिकी परिपारों के धन को निवेश की मुख्यदारा में ला दिया है यह शायद वित्य लोगतंतर में अब तक की सबसे बड़ी 29 साबिद हुआ है लेकिन म्यूचल फंड सही नहीं है और वे लगबग सही है यह दोनों वक्य काफी अंतर पैदा करते हैं इनी खामियों की वज़े से अधिकांस फंड बाजार को कमजूर कर देते हैं यह अपने निवेशकों से आगे निकल जाते हैं और उनके लिए सिरदर्द पैदा करते हैं वे प्रदर्शन में एनियमित उतार चड़ाओं को जहलते हैं बुद्धिमा निवेशक को बड़ी सावधानी के साथ अपनी धनरासी के लिए फंड का चैन करना चाहिए ताकि मोटी गड़बडी का सामना नहीं करना पड़े जादतर निवेशक इस धारना के साथ एक फंड खरीदते हैं जो तेजी से उपर जा रहा है और यह उपर जाना जारी रहेगा मनो वेगेनिकों ने हमें बताया है कि मनुश्यों में यह विश्वास करने की एक जन्मजात परवर्ती होती है कि लंबे समय तक परिणामों की एक छोटी सरंकला से भी भविश्यवानी की जा सकती है हम अपने श्वे के अनुबहु से जानते हैं कि कुछ पलंबर दूसरों की तुलना में बेहतर है कुछ बेजबाल खिलाडियों के घरेलू पिज़ पर जादारन हिट करने की संभावना है हमारे पसंदिदा रेस्तरा लगातार बहतर भोजन परोस्ते हैं और स्मार्ट बच्चों को लगातार अच्छे ग्रेड मिलते हैं हमारे चारों और कोशल, दिमाग और कड़ी मेहनत को बहुत मानिता दी जाती है उन्हें पुरुसकर्द किया जाता है और लगातार दोहर आया जाता है इसलिए यदि कोई फंड बाजार से बहतर परदर्शन करता है तो हमारा अंतर ग्यान हमसे यह उम्मीद करता है दिखाई देता है लेकिन अक्सर जो अभी अभी काफी होट स्टोक था वह अचानक ठंडा हो जाता है तो प्रबंदक का आईक्यू पचास अंकों तक सिकुड जाता है यह हमें उस समय की याद दिलाता है जब बाजार का सबसे होट तक्निकी सेक्टर 1999 में अचानक बिना पूरू चेताउनी के तरल नाइट्रोजन की तरह ठंडा हो गया और यह है एक उस निवेशक के लिए समर्णियत अथ्या है जो इसे करता रहता है कि पिछले परदर्शन के आधार पर फंड करीवना एक मूर्क तापून काम है वित्य विद्वान कम से कम डेड़ सदी से म्यूचल फंड के प्रदर्शन का अध्यन कर रहे हैं और वे इसके कई बिंदूओं पर लगबग एकमत नहीं है जैसे नमबर एक ओसत फंड स्टोक का सही तरह से चैयन नहीं करते हैं ताकि शोद और उनके ट्रेडिंग की लागतों को दूर किया जा सके दूसरा, फंड का खर्द जितना अधिक होगा, उतना ही कम रिटर्न देगा तीसरा, जितना अधिक बार एक फंड अपने शेरों को ट्रेड करता है, उतना ही कम कमाई देता है चोथा अत्यधिक ऐस्तिर फंड जो ओसत से अधिक उचलते और गिरते हैं उनके ऐस्ताई रहने की संभावना है पांचवाँ पिछले हाई रिटर्न वाले फंड के लंबे समय तक विजेता बने रहने की संभावना नहीं है अतीर में अपने रिटर्न के आधार पर भविशय के सिर्श परदर्शन वाले फंडों के चैयन की आपकी संभावनाई उतनी ही अधिक है जितने की बिगफुट और अबोनिबेल स्नोमेन दोनों अपनी अगली काक्टेल पार्टी में गुलाबी बेले चपल में दिखाई देंगे दूसरे शब्दों में आपके मोके सुनने नहीं है लेकिन वे इसके बहुत करीब है लेकिन एक अच्छी खबर यह भी है कि सबसे पहले यह समझना कि एक अच्छा फंड ढूनना इतना कठिन क्यों है यह आपको अधिक बुद्धिमान निवेशक बनने में मदद करेगा दूसरा जबकि पिछला प्रदर्शन भविशय के रिटर्न का खराब पूरवानुमान होता है एसे अन्य कारक हैं जिनका उप्योग आप एक अच्छा फंड खोजने की ख्षमदाओं को बढ़ाने के लिए कर सकते हैं अन्त में एक फंड तब उतकरष्ट मुल्य की पेशकरश कर सकता है जब आप अपनी होल्डिंग में विविद्धा लाने के लिए एक किभाईती तरीका आपना कर अन्य सभी चीजों से छुटकारा पाकर स्टोग को चुनते हैं अधिक विजेता फंड विजेता क्यों नहीं होते हैं एक फंड जितना बेहतर परदर्शन करता है उसके निवेशक उतनी ही बाधाओं का सामना करते हैं माईग्रेटिंग मैनेजर जब स्टोग पिकर को लगता है कि यहां कुछ पेंच है तो हर कोई उससे कहता है कि यदि आपने गलाम पिकर स्टाफ के कोशल को बुनाने के लिए ट्रांस अमेरिका प्रेमियर एक्विटी फंड खरीदा जिसने 1997 में 47.5% लाप राप्त किया तो अगले चार वर्सों में तीन में ट्रांस अमेरिका फंड बाजार में पिछड गया यदि आपने एरिन सुलिवान के हाई रिटर्न को पुनाने के लिए 2000 की शुरुआत में फिडेलिटी एग्रेसिव ग्रोथ फंड खरीदा जिसने 1997 के बाद से अपने शेर धारकों के पैसे को लगबग तीन गुना कर दिया तो ठीक है उसने 2000 में अपना हेज फंड शुरू करना छोड़ दिया वे उसका पूरू फंड खत्म हो गया वो भी अगले तीन वर्षों में इनके मुले के तीन चौथाई से अधिक पर एलिफेंटियासिस एसेट जब कोई फंड उच रिटर्न अरजित करता है तो निवेशक नोटिस करते हैं अक्सर कुछ ही आपतों में सैंकडों मिलियन डोलर उसमें डालते हैं फंड मैनेजर उन कुछ विकल्पों को छोड़ देते हैं जो खराब हैं वे उस पैसे को किसी दिन के लिए सुरक्षित रख सकते हैं अगर स्टोक जारी रहता है तब नगदी पर कम रिटर्न फंड के परिणामों को समेटतेगा वहे अपने द्वारा पहले से ही खरीदे गई शेयरों में नई पैसे डाल सकता है जो शायद तब उपर गए हैं जब उसने पहली बार उने खरीदा था और अगर वहे लाकों डोलर अधिक और इन्वेस्ट करता है तो वहे खतरनाक रूप से ओवर वैल्यूड हो जाएगा या वहे नए स्टोक खरीद सकता है जो पहले से ही घुद के लिए प्रियाप्त नहीं है लेकिन उसे उने नीचे से अनुसंधान करना होगा और उन पर अधिक से अधिक कंपनियों पर नजर रखना होगा जिनका कि उनका उप्योग करने के लिए उप्योग किया जाता है अंत में जब 100 मिलियन डॉलर का निम्बल फंड अपनी संपति का 2% यानि 2 मिलियन डॉलर मिनोव कोर्पोरेशन में डालता है जो कुल 500 मिलियन डॉलर के बाजार मुल्यवाला स्टोक है तो यह मिनोव के 1% से आदे से भी कम है लेकिन अगर होट प्रदर्शन निम्बल फंड को 10 मिलियन डोलर तक ले जाता है तो उसकी 2% संपत्ती का निवेश खुल 200 मिलियन डोलर होगा मिनुवा के पूरे मुल्यका लगवग आधा यह स्वामितव का एक स्थर है जो संगिय कानून के तहट 20 विकारिय नहीं है कुछ कंपनिया अपने फंडों को इंक्यूबेटिंग करने में माहिर होती है उन्हें सारोजनिक रूप से बेचने से पहले निजी तोर पर टेस्ट करना होता है प्रायोजक इन इंक्यूबेट किये गए निदियों को जो खिम भरी रणनीतियों के लिए गिनी पिक के रूप में उपयोग कर सकते हैं जो की छोटी रकम के साथ सबसे अच्छा काम करते हैं जैसे की वास्तों में छोटे स्टाक खरीदना या प्रारिम्बिक पबलिक ओफरिंग का त्वरित व्यापार अगर इसकी रणनीति सफल होती है तो फंड अपने निजी रिटर्न को सारवजनिक करके निवेशकों को लुभा सकता है अन्यमामलों में फंड मैनेजर वाइप्स प्रबंदन फीज देता है जो नेट रिटर्न बढ़ाता है बाद में यहे उचे रिटर्न के बाद ग्रहाकों को काफी आकर्शित करता है लगबग अपवाद के दिना इंक्यूबेटेड और शुल्क माफी वाले फंडों के रिटर्न ने मध्यस्ता को फीका कर दिया है क्योंकि बाहरी निवेशकों ने उन में लाखों डोलर दाले हैं खर्च बढ़ रहा है यहे अचसर छोटे निवेशकों की तुल्ना में बहुत बड़े बलाकों में कम खरीदारों वे विक्रेताओं के साथ स्टोक का व्यापार करने के लिए अधिक खर्च करता है यह संपति में 100 मिलियन डोलर के साथ एक फंड ट्रेडिंग लागतों में प्रति वर्स एक परतिसत का भुगतान कर सकता है लेकिन अगर उच परतिलाव वाले फंड को 10 बिलियन डोलर तक और भेशते हैं तो इसके ट्रेडों में उन परी संपतियों का कम से कम 2% का आसानी से खाया चा सकता है ठेट फंड एक बार में इसे केवल 11 महीने के लिए अपने स्टोप पर रखता है इसलिए ट्रेडिंग लागत एक संक्षारक एसिड की तरह रिटर्न पर खर्च हो जाती है इस बीच फंड चलाने की अन्य लागतें शायद ही कभी घटती है यह कभी कभी संपति बढ़ने पर भी नहीं घटती है 1.5% के ओसत ओपरेटिंग खर्च और लगबग 2% के ट्रेडिंग लागत के साथ विशिष्ट फंड को लागत के बाद इसे मैच करने के लिए लागतों से पहले बाजार को प्रती वर्ष 3.5% अंकों से रोंदना पड़ता है भेडों का व्यवहार अंत में एक बार जब कोई फंड सफल हो जाता है तो उसके प्रवंदक दरपोग और नकल करने वाले हो जाते हैं जैसे जैसे कोई फंड पड़ता है उसकी फीस और अधिक आकर्शक होती जाती है प्रवंदकों ने अपने शुरुवाती उच रिटर्न को उत्पन करने के लिए जो जोखिम उठाए वे अब निवेशकों को दूर कर सकते हैं और उन सभी से मोटी फीज आई को खत्रे में डाल सकते हैं जो सबसे बड़ी धनरासी, समान और और फेट भेड़ के धुंड से मिलती जूलती है जो सभी सुस्त गती से आगे बढ़ रहे हैं सभी एक ही समय में आबा कहे रहे हैं लगबग हर विकास ने दी सिसको, जी-ई, माइक्रोसॉप, फाइजर और वालमार्ट के मालिक हैं जो लगबग समान अनुपात में हैं यह व्यवार इतना प्रचलित है कि वित्विद्वान इसे केवल हेरिंग कहते हैं लेकिन अपनी स्मय की सुलक आये की रक्षा करके फंड मैनेजर अपने बाहरी निवेशकों के लिए बेहतर रिटर्न देने की ख्षमता से समझोता करते हैं उनकी मोटी लागत और बुरे व्यवाहर के कारण वे अधिकांस फंड अपने पास रखने में विवल रहते हैं क्योंकि आस्चरिय नहीं कि ऐ परिशकर्त मचली के रूप में उच रिटर्न लगबग खराब हो रहे हैं समय बीथने के साथ और अधिक उनके अत्यदिक खर्चों का पूल अधिकांस धन को पीछे छोड़ देता है तब बुद्धिमा निवेशक को क्या करना चाहिए सबसे पहले यह पहचाने कि एक इंडेक्स फंड जो बाजार में सभी शेरों का मालिक है जिसने हर समय सर्वस रेष्ट और सबसे खराब का अनुमान लगाए बिना लंबे समय में सबसे अधिक फंड को पीछे छोड़ा है जिसका रोक बॉटम ओवरेड सालाना 0.2% ओपरेटिंग खर्च और येरली ट्रेडिंग कोस्ट सिर्फ 0.1% है जो इंडेक्स फंड को एक अचूक लाव देती है यदि स्टाक कुछ लाव उत्वन करता है तो कहा जाता है कि अगले 20 वर्सों में 7% वार्षिक रेटर्न देगा वेंगार्ड कुल स्टोक मार्केट की तरह कम लागत वाले इंडेक्स फंड ने भी 6.7 तक की वापसी दी है लेकिन ओसत स्टोक फंड ओपरेटिंग कोस्ट 1.5% और ट्रेडिंग लागत में लगबग 2% के साथ सालाना 3.5% लाव हासिल करने में भग्यसाली रहा है इंडेक्स फंड में केवल एक महतोपूर्ण दोश है वे उबाऊ है आप कभी भी बारवेक्यू पर नहीं जा पाएंगे और तब इस बारे में डिंग मारने से भी बंचित रहे जाएंगे कि आप देश के सिर्श परदर्शन वाले फंड के मालिक जैसे हैं आप कभी भी यह दावा नहीं कर पाएंगे कि आप बाजार को रोंदते हैं क्योंकि इस इंडेक्स फंड का काम बाजार के रिटर्न से मेल खाना है बस इस से अधिक कुछ नहीं आपके इंडेक्स फंड मैनेजर की पासे को रोल करने की या अनुमान लगाने की संभावना नहीं होती है कि अगला महान उद्योग टेलिपोर्टेशन या स्क्रेच एन स्नीफ वेबसाइट या टेलिपैथिक वेटलाउस क्लिनिक होगा यह है फंड हमेशा हर स्टाक का मालिक होगा नहीं की अगली नई चीज़ पर केवल एक मैनेजर का सबसे अच्छा आनुमाओ लेकिन जैसे जैसे साल बीटते जाएंगे इंडेक्सिंग का लागत लाब लगातार बढ़ता जाएगा 20 साल या उससे अधिक के लिए एक इंडेक्स फंड पकड़ो उसमें हर मैने नई पैसे जोड़ते जाएं तब आप सभी पेशेवर और वेक्टिकत निवेशकों के विशाल बहुमत को बेहतर बनाने के लिए निश्चिंत हो जाते हैं अपने जीवन में काफी समय बाद ग्राहम ने वेक्टिकत निवेशकों के लिए सबसे अच्छे विकल्प के रूप में इंडेक्स फंड की परसंसा की जैसा की वारेन बफेक्ट करते हैं जब आप अपने सभी हैंडिकैप्स को जोड़ते हैं तो आस्चिरिय नहीं होता कि इतने कम फंड्स इंडेक्स को हरा देते हैं एसा कुछ और भी करते हैं इनमें क्या गुन होते हैं उनके परबंदक सबसे बड़े शेर धारक हैं फंड के मैनेजरों के लिए क्या सबसे अच्छा है और निवेशकों के लिए सबसे अच्छा क्या है जब मैनेजर फंड के शेरों के सबसे बड़े मालिक में से एक होते हैं तो कुछ फर्मों जैसे कि लोंग लिप पार्टनर् अपने स्वेय के फंड से कुछ भी करने से मना करते हैं और डेवेलिस वे FPA जैसी अन्य फर्मों के परबंदकों के पास इतना धन होता है कि वे अपने धन का परबंदन करने की संभावना रखते हैं जैसे कि यह हैं उनका अपना हो बादाओं को कम करने के लिए वे फीस बढ़ाएंगे निदियों को भारी आकार में आने देंगे या एक बुरे कर बिल के साथ आएंगे इन फंड का प्रोक्सी स्टेटमेंट और स्टेटमेंट आफ एडिशनल इंफॉर्मेशन दोनों सिक्यूरिटीज एंड एक्सचेंज कमिशन पर एडगार डेटाबेस के माध्यम से www.sec.gov पर उपलवद होता है ये खुलासा करते हैं कि प्रबंदक फंड के कम से कम एक प्रतिशत शेरों के मालिक हैं या नहीं वे सस्ते हैं फंड व्यवसाई में सबसे आम मितकों में से यह एक है कि आप जो भी बुक्तान करते हैं वह आपको वापिस मिलता है उच रिटर्न के लिए उच शुल्क का सबसे अच्छा उचित्ते हैं इस तरक के साथ दो समश्याई हैं पहला यह सच नहीं है दस्कों के अनुशंधान ने यह साबित कर दिया है कि उच शुल्क वाले फंड समय के साथ कम रिटर्न कमाते हैं दूसरे उच रिटर्न ऐस थाई होते हैं जबकि उच शुल्क ग्रेनाइट की तरह लगवग स्थाई होते हैं यदि आप इनके होट रिटर्न के लिए फंड खरीते हैं तो आप अच्छी तरह से मुट्टी वर ठंडी राखे साथ खत्म हो सकते हैं लेकिन जब इसके रिटर्न में गिरावट नहीं होगी तो भी फंड के मालिक होने की आपकी लागत लगवग निश्चित है उनमें कुछ अलग होने की हिम्मत है जब पीटर लिंच ने फिडिलिटी मेगलन को भगाया तो उन्होंने जो कुछ भी उन्हें सस्ता लग रहा था उसे खरीद लिया भले ही वे अन्यफंड मेनेजरों के स्वामितों में हो 1982 में उनका सबसे बड़ा निवेस्ट्रेज रिबोंड था इसके ठीक बाद उन्होंने क्रिसलर पर अपने सिर्ष पकड़ बना ली भले ही अधिकांस विसे सग्योंने पोटो में करके दिवालिया होने की उमीद की थी फिर भी 1986 में लिंच ने फिडेलिटी मेगलन का लगवग 20% होन्डा, हेव हाइड्रो और वोल्वो जैसे विदेशी शेरों में डाल दिया इसलिए इससे पहले कि आप अमेरिकी स्टॉप फंड खरीदते हैं S&V 500 इंडेक्स के रोस्टर के खिलाब इसकी नवींतम रिपोर्ट में सूची बद होल्डिंग की तुलना करें अगर में ट्वीडली और ट्वीडल्डम की तरह दिखते हैं तो दूसरे फंड्स के लिए खरीदारी करें उन्होंने दर्वाजा बंद कर दिया सबसे अच्छा फंड अक्सर नए निवेशकों के करीब होता है यह केवल अपने मौझूदा शेर धारकों को और अधिक खरीदने की अनुमती देता है यह नए खरीदारों के उन्मात को रोपता है तो सिर्ष पर बैठना चाहते हैं और परीसंपती एलिफेनियसिस के दर्थ से फंड की रक्षा करते हैं यह इस बात का भी संकेत है कि फंड मैनेजर आपके खुद की जेब को आपके आगे नहीं रख रहे हैं लेकिन समापन पहले होना चाहिए किसी भी फंड के आकार में नहीं होने के बाद कुछ कंपनियों के पास अपने स्वेय के फाटकों को बंद करने का एक अनुकर्णिया रिकोर्ड है जैसे लार्ज लीफ, नुमेरीक, ओक मार्क, टी रोव प्राइस, वेंगार्ड और वाशेच आदी इसके सबसे बहतरिन उधारन है वे विग्यापन नहीं करते हैं जैसा कि प्लेटो ने दे रिपबलिक में कहा है कि आदर शाशक वे हैं जो शाशन नहीं करना चाहते हैं सबसे अच्छे फंड मैनेजर अक्सर एसा व्यवाहर करते हैं मानो वे आपके पैसे नहीं चाहते हैं वे लगातार वित्य टेलिविजन पर दिखाई नहीं देते हैं या अपने नमबर वन रिटर्ण के गवंड वाले विग्यापन नहीं चलाते हैं 2001 तक लगातार मेल सेंट पाउर ग्रोथ फंड के पास एक भी वेबसाइट नहीं थी लेकिन अभी भी यह 24 राजियों में अपने शेयर बेशता है 1990 में लॉंच होने के बाद से टेर्णो फंड ने कभी भी कोई खुद्रा विक्यापन नहीं चलाया आपको क्या देखना चाहिए? ज्यादातर फंड खरीबताद अतीत को देखते हैं पहले प्रदर्शन, फिर प्रबंदक की प्रतिष्टा, फिर फंड के जोखिम और अंत में फंड के खर्चोपत ध्यान के दृत करते हैं पुद्धिमान निवेशक उन्हीं चीजों को देखता है लेकिन उसका करम इससे वीपरित होता है चुकि किसी फंड का खर्च उसके भविशे के जोखिम या वापसी की तुलना में अधिक अनुमानित है इसलिए आपको उन्हें अपना पहला फिल्टर बनाना चाहिए पंड श्रेणी के अनुसार एन्वल ऑपरेटिंग खर्च के इन स्तरों से अधिक बुगतान करने का कोई अच्छा कारण नहीं है अगला चोखिम का मुल्यांकन करें इसके प्रोस्पेक्टस यानि खरीददार की मार्क दिर्शिका में परतेक फंड को एक बार एक ग्राफ को एक कैलेंडर तिमाही में सबसे खराब नुकसान को परदर्शित करना चाहिए और यह देखना चाहिए कि यदि आप तीन महीने में कम से कम इतना पैसा खो सकते हैं तो कहीं ओर जाएं यह फंड के मौर्निंग स्टार्क रेटिंग के जांच करने के लाइक भी है एक प्रमुक निवेश अनुसंदान फर्म मौर्निंग स्टार पुरुसकारों के लिए स्टार रेटिंग भी प्रदान करती है जो इस बात पर आधारित है कि उन्होंने अपना रेटर्न अरजित करने के लिए कितना जोखिम उठाया लेकिन पिछले प्रदर्शन की तरह ही ये रेटिंग समय में वापस दिखती है वे आपको बताते हैं कि कौन से फंड सबसे अच्छे थे और कौन से सबसे अच्छे नहीं होंगे फाइव स्टार फंड वास्तों में एक स्टार फंड को कमजोर करने की आदत है इसलिए पहले एक कम लागत वाला फंड खोजें जिसके मैनेजर प्रमुक शेर धारक हैं जो अलग होने की हिम्मत करते हैं जो अपने रिटर्न को परचारित नहीं करते हैं और अपने ब्राइट्स के लिए बहुत बड़ा होने से पहले उनमें बंद करने के इच्छा दिखाई देती है फिर उसके बाद ही उनके मोर्निंग स्टार रेटिंग से प्रामर्ष्ट करें अंत में पिछले प्रदर्शन को देखें यह याद रखते हुए कि यह बहुष्य के प्रतिफल का केवल एक बहुष्य वक्ता है इससे जैसा कि हमने पहले ही देखा है कल के विजेता अक्सर कल के हारने वाले बन जाते हैं लेकिन शोद करताओं ने पाया है कि एक चीज लगबग निश्चित है कल के हारने वाले कभी कल के विजेता नहीं बनते इसलिए पिछले खराब रेटर्न वाले फंड से बचें खासकर अगर उनके पास ओसथ से अधिक वार्षिक खर्च है क्लोज डेंड फंड की बंद दुनिया 1990 के दसक के दोरान लोगपरिये क्लोज टाउक फंडों ने धीरे धीरे कमजोर होना शुरू किया आज केवल 30 विविद गरेलू एक्विटी फंड है उन में से कई दो बहुत छोटे हैं जो उच खर्चों और अजीव रन्नितियों के साथ दिन में केवल कुछ सो शेरों का व्यापार करते हैं लिपर इंक के क्लोज एंड फंड एक्सपर्ट डोनाल्ड कैसिटी द्वारा किया गया शोट ग्राहम के पिछली टिपणियों को पूष्ट करता है चूट पर विविद क्लोज एंड स्टॉक फंड ट्रेडिंग ने केवल प्रीमियम पर उन ट्रेडिंग को बहतर बनाने की प्रवर्ति रखते हैं लेकिन संभावना है कि ओसत ओपन एंड म्यूचल फंड की तुलना में ये बहतर रिटरन देते हैं अपसोस की बात है हालांकि विविद क्लोज स्टॉक फंड हमेशा एक धूल भरे घटे बाजार में छूट पर उपलब्द नहीं है लेकिन मुनिशिपल बॉंड क्षेतर में विशेश रूप से मजबूत विकल्पों के साथ सेंक्टो क्लोज एंड बॉंड फंड है जब ये फंड छूट पर व्यापार करते हैं तो उनका लाब बढ़ जाता है और जब तक उनका वार्सिक खर्च उपर सूचिबत 300 होल्ड से नीचे हैं वे आकर्शक लगते रहते हैं एक स्चेंज ट्रेडेड इंडेक्स फंड्स की नई नसल की खोज के लाइग भी हो सकता है ये कम लागत वाली ETF कभी कभी एक मातर साधन परदान करती है जिसके द्वारा एक निवेशक संकेन बाजार में प्रवेश कर सकता है जैसे फेलजियम में स्थित कमपनिया या अर्दचालक उद्ध्योग में स्टार्ट अन्यसूसकां की ETF बहुत व्यापक बाजार जोकिम परदान करते हैं हालांकि वे आम तोर पर उन निवेशकों के लिए उप्योपत नहीं है जो नियमित रूप से पैसा जोड़ना चाहते हैं क्योंकि अधिकांस ब्रोकर अपने द्वारा किये गए हर नए निवेश पर एक अलग कमिशन चार्ज करेंगे एक बार आपके पास फंड होने के बाद आप यह कैसे बता सकते हैं कि इसे कब बेचना है मानक सला यह है कि किसी फंड को जांचा जाए यदि वह बाजार में एक दो या तीन सालों से एक लाइन से अंडर परफॉर्म कर रहा है लेकिन इस सला का कोई मतलब नहीं है 1970 से 1999 तक अपने जनम से शिकोईया फंड ने अपने 29 वरसों में से 12 वरसों तक S&P 500 इंडेक्स में बहुत ही कमजोर परदर्शन किया जो की 41 परतिसद से अधिक था अभी तक उस अवदी में सिकोईया ने 12,500 से अधिक हाइक पाई है जबकि शेर सुचकान 4900 परतिसद बढ़ा है अधिकांस फंडों का परदर्शन केवल इसलिए लड़ खड़ाता है क्योंकि उनके द्वारा पसंद किये जाने वाले शेरों का परकार स्थाई रूप से अनुकूल होता है यदि आपने किसी विशेश तरीके से निवेश करने के लिए एक प्रबंद्ध को काम पर रखा है तो उसने जो वादा किया था उसे पूरा करने के लिए उसे क्यों नहीं बगाया जायी जब बेशकर निवेश करने की एक शैली फैसन से बाहर हो जाती है तो आप ने केवल एक नुकसान को खत्म करते हैं बलकि खुद को सभी लेकिन एपरिहर ये पुनर प्राप्ती से बाहर कर लेते हैं एक अध्यन से पता चला है कि म्यूचुल फंड निवेशकों ने 1998 से 2001 के दोरान वार्शिक रूप में 4.7% अंकों के आधार पर अपने स्वेय के फंडों को कम पर खरीद कर उच पर बेश दिया जैसे नमबर एक रन्निते में एक तेज और एपरत्यासित परिवर्तन जैसे कि 1999 में प्रोदोग की सेवरों पर वेल्यू फंड लोडिंग या 2002 में ग्रोथ फंड खरीदने वाली टोन बनाना दूसरा खर्चों में व्रदी यह सुझाओ देते हुए कि मैनेजर अपनी खुद की जेब को अस्तर कर रहे थे तीसरा अत्यधिक व्यापार द्वारा उत्पन बड़े और लगातार कर बिल चोथा अचानक ए निश्चित रिटर्न जब एक पूरो रूडिवादी फंड एक बड़ा नुकसान उत्पन करता है जैसा कि निवेश सलाकार साल्स एलिस कहते हैं यदि आप शादी के लिए तयार नहीं है तो आपको शादी नहीं करनी चाहिए फंड का निवेश भी इस विचार से अलग नहीं है यदि आप आराम से कम से कम तीन वर्षों तक एक फंड को अपने पास रोक कर नहीं रख सकते तो आपको इसे सबसे पहले स्तान पर नहीं खरीदना चाहिए धैरिये फंड इन्वेश्टर का सबसे शक्तिशाली सहयोगी है धन्यवाद हिंदी ओडियोबुक डोट कॉम आपका दिन शुब हो दा इंटेलिजेंट इन्वेश्टर अध्याई 10 इन्वेश्टर और उसके सलाकार हिंदी ओडियोबुक डोट कॉम क्या आपको सहायता की आवशक्ता है 1990 के दसक के उत्रार्द में कई निवेश्टों ने अकेले चलने की राह को चुना उन्होंने अपने स्वें के अनुसंधान करके स्टोप को एक ओनलाइन ब्रोकर के माध्यम से चुनकर ट्रेडिंग शुरू की इन निवेश्टों ने वाल स्ट्रीट के अनुसंधान, सलाः और व्यापार के महेंगे बेसिक सिस्टम को दरकिनार कर दिया दुर्भाग्य से बहुत से लोगों ने अपने डू-िट यूर्सेल्फ निर्नय के कारण जो सोतंतरता पाई थी उसे बाज़ार की सबसे बड़ी मंदी के समय में ग्रेट डिप्रेशन ने अंत में महसूस करवा दिया कि वे इस डू इट यूर्सेल्फ निर्ने के कारण मूर्ख बन गई थे लेकिन यह जरूरी नहीं कि यह सच ही हो जो लोग एक पारंप्रिक स्टोक ब्रोकर को अपने निवेश का हर निर्ने सोंपते हैं वे भी तो पैसा खो देते हैं कई निवेशक एक अच्छे वितिय सलाकार द्वारा अनुभव के आधार पर दिये गए निर्ने और सेकंड ओपेनियन को काफी सहज ले लेते हैं जबकि कुछ निवेशकों को यह दिखाने के लिए कि किसी बाहरी व्यक्ति की आवशकता हो सकती है जो उन्हें बता सके कि अपने वितिय लक्षों को पूरा करने के लिए अपने निवेश पर कितनी दर अरजित करनी है या इसके लिए कितना आतिरिक दधन बचाने की करने के बजाए आपको किसी ऐसे व्यक्ति के निवेशों के जांच करनी चाहिए जो आम तोर पर अपने निवेश से बुरे समय में भी लाबर जित करता हो वही आपको उस समय परोच्साइट कर सकता है यह कारिया आपको उस समय मनोवग्यानिक तोर पर सक्षम बनाता है जब आपको लगातार निवेश की आवशकता होती है और जब अन्य निवेशकों के सफल होने से आपका दिल बैठने लगता है इस तरह ऐसा कोई कारण नहीं है कि आप अपने समय के पोर्टपोलियों का प्रबंदन नहीं कर सकते हैं और हाँ इसे प्रबंदित करने में पेशेव बड़ा नुकसान यदि आपके पोर्टपोलियों ने साल 2000 के शुरुवात से 2002 के अंत तक अपने मुल्य का 40% से अधिक हो दिया है तो आपने शेयर बाजार के मिराशा जनक परदर्शन से भी बत्तर परदर्शन किया इसमें यह शायदी माईने रखता है कि क्या आपने इसे आलसी लापरवा या सिर्फ आशुब होने के कारण गवा दिया इतने बड़े नुकसान के बाद आपका पोर्टपोलियो मदद के लिए रो रहा होगा दूसरा बजट की बुरी हालत अगर आप हर महीने पूरे साल अपने बजट की नियुनतम आवशक्ता को पूरा करने के लिए संगर्स करते रहते हैं और आपको पता ही नहीं कि आपका सब पैसा कहां जाता है और आपके लिए नियमित वैस समय पर बचट करना असंबव हो जाता है आप समय पर अपने बिलों का भूतान करने में ऐस सफल रहते हैं तब आपको समझ में आ जाना चाहिए कि आपका वजट आपके नियंतर्ण से बाहर हो गया है एसे समय में एक सफल सलाकार आपको एक व्यापक वितिय योजना तैयार करके आपकी अपने पैसे पर पकड़ बनाने में मदद कर सकता है जो इस बात की रूपरेखा तैयार करेगा कि आपको कितना खर्च करना चाहिए कितना उधार लेना चाहिए कितना बचाना चाहिए और कितना निवेश करना चाहिए 1990 के दशक के अंत में बहुत से निवेशकों ने सोचा कि उनके पास diversified portfolio है क्योंकि उनके पास 49 अलग-अलग internet stock या 7 अलग-अमेरिकी growth stock fund थे इसे इस तरह देखें कि यदि आपकी सभी holding एक साथ उपर और नीचे जाती है तब आपके पास investing harmony का अभाव है जो सही माइने में diversification लाता है इस परिस्तिती में आपकी केवल एक professional asset allocation plan ही मदद कर सकता है चोथा महतवपून परिवर्तन यदि आप एक self-employed है और आपको अपनी सेवानिवर्ती योजना लागू करने की आवशक्ता महसूस हो रही है या आपके वरद माता पिता के पास उनके खर्च का कोई भी करम नहीं है या आपके बच्चों का कालेज भी आपके लिए unaffordable है इस मामले में एक सलाकार ने केवल आपको मन की शान्ती परदान करता है बलकि आपको आपके जीवन की गुनवत्ता में वास्त्विक सुधार करने में भी मदद करेगा और इससे भी आगे एक qualified professional यह सुनिशित कर सकता है कि आप कर कानूनों और सेवानिवर्ती नियमों की जटिल जटिलता से कैसे लाभानवित हो सकते हैं बहरोसा करें फिर verify करें याद रखें कि वित्य जालसाज आपको उन पर बहरोसा करने और आपको उनकी जांच करने वाली बात करने से रोकते हैं इससे पहले कि आप अपने वित्य भविश्य को एक सलाकार के हवाले करें आपके लिए यह जानना अनिवारिया है कि आप किसी ऐसे व्यक्ति को खोजें जो ने केवल आपको सहज बनाता हो बलकि जिसके इमानदारी भी थेश से परे हो जैसा कि रोनाल्ड रीगन कहते थे विश्वास करो और फिर वेरिफाई करो उन लोगों के बारे में सोच कर शुरू करें जिनें आप सबसे अच्छे से जानते हैं और आप जिन पर सबसे अधिक भरोसा करते हैं फिर पूछें कि क्या वे आपको किसी ऐसे सलाकार के पास बहेज सकते हैं जिस पर उन्हें भरोसा है और जिसे वे महसूस करते हैं कि जो उनकी फीस का अच्छा मुल्य अदा करेगा आप जिस किसी पर विश्वास करने वाले हैं उसके बारे में किसी अपने अच्छे जानकार से विश्वास मत प्राप्ट करना एक अच्छी शुरुवात है एक बार आपके पास सलाकार और उसकी फर्म का नाम वे साथ ही साथ उसकी विश्वास जैसे कि क्या वे स्टोप प्लोकर है, फैनेंसियल प्लानर है, अकाउंटेंट है या इंशुरेंस एजेंट है जब यह बेसिक जानकारी आपके पास आ जाती है, तो आप उसके बारे में और ज्यादा जानने का काम शुरू कर सकते हैं जैसे गूगल जैसे इंटरनेट सर्च इंजन में, सलाकार और उसका नाम या उसकी फर्म का नाम सर्च करें यह सब यह देखने के लिए कि गूगल पर उसके बारे में क्या जानकरी उपलब्द है जैसे कि ठीक है, कोई शिकायत है, कोई मुक्दमा, अनुशासनात्मक कारिवाई या निलंबन जैसे शवदाती यदि सलाकार एक स्टोप ब्रोकर या बीमा एजेंट है तो संबंदित बीमा कंपनी से यह पूस्तास करें कि क्या एडवाईजर के खिलाब कोई अनुशासनात्मक कारिवाई या ग्रहाक शिकायत दर्ज की गई है यदि आप एक अकाउंटेंट पर विचार कर रहे हैं जो एक वितिय सलाकार के रूप में भी काम करता है तो आपके राज्य का लेखा नियामक आपको बताएगा कि उसका रिकोर्ड साफ है या नहीं वितिय योजना करो या उनकी फर्मों को जिस स्थान पर उनकी प्रैक्टिस हो वहां के राज्य के प्रतिभूती और विनियम आयोग या प्रतिभूती नियामकों के साथ रजिस्टर होना चाहिए इसके जानकारी अपने राज्य प्रतिभूती नियामक की वेबसाइट पर आप देख और डाउनलूड कर सकते हैं उनके डिस्कलोजर रिपोर्टिंग पेज पर विसेश ध्यान दें जहां पर सलाकार को नियामकों द्वारा किसी भी अनुसाशनात्मक कारवाई का खुलासा करना होता है अताय आपके अपने वितिय योजनाकार के सभी रिकोर्ड को भली बांती स्टडी करना एक अच्छा विचार है मैं तुमें जान रहा हूँ एक परमुक फाइनेंसिल प्लानिंग नियूज लेटर ने हाल ही में दरजनों सलाकारों से बात करके उनके रिकोर्ड के आधार पर यह बताया कि आपको अपना फाइनेंसिल प्लानिर चुनने के लिए उससे कैसे साक्षादकर करना चाहिए एक सलाकार का इंटर्यू करने में आपके निमन लक्षे होने चाहिए पहला निर्धारित करें कि वह ग्राहकों की मदद करने की परवा करता है या वसकेवल बेचने के लिए ही जाता है दूसरा यह सबस्ट करें कि क्या वह निवेश के मूल सी धंतों को समलता है जो कि इस पूस्तक में उल्लेखित है तीसरा आंकलन करें कि क्या वह आपकी मदद करने के लिए प्रयापत रूप से शिक्षित, प्रशिक्षित और अनुभवी है आगे कुछ प्रशन बताए गए हैं जो प्रमुख वितिय योजनाकारों ने किसी भी संभावित ग्राहक को पूछने की शिपारिस की है आप इस व्यवसाई में क्यों हैं? आपकी फरम का मिशन स्टेक्मेंट क्या है? अपने अलारम बंद करने के अलावा आप सुवए उटते ही क्या करते हैं? आपका निवेश दर्शन क्या है? क्या आप स्टार्ग या म्यूचल फंड का उप्योग करते हैं? क्या आप तकनिकी व प्रगति को कैसे ट्रैक और रिपोर्ट करेंगे क्या आप एक चेकलिस्ट देते हैं जिसका उप्योग में हमारे द्वारा विक्सित किसी भी वित्य योजना का आउपरेशन मानिटर करने के लिए कर सकते हैं आप निवेश कैसे चुनते हैं? क्या निवेश द्रिश्टी कोण आपको लगता है कि सबसे सफल है और क्या आप मुझे सबूत दिखा सकते हैं कि आपने अपने ग्राहकों के लिए उस तरह की सफलता हासिल की है? जब कोई निवेश पूरे वर्ष के लिए खराब परदर्शन करता है तो आप क्या करते हैं क्या आप निवेश के सिफारिश करते समय किसी तीसरे पक्ष के मुवावजे के किसी भी रूप को स्विकार करते हैं अगर करते हैं तो क्यों करते हैं और अगर नहीं करते तो क्यों नहीं करते और किन प्रस्तितियों में करते हैं आप क्या अनुम पर बात करते हैं एक ग्रहक के लिए आपकी आज तक सबसे बड़ी उपलब्दी क्या रही है आपके पसंदीदा ग्रहक की क्या विशेष्टाई होती है आपके पास एक ग्रहक के साथ आज तक का सबसे खराब अनुवव क्या रहा और आपने इसे कैसे हल किया क्या निर्धारि देख सकता हूं क्या आप खुद को आर्थिक रूप से सभल मानते हैं आप वित्य सभलता को कैसे परिवाशित करते हैं आपको क्या लगता है कि मेरे निवेश पर कितना ओसत वार्सिक रिटर्न संभाव है क्या आप मुझे अपने रिजुमें, अपने फॉर्म और कम से कम तीन रेफरेंस दे सकते हैं क्या कभी आपके खिलाब कोई ओपचारिक शिकायत दर्ज की गई है आखिरी ग्राहक जिसने आपको निकाल दिया उसने ऐसा क्यों किया अपने सबसे खतरनाक दुश्मन से मुकावला अंत में ध्यान दें कि महान वितिय सलाकार पेड़ों पर नहीं उते हैं अक्सर सर्वस्रेश्ट सलाकार के पास पहले से ही उतने ग्राहक होते हैं जितने वे संभाल सकते हैं और हाँ एक अच्छे निवेशक की तरह लगने पर ही वे आपका काम करने के लिए तयार होंगे इसलिए वे आपसे कुछ कठिन प्रशन भी पूछेंगे जो इस तरह के हो सकते हैं जैसे आपको ऐसा क्यों लगता है कि आपको वितिय सलाकार किया उशकता है आपके दिर्ग का लिन लक्षय क्या है अन्य सलाकारों से डील करने में आपकी सबसे बड़े निराशा क्या रही है क्या आपका कोई बजट है क्या आप अपने मतलब तक ही सीमित रहते हैं प्रतेक वर्ष आप अपने संपत्ति का कितना प्रतिशत खर्च करते हैं जब हम आप से एक वर्ष पीछे देखते हैं, तो आपको आपकी प्रगती से खुश होने के लिए मुझे क्या करने की आवशकता होगी? आप संगर्स या ऐसा हमती को कैसे संभालते हैं? साल दो हजार में शुरू हुए बेर बाजार के लिए भावनात्मक रूप से कैसे प्रत और आप में प्रियापत रूची नहीं दिखाता है, तब आपको सहस्ता से यह समझने में देर नहीं करनी चाहिए कि उसके लिए आप एक अच्छा फिट नहीं हैं। इन सबसे उपर आपको अपने सलाकार पर भरोसा करना चाहिए ताकि आप उसे अपने सबसे बड़े दु करते हैं। वितिय नियोजन विशलेशक रोबर्ड वेस कहते हैं अगर सलाकार आपके और आपके सबसे खराब आवेक की परवर्ती के बीच रक्षा की एक पंक्ती है तो उसके पास ऐसी परनालिया होनी चाहिए जो आप दोनों को नियंतिर्द करने में मदद करें। उन पर निवेश करेंगे। दूसरी निवेश करने के लिए आपके मौलिक दृष्टी कौन को दिशा देने वाली विनिवेश निती वक्तव्य है। तीसरी एसे एलोकेशन प्लान जो यह बताता है कि विभिन निवेश निणियों में आप कितना पैसा रखेंगे। ये सभी ऐसे ब दूलर भी निवेश नहीं करना चाहिए या इसका निर्ने नहीं लेना चाहिए जब तक आप संतूष्ट नहीं होते कि यही वह नीव है जिस पर आप अपना निर्मान करना चाहते हैं। धन्यवाद हिंदि-ओडियोबुक डोट कॉम आपका दिन शुब हो। दा इंटेलिजेंट इन्वेस्टर अध्याय ग्यारा इन्वेस्टर के लिए सुरक्षा विसलेशन सामान्य द्रिष्टी कॉन हिंदि-ओडियोबुक डोट कॉम प्रशन क्या आप कृप्या मुझे बताएंगे कि यहां से जाने के लिए मुझे कौन सा रास्ता चुनना चाह वे कौन से कारक हैं जो निर्धारित करते हैं कि आपको कोई भी स्टोक खरीवने के लिए कितना तयार होना चाहिए जबकि आप देख रहे हैं कि एक कंपनी दस गुना कमाई कर रही है जबकि उसी समय दूसरी 20 गुना कमाई के लाइक होती है और आप तरक संगत रूप से यह कैसे सुनिचित कर सकते हैं कि आप एक स्पष्ट वै उज्वल भविश्य के लिए अधिक बुगतान नहीं कर रहे हैं जो बाद में एक बुरा सपना भी साबित हो सकता है इन सब प्रशनों को देखते हुए ग्राहम को लगता है कि ये वो पांस तत्व हैं जो इस परिस्तिती में निर्णायक हैं ग्राहम ने उन्हें इस प्रकार संक्षेप में प्रस्तूत किया है नमबर ए कमपनी की सामन्य दिर्ग कालिन संभावनाई नमबर दो इसके प्रवंदन की गुनवत्ता नमबर तीन इसकी वित्य ताकत और पूंजी सरंचना नमबर चार इसका लाभांस रिकोर्ड नमबर पांस इसकी वर्तमान लाभांस दर आईए आज के बाजार के अनुसार इन कारकों को परखें दिर्क कालिन संभावनाई सबसे पहले बुद्धिमान निवेशक को उस कमपनी की कम से कम 5 साल की वार्षिक रिपोर्ट फारम 10 के कमपनी की वेब साइट या एडगार डेटाबेस से डाउनलोड करनी चाहिए यह रिपोर्ट आपको दो ओवर्राइडिंग प्रशनों के उत्तर देने में आपकी साहईता करती है जो यह है पहला यह कमपनी क्या विक्सित करती है दूसरा मुनाफ़ा कहां से आया है या आएगा अब इन प्रशनों को हल करने में आने वाली समश्याओं को देखें कमपनी एक सीरियल अधिक रहन करता है एक वर्स में दो या तीन से अधिक अधिक रहनों का ओसत पोटेंशिल ट्रवल का संकेत है अखिरकार अगर कमपनी खुद ही अपने स्मय के निवेश की तुलना में अन्य व्यवसायों के स्टाक को खरीदती है तो आपको कमपनी की कहीं और भी जांस करनी चाहिए और आपको कमपनी के एक अधिक रहन करता के रूप में कमपनी के ट्रेक रिकोर्ड की जांस करने चाहिए आपको कार्पोरेट अपच की बिमारी को देखने के लिए बाहर भी देखना चाहिए जैसे कुछ कमपनिया हैं जिन्होंने बड़े अधिक रहन कर लिये थे लेकिन अब उन्हें कार्पोरेट अपच हो रही है जिसके कारण अब अपने पुराने अधिक रहनों को वापस चोड़ने के लिए भी वस हैं जैसे लिूसेंट, मेटल, क्रेकर ओर्ट्स और टाइको इंटरनेशनल उन कमपनियों में से एक हैं जिने इस बिमारी से होने वाले नुकसान पर अधिक रहन से बचना पड़ा है अन्य पुरानी अधिक्ट है ये करज ले रही है या अन्य लोगों के पैसे के बोट लोड यानि प्रयापत राशी को बढ़ाने के लिए स्टोक बेच रही है वार्सिक रिपोर्ट में इस कैश फ्लो को ओपियम के इन फैट इन फ्यूजन को कैश फ्रॉम फाइनसिंग एक्टिविटी कहा जाता है आप एक बिमार कमपनी को विक्सित होते हुए देख सकते हैं बहले ही उनके अंडरलेंग बिजनस प्रयाप्त कैश पैदा नहीं कर रहे हों जैसा कि ग्लोबल क्रासिंग और वर्ल्ड काम ने बहुत पहले यह लोगों को नहीं दिखाया था कमपनी एक जोनी वन नोट है जो अपने अधिकांस राजसों के लिए एक ग्राहक पर निर्वर है अक्टूबर 1999 में फाइवर ओप्टिक्स निर्माता साइके मोर नेटवर्क इंग ने पहली बार जनता को स्टोक बेचे प्रोस्पेक्टस से पता चला कि एक ग्राहक विलियम कम्यूनिकेशन ने साइको मेर के टोटल रेविन्यू जो की 11 करोड डॉलर था उसमें पूरे 11 करोड डॉलर का निवेश किया था वियापारियों ने 15 आरब डॉलर के साइके मोर के शेरों के निष्टा से कीमर लगाई थी दुर्भग्य से विलियम्स दो साल बाद ही दिवालिया हो गए हालांकि साइके मोर ने अन्यक राकों को भी बाद में अपने स्टोग बेचे लेकिन साल 2000 और 2002 के बीच इसका स्टोग 97 पर 37 तक गिर गया जब भी आप किसी कमपनी के विकास और लाब के स्रोतों का अध्यन करते हैं तो सकारातमक्ता के साथ साथ नकारातमक्ता पर भी नज़र रखें ये कुछ अच्छे संकेतों में इस प्रकार हो सकते हैं जैसे कमपनी के पास व्यापक बड़ी खाई हो या फिर बड़ा प्रतिस्परदी लाब होना चाहिए वरना कमपनी एक उस महल की तरह जिसके चारों और कम चोड़ी खाई होने के कारण उसे आसानी से कबजे में लिया जा सकता है उसी तरह ही कुछ कमपनीों को उनकी उस चोटी खाई की वज़े से ही आसानी से उनके परतिद्वन्दियों द्वारा मार डाला जाता है जबकि वे अन्य लगबग अभेद होती हैं जिनकी यह खाई काफी चोड़ी होती है कुछ ऐसी ताक्ते होती है जो कमपनी की उस खाई को चोड़ा कर सकती है जैसे की एक मजबूत ब्रांट पहचान, मोनोपली या नजदी की मोनोपली, economies of scale, सस्ते में बड़ी मात्रा में माल या सेवाओं की आपूर्टी करने की ख्षमता एक unique intangible asset या एक resistance to substitution यानि परतिस्थापना के लिए परतिरोध आदी ही वे असली ताक्ते हैं जो कमपनी को एक अभेद किले के रूप में अज़े बनाती है कमपनी मेरा थन है, जोगिंग नहीं है आप आई विवरोनों पर वापस जाकर देख सकते हैं कि revenue और शुद आए पिछले 10 वर्सों में सुचारू रूप से और तेजी से बढ़े हैं या नहीं Financial Analyst Journal के एक हालिया लेख ने पुष्टी की कि अन्य अध्यनों से पता चला है कि सबसे तेजी से बढ़ने वाली कमपनियां ओवर हीट और फ्लेम आउट हो जाती है यदि कमपनी की कमाई टेक्स के बाद 10% की दिर कालिन दर्स से बढ़ रही है तो यह टिकाव हो सकती है लेकिन 15% growth hurdle यह है कि कई कमपनियों ने खुद के लिए निर्धारित ब्रह्म पाल रखे हैं इसके अलावा एक उचदर रिटर्न या एक दो साल में विकास का आचानक फट पढ़ना यह संकेत देता है कि आगे सब कुछ फीका पढ़ने की संभवना निश्चितर है ठीक उसी तरह जैसे एक अनुबवहीन मेरा थनर जो इस दोड़ को 100 मिटर दोड़ की तरह पूरी दोड़ दोड़ने की कोशिश करता है कमपनी बोती है और फिर काटती है एक कमपनी को नई व्यवसाय को विक्सित करने के लिए इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि इसके उतपाद कितने अच्छे है या इसका ब्रान कितना शक्तिशाली है इसे कुछ पैसे अपने अनुसंधान और विकास पर खर्च करने ही होते है हालांकि अनुसंधान और विकास खर्च आज विकास का सुरोत नहीं है लेकिन ये कल हो सकते हैं खास तोर पर अगर एक फर्म के पास नई विचारों और उकरणों के साथ अपने व्यवसायों को फिर से जीमत करने का एक सिद्ध रिकोर्ड होना चाहिए अनुसंधान और विकास का ओसत बजट उद्योगों और कम्पनियों में भिन भिन होता है जैसे साल 2002 में प्रोक्टर एंड गैंबल ने आर एंडी पर अपने शुद विक्री का लगबग 4% खर्च किया था जबकि 3M ने 6.5% और Johnson & Johnson ने 10.9% खर्च किया था लंबे समय में एक कम्पनी जो आर एंडी पर कुछ भी खर्च नहीं करती है वह उसके मुकाबले उतनी ही कमजोर है जितना जो उस पर खर्च करती है मैनेजमेंट की गुणवत्ता और आचरण एक कम्पनी के एक्जिकुटिव को यह बताना चाहिए कि वे इसके विकास के लिए क्या करेंगे और फिर उन्हें वो करना चाहिए जो उन्होंने करने के लिए कहा हो इसकी पुष्टी के लिए पिछली वार्षिक रिपोर्टों को पड़े हैं कि परबंदकों ने किस पूरवानुमान का अनुमान लगाया था और क्या उन्होंने उन्हें पूरा किया या उससे कम किया परबंदकों को अर्थव्यवस्ता, एनिश्चित्ता या कमजोर मांग जैसे सभी उदेश्यवाले एनिश्चित कारणों को दोसी ठहराने के बजाए अपनी विफलताओं को स्विकार करना चाहिए और उनकी जिम्मेदारी लेनी चाहिए अब यहे भी जांजें कि क्या अध्यक्स के सालाना पत्तर कासवार वाल स्ट्रीट पर नविंदम स्टाइल के साथ ले में है या स्थिर है या उतार चड़ाव वाला है ये प्रशन यहने धारित करने में भी आपकी साहिता कर सकते हैं कि क्या कमपनी चलाने वाले लोग कमपनी के मालिक के हित में कारिय करेंगे क्या वे नमबर एक की तलाश कर रहे हैं एक फर्म जो अपने CEO को एक वर्स में 100 मिलियन डॉलर का बुगतान करती है उसके पास इसके बहुत अच्छे कारण होते हैं अगर इसका कोई ठोस कारण नए हो तो इस तरह के एसपस्ट मोटे पैसे देने का मतलब है कि यह फर्म मैनेजरों के लिए मैनेजरों दौारा संसालित की जाती है यदि कोई कमपणी अपने स्टोक विकलब को अंदरूनी सुतरों के लिए रीप्राइस करती है तो इस से भी दूर रहें इस स्विच रूप में एक कमपनी करमचारियों और अधिकारियों के लिए मौजुदा स्टोक विकलब को रद कर सकती है और फिर उन्हें लाप्रद कीमतों पर नई लोगों के साथ बदल सकती है यदि उनके स्टोक मुल्य कभी सुन्य पर नहीं जाते हैं वे उनका संभावी तलाब हमेशा अनन्त हो तो ये विकल्प कॉर्पोरेट परिसंपत्यों के अच्छे संसालन को कैसे परोचाइट कर सकते हैं कोई भी स्टाफित कमपनी जो विकल्पों को रिप्रेजेंट करती है जैसा कि दरजनों उच्छ तकनिकी फर्मों के पास होता है जो कि आपको डाउन कर सकता है वे कोई भी निवेशक जो एक ऐसी कमपनी में स्टोक खरीगता है उसकी हालत आगे बहुत खराब हो सकती है स्टोक विकल्पों के बारे में अनिवारिय फुट नोट के लिए वार्षिक रिपोर्ट में देखकर आप देख सकते हैं कि यहां ओप्शन ओवर हैंक कि इतना बड़ा है उधारन के लिए AOL टाइम वार्णर ने अपने वार्षिक रिपोर्ट में कहा कि उसके पास 31 दिसम्बर 2002 तक की सामन्य स्टोक के 4.5 बिलियन शेर बकाया है लेकिन रिपोर्ट में एक फुट नोट से पता चलता है कि कमपनी ने 657 मिलियन शेर विकल्प जारी किये थे इसलिए AOL की भविशे की कमाई को 15 परतिशत अधिक शेरों में विवाजित करना होगा जब भी आप किसी कमपनी के भविशे के मुल्य का अनुमान लगाते हैं तो आपको स्टोक विकल्पों में से नए शेरों की संभावित बाड़ की जांच भी करनी चाहिए इसके लिए फार्म 4 www.sec.gov पर एडगार डेटावेस में उपलब्द है जो दिखाता है कि किसी फार्म के वरिष्ट अधिकारी और निदेशक शेर खरीदिया बेच रहे हैं या नहीं किसी एक अंदरूनी सुत्र को बेचने के लिए इसका एक वैद कारण हो सकता है जैसे वे विदिकर्ण, एक बड़ा घर, एक तलाग निप्टान लेकिन बार बार बड़ी विक्री एक लाल संकेत देती है एक प्रबंदक वैद रूप से आपका साथी नहीं हो सकता है यदि आप जब खरीदरी करते हैं और वैब विक्री करता है क्या वे प्रबंदक है या प्रमोटर हैं? कार्यकारी अधिकारियों को अपना अधिकांच समय अपनी कमपनी के निजी प्रबंदन में बिताना चाहिए नहीं कि इसे निवेश करने वाली जनता के लिए बढ़ावा देना चाहिए अकसर सभी CEO शिकायत करते हैं कि उनके स्टोप में कोई फर्क नहीं पड़ता है कि यह कितना उंचा जाता है तब वे ग्राहम के आग्रे को भूल जाते हैं कि प्रबंदगों को स्टॉक की कीमत को बहुत कम या बहुत अधिक होने से रोकने की कोशिश करनी चाहिए इस बीच सभी मुख्य वितिय अधिकारियों को अर्निंग्स काइट लाइन्स या कमपनी के तिमाही मुनाफे का अनुमान लगाना चाहिए जबकि कुछ फर्म, लगातार एस्थाई, तुच्च या काल्पनिक अवसरों का गभंड करते हुए प्रेस विगबती जारी करती रहती है कुछ कमपनियां जिन में कोकाकोला, जीलेट और युएसे इंटरेक्टिव शामिल हैं नेवाल स्टीट की अलप कालिन सोच के लिए बसना कहना शुरू कर दिया है ये कुछ बहदूर संगतन अपने वर्तमान बजग और दिर कालिन योजनाओं के बारे में अधिक विस्तार परदान कर रहे हैं जबकि ये अगले 90 दिनों के लिए अटकलें लगाने से इंकार करते हैं अंत में पूछें कि क्या कंपनी के ले खांकन व्यवाहर को उसके वितिय परिणामों को पारदर्शी बनाने के लिए डिजाइन किया गया है या ऐ पारदर्शी है यदि नोन रिकरिंग शुर्क रिकरिंग रहता है तो ऐसाधारन आइटम्स इतनी बार क्रैप करते हैं कि वे साधारन लगते हैं एबिटेडा यानी ब्याज, कर, मुल्याहराश और परिशोधन से पहले की कमाई जैसे समसामाईक आई शुद आई को प्रात्मिक्ता देते हैं या प्रो फर्म आई का वो प्योग वास्त्विक नुकसान को कम करने के लिए किया जाता है आप एक ऐसी फर्म को देख सकते हैं जिसने अभी तक यह नहीं सीखा है कि अपने शेर दार्कों के दिर्ग कालिन हीतों को पहले कैसे रखा जाए वित्य ताकत और पूंजी सरंजना एक अच्छे व्यावसाई की सबसे मूल संभावित परिवाशा यह है कि यह खपक की तुलना में अधिक नगदी उत्पन करता है अच्छे परबंदक उस नगदी को उत्पादक उप्योग में लाने के तरीके खोशते रहते हैं लंबे समय में इस परिवाशा को पूरा करने वाली कमपनिया मुल्य वरदी के लिए लगबग निश्चिनते हैं और इसमें इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि शेयर वाजार क्या करता है या कहां जाता है अब कमपनी की वार्षिक रिपोर्ट में नगदी प्रवा के विबरण को पढ़ने से शुरू करें देखें कि पिछले दस वर्सों में परिचालन से नगदी लगातार बढ़ी है या नहीं अब आप और आगे जा सकते हैं वार्षिक की माली की कमाई की अवधारना या शुद आए के साथ-साथ परिशोदन और मुल्यहरास माइनस नॉर्मल कैपिटल एक्सपेंडिचर को लोग पर ये बनाया है डेविस के पॉर्टफोलियो मैनेजर क्रिस्टोफर डेविस के रूप में चैनित सलाकारों का कहना है यदि आप इस व्यावसाई का 100% स्वामी तो रखते हैं तो वर्ष के अंत में आपकी जेव में कितना नगद होगा क्योंकि ये आमोर्टाइजेशन और डेप्रिशेशन जैसे अकाउंटिंग एंट्रीज को एड़जस्ट करता है कमपनी की नगद 6,80 को प्रवावित ने करें रिपोर्ट की गई आए की तुलना में मालिक की कमाई एक बहतर उपाई हो सकती है मालिक की कमाई की परिवाशा को ठीक करने के लिए आपको रिपोर्ट की गई शुद आए से इसे गटा देना चाहिए जो है स्टोक विकल्ब देने की कोई भी लागत जो मौझूदा शेर दारकों से आए को नए मालिकों के हाथों से दूर कर देती है और कोई भी अन्यूजिल, नोन रिकरिंग या एक्स्ट्रा ओर्डनरी शुल्ग या कमपनी के पेंशन फंड से कोई इंकम यदि पिछले दस वर्षों में परती शेर मालिक की आई कम से कम 6 परतिसत या 7 परतिसत की योसत से बढ़ी है तो कमपनी नगदी का एक स्थिर जनरेटर है और इसके विकास की संभावनाई अच्छी है इसके बाद कमपनी की पूंजी सरंचना को देखें कमपनी के पास कितना रिण उसके पसंदीदा स्टोक सहित देखने के लिए बैलेंस सीट को देखें समान्य तोर पर दिर्ग कालिन रिण उल्प उंजी का 50% से कम होना चाहिए वित्तिय वक्तव्यों के चर्णों में यह निर्धारित करें कि क्या दिर्ग कालिन रिण निश्चिदर या वैरियेबल है फिक्स चार्ज के लिए कमाई का अनुपाद दिखाने वाली प्रदर्शनी या विवरन के लिए वार्शिक रिपोर्ट में देखें Amazon.com की 2002 की वार्शिक रिपोर्ट में यह दर्साया गया है कि Amazon की आई अपनी ब्याज लागत को कवर करने के लिए 145 मिलियन डॉलर कम हो गई है भविशे में Amazon को या तो अपने संसालन से बहुत अधिक अरजित करना होगा या कम दरों पर पैसे उधार लेने का तरीका खोजना होगा अन्य था कमपनी अपने शेयर दार्कों के पास नहीं बलकि अपने बॉन्ड होल्डर्स के स्वामितों में हो सकती है जो Amazon के परी संपतियों पर दावा कर सकते हैं यदि उनके पास उनके द्वारा भुगतान किये गए ब्याज भुगतानों को हासिल करने का कोई अन्य तरीका नहीं है पहला कमपनी इस दवाओ में यह बताई कि आप लाभांश का बुगतान नहीं करते हैं तो आप बेहतर हैं यदि फर्म लगातार अच्छे बाजारों और खराब पर्तिस पर्दा में आगे निकल गई है तो परबंदकों को इसमें स्वस्टर रूप से उप्योग के लिए नगदी डालना चाहिए यदि हालांकि व्यापार लड़ खड़ा रहा है या स्टार्ट अपने पर्तिदवन्दियों को कम आँक रहा है तो परबंदक और निदेशक लाभांस का बुगतान करने से इनकार करके नगदी का दूरुपियोग कर रहे हैं दूसरा जो कमपनिया बार-बार अपने शेरों को विभाजित करती है और उन्हें प्रेस रिलीज में बताती रहती है वे अपने निवेशकों से डॉल्स की तरह व्यावार करती है योगी वेरा की तरह जो चाहते थे कि उनका पीजा चार सलाइस में कट जाए तब वे कहते ह मुझे नहीं लगता कि मैं आठ खा सकता हूँ शेर पसंद करने वाले शेर दारकों को यह बात याद आती है जब 50 डोलर पर एक शेर के 2 शेर 100 डोलर पर से अधिक शेर के लाइक नहीं है प्रबंधक जो विवाजन को बढ़ावा देने के लिए निवेश करने वाली जनता की सबसे बुरी परवर्ती का समर्थन करते हैं लेकिन बुद्धिमान निवेशक इस तरह के जोड़ तोड़ करने वालों पर कभी भी पैसा लगाने से पहले दो बार सोचेंगे तीसरा कमपनियों को अपने शेरों को तब खरीदना चाहिए जब वे सस्ते हों या जब वे रिकोर्ड उंचाई पर या उसके निकट हों दुरभाग्य से हाल ही में जो स्टोग अती रंजीत हों तब कमपनियों के लिए अपने स्टोग को उस समय पूनर खरीद करने के लिए बहुत आम बात हो गई है किसी कमपनी के लिए यह गलत नहीं है कि उस पेंतरे बाजी का असली उदेश है सिर्थ अधिकारियों को शेर धारक मुल्य बढ़ाने के नाम पर अपने स्टोग विकल्ब बेच कर मल्टी मिलियन डॉलर का बुगतान करने में सक्षम बनाना है वास्तविक सबूतों की परियापन मातरा वास्तों में यह बताती है कि प्रबंदग जो शेर धारकों के मुल्य को बढ़ाने के बारे में बात करते हैं शायदी कभी ऐसा करते हैं वे शायदी असल में कभी ऐसा करते हैं निवेस में जैसा की सामन्ने रूप से जीवन में होता है अंतिम जीत आम तोर पर काम करने वालों को मिलती है बात करने वालों को नहीं धन्यवाद hindi-audiobook.com आपका दिन शुब हूँ दा इंटेलिजेंट इनिवेस्टर अध्याए बारा प्रकी शेर आये के बारे में विचार करने के लिए चीजें hindi-audiobook.com दोस्तों में पैन से इतनी गहरी दरार पड़ सकती है जितनी की एक बंदूक से संभाव नहीं है डोक्टर डीडले अंकों का खेल पिछले कुछ वर्सों में कंपनियों और उनके अकाउंटेंटों ने स्टोक विकलपों के माध्यम से भारी मात्रा में मुवावजे के लिए किस अहद तक विश्वास को धका दिया है यहां तक कि ग्रहम को भी इस बातने चोंका दिया होगा सिर्श अधिकारियों ने सोचा कि वे केवल कुछ वर्षों के लिए अपनी कंपनी की कमाई में वरदी करके धनवान बन सकते हैं इसी तरह से सेंकडों कमपनियों ने विश्वास की भावना का उलंगन किया है उन्होंने केवल पत्रों द्वारा ही नहीं बलकि अकाउंटिंग प्रिंशिपल के साथ भी छेट चाड़ करके अपनी वित्य रिपोर्स तक बदल रहे हैं और अपनी इस काली कमाई पर परदा डालने के लिए एसपस्ट आचरन वे उपरी दिखावे को बगल कर अपने रिजल्ट्स को बढ़ा चड़ा कर दिखाते रहे हैं जिसने कमाई के साथ-साथ परिनामों की बद सूर्ती भी उत्पन होई है आईए इन में से कुछ ऐस्व भाविक परदाओं को देखें शायद कमाई करने की सनक को शांत करने के लिए आज तक की सबसे बड़ी और व्यापक गड़बडी अकाउंट में हेर फेर करके जिसे प्रो फार्मा कहा जाता है की गई थी वाल स्टीट में एक पूरानी काहवत परजलिते है की हर बुरा विचार एक अच्छे विचार के रूप में शुरू होता है और प्रो फार्मा कमाई इससे अलग नहीं है मूल बिंदू इस प्रवर्ती से शोटर्म डेवियेशन के लिए या माना जाता है कि नोन रिकरिंग घंटाओं को समायोजन करके कमाई के लोंग टरम ग्रोथ किये ट्रूर तस्वीर परदान करना था उधारन के लिए यदि कोई अन्य फार्म जिसे उसने अभी अधिगरेट किया था उसे वह पूरे बारा महिनों के लिए अपना हिस्सा बताकर एक प्रो फार्म प्रेस विग्यप्ति जारी कर सकती है और उसके माद्यम से यह दिखा सकती है कि उसने पिछले वर्स में क्या आरजित किया होगा ज़रा प्रो फार्मा के इन उधारनों को देखें 30 सितंबर 1999 को समापत तीमाही में इन्फो स्पेस इंक ने अपनी प्रो फार्मा आई अरजित की लेकिन उसने पसंदीदा स्टोक लाभांस में 169.9 मिलियन डॉलर का भुगतान नहीं किया था 31 सक्टूर 2001 को समापत तीमाही में B.E.A. सिस्टम इंक ने अपनी प्रो फार्मा आई अरजित की लेकिन जैसे कि उसने अपने करमचारियों दोवारा प्रयोग किये गए स्टॉक विकल्पों पर पेरोल करों में 193 मिलियन डॉलर का भुगतान नहीं किया था 31 मार्च 2001 को समापत तीमाही में JDS Unipase Corporation ने अपनी प्रो फार्मा आई को इस तरह पेश किया कि पैरोल करों में 4 मिलियन डॉलर का भुगतान नहीं किया और घटिया शेरों में 7 मिलियन डॉलर का निवेश नहीं किया और इससे संबन्धित 2.5 विलियन डॉलर का और सद्भावना के लिए उस पर चार्ज नहीं लगाया गया हो। इन सभी को उसने अपनी रिपोर्ट में नहीं दिखाया। प्रो फार्मा आए कमपनियों को यह दिखाने में सक्षम बनाती है कि उन्होंने कितना अच्छा काम किया होगा। यदि उन्होंने यह नहीं दिखाया हो जितना कि उन्होंने पूरा काम किया हो एक बुद्धिमान निवेशक के रूप में केवल एक चीज जो आपको प्रो फार्मा आए के साथ करनी चाहिए वह है उन्हें अन्देखा करना। साल 2000 में दूर संचार की दिखज कंपनी क्वेस्ट कम्यूनिकेशन इंटरनेशनल इंक मजबूत दिख रही थी जबकि इसके शेयर 5% से भी कम हो गए क्योंकि उस वर्ष शेयर वाजार में 9% से अधिकी गिरावट आई थी। लेकिन क्वेस्ट की वित्य रिपोर्टों में एक अजीब सा रहस्योद घाटन हुआ। 1999 के उतरार्ध में क्वेस्ट ने अपनी टेलीफोन निर्देश काउं से राजसों को दिखाने का फैसला किया। जैसे ही फोन की किताबें परकाशित हुई भले ही किसी ने कभी भी येलोपेज का विग्यापन निकाला हो या ने निकाला हो। कई वेवसाई मालिक किस्तों में उन विग्यापनों के लिए भुकतान कर रहे थे। यह मंतर था कि उस समय 1999 में लगने वाले लेखा सिधानवे परिवर्तन करों के बाद 240 मिलियन डॉलर की शुद आये को हाइक करता था जो कि उस वर्स अच्चित किये गई सभी पैसों का पांचवा हिस्सा था। एक जलमग नहीं मकुंड का मुकुट बनाने वाली बर्प का एक छोटे हिस्से की तरह एग्रेसिव रेविन्यू रिकोगनेशन अक्सर खत्रों का संकेत है। जैसे की वे खर्च के बजाए पुझिकत संपत्ती थी वे अन्य अनुचित व्यवहार था जैसे परी संपत्यों का आदान परदान मानोवे एकमुष्ट विक्री कर रहे हों। 2000 और 2001 के लिए क्विस्ट का राजसव 2.2 बिलियन डॉलर से अधिक हो गया था जिसमें पहले लेखा सिदांत में परिवर्तन से प्राप्त 80 मिलियन डॉलर शामिल थे जो अब उलट गया था। Capital Offenses साल 1990 के दशक के अंत में Global Crossing Limited की ऐसे मित महतव पांखशाएं थी। दुनिया को तारों से जोडने के बाद Global Crossing अन्यसंसार कमपनियों को अपने नेटवर्क के केवलों पर अपने डाटा को ले जाने का अधिकार बेचेगी। अकेले 1998 में Global Crossing ने अपने Optical Web के निर्मान के लिए 600 मिलियन डॉलर से अधिक खर्च किये। उस वर्स निर्मान बजट का लगबग एक तियाई राजसों के रूप में खर्च की गई क्षमता की लागत नामक खर्च के रूप में लिया गया था। अगर उस 178 बिलियन डॉलर के खर्च को नहीं दिखाया जाता जैसा कि Global Crossing ने 96 मिलियन डॉलर के शुद नुकसान की रिपोर्ट की थी तो इसके बिना लगबग 82 मिलियन डॉलर का लाब दिखाना पड़ता। अगले वर्स 1999 की वार्षिक रिपोर्ट में एक दोश्पूर्ण फुटनोट लिखा गया कि Global Crossing ने सेवा अनुमंद की शुरुवात की है। कमपनी अब अपने निर्मान पर खर्च होने वाले राजसों के लिए खर्च के रूप में अधिकांस निर्मान लागतों का शुल्क नहीं लेगी। इसके बजाए उन निर्मान लागतों का एक बड़ा हिस्सा अब एक ओपरेटिंग व्या के रूप में नहीं बलकि एक पुंजिगत व्या के रूप में माना जाएगा जिससे कमपनी की कुल संपत्ति में व्रदी होगी लेकिन इससे वास्तों में उसके शुदाई में कमी होग प्रूफ जादू की तरह एक लहर में ही ग्लोबल क्रासिंग की संपत्ति और उपकर्ण संपत्ति पांसो पिचेतर मिलियन डॉलर बढ़ गई जबकि इसकी बिकरी की लागत में केवल तीन सो पचास मिलियन डॉलर की व्रदी होई थी फिर बले ही कमपनी एक शेराबी नाव परसाई विक्सित करने के लिए करते हैं लेकिन निंदनिय लेखा नियम परबंदकों को कैपिटल एसेट्स में सामन्य ओपरेटिंग खर्च को परिवर्तित करके रिपोर्ट किये गई लाब को बढ़ाने के अनुमती देते हैं जैसा कि गलोबल क्रासिंग मामले से पता चल बुद्धिमान निवेशक को यह समझ कर सुनिश्चित करना चाहिए कि क्या और क्यों एक कमपनी कैपिटलाइज करती है एक इन्वेंट्री की कहानी सेमी कंडेक्टर चिप्स के कई निर्माताओं की तरह माइक्रोन टेकनोलोजी इंक को साल 2000 के बाद विक्री में गिरावट का सामना करना पड़ा वास्तों में माइक्रोन को इस मांग में डूबकी से इतनी मुश्किल से मारा गया कि उसे अपने आविशकारों के मुल्य को लिखना शुरू करना पड़ा क्योंकि ग्रहकों ने सपष्टरूप से कहा था उन्हें उसके उतवाद उन कीमतों पर नहीं जो माइक्रोन बता रहे थे मई 2001 को समापती माही में माइक्रोन ने अपने आविशकारों के रिकार्ड किये गए मुल्य को 261 मिलियन डॉलर से कटा दिया अधिकांस निवेशकों ने इसकी व्याख्या आपरेशन की सामन्य या आवर्ती लागत के रूप में नहीं बलकि एक एसा मन्य गटना के रूप में की लेकिन उसके बाद क्या हुआ देखिए माइक्रोन ने अगले 6 फिसकल क्वार्टर्स में से परतेख में आगे इनवेंट्री की बुकिंग की क्या माइक्रोन के इनवेंट्री का आव मूलियन एक अपूर्णी गटना थी या यहे एक पुरा को होना चाहिए जैसे की एनरजाइजर बनी बस चलते रहें पेंशन के आयाम साल 2001 में SBS Communication Inc. जो की सिंगुलर वायरलेस पैक टेल और साथर न्यू इंगलेंड टेलीफोन के हितों का मालिक है ने शुद आये में 7.2 बिलियन डॉलर की कमाई की जो की एक साल में खराब टेलीफोन उद्योग के लिए एक खराब परदर्शन था लेकिन वहे लाब केवल SBC के विवसाई से नहीं आया पूरी तरह से 1.4 बिलियन डॉलर का लाब कमपनी की कुल आये का 13% MBC की पेंशन योजना से आया था चुकि MBC के पास पेंशन योजना में अधिक पैसा था और क्योंकि यह अनुमान था कि अपने करमचारियों के भविश्य को लाबों का बुपतान करना आउशक था जो कमपनी को वर्तमान आये के अंतर का इलाज करने के लिए मिला उस अधिसेस के लिए एक सरल कारण 2001 में SBC ने पेंशन योजना के निवेशों पर 8.5% से 9.5% तक की कमाई की उमीद दर बढ़ा दी थी SBC ने नई उमीदों को यह कहते हुए समझाया कि 2001 को समाप्त हुए परतेक 3 वर्सों में निवेश पर हमारा वास्तविक वार्सिक रिटर्न 10% से अधिक था दूसरे शब्दों में हमारे पिछले रिटर्न उच रहे हैं इसलिए मान लें कि हमारा भविशे का रिटर्न भी उच होगा लेकिन यह ने केवल तरक के सबसे अलको विक्षित परिक्षणों को पर भावित करता है जैसे ही यह किया गया ब्यास दरें तुरंत ही गिरने लगी जो पेंशन पोर्टफोलियों के बोंड हिस्से पर भविशे के रिटर्न को निराश कर रही थी उसी वर्ष वास्तों में वारेन बफेट के बर्कषायर हैथवे ने अपनी पेंशन परी समपतियों पर वापसी की अपेक्षित दर 8.3% से घटा कर 7.5% कर दी थी क्या SBC यह मानने में यथार्तवादी था कि उसके पेंशन फंड मैनेजर दुनिया के सबसे बड़े निवेशक को पचार सकते हैं शायद नहीं 2001 में बर्कषायर हैथवे के पेंशन फंड में 9.8% की प्रदी हुई लेकिन SBC का पेंशन फंड 6.9% पर ही रहे गया यहां बुद्धिमान निवेशक के लिए कुछ त्वरित विचार दिये गए हैं क्या शुद्ध पेंशन लाब कंपनी की शुद्ध आयका 5% से अधिक है क्या योजनागत परी संपतियों पर दिर्क का लिंदर उचित है गुफान निवेशक कुछ पॉइंट्स आपको एक शेयर खरीदने से बचने में मदद करेंगे जो एक अकाउंटिंग बम हो सकता है लास्ट पेज से पढ़ना शुरू करें जब आप किसी कंपनी की वित्य रिपोर्टों पर शोध करते हैं तो अंतिम प्रस्ट से पढ़ना शुरू करें और धीरे धीरे सामने की ओड अपना काम करें जो भी आप ढूमना चाहते हैं वहां कुछ भी नहीं है उसे दफन कर दिया जाता है जो ठीक भी है कि आपको यह पहले क्यों दिखना चाहिए नोट्स पढ़ें वार्शिक रिपोर्ट में वित्य विरुनों के चरणों को पढ़े बिना कभी कोई स्ठाक ने खरी गएं आम तोर पर महतोपूर्ण लेखांकन नितियों का सारांस एक प्रमुख नोट बताता है कि कमपनी राजसों को कैसे पहचानती है आविशकार को रिकार्ड करती है किस्त या अनुबंद की विक्री का इलाज करती है अपनी विपनन लागतों को खर्च करती है और अपने व्यवसाई के अन्या परमुख पहलवों के लिए जिम्मेदार है अन्या चरणों में रिन, स्टोक विकल्प, ग्रहकों को रिन, नुकसान के खिलाब बंधार और अन्या जोखिम कारक के वारे में खुला से जानने के लिए इसे देखो जो कमाई का एक बड़ा हिस्सा कमा सकता है जिन चीजों को आपके एंटिना को सुगम बनाना चाहिए उनमें पूंजिकरत और स्थागित जैसे तक्निकी शवद है पूनर गठन और सादे अंग्रेजी शवदों से संकेत मिलता है कि कमपनी ने अपनी लेखांकन परताओं को बदल दिया है जैसे शुरू, परिवर्तन और हालांकी उन शवदों में से कोई ऐसा मतलब नहीं है कि आपको स्टोक नहीं करीदना चाहिए लेकिन इसका मतलब है कि आपको आगे जांच करने की जरूरत है कम से कम एक फर्म के फितिय वक्तव्यों में उन लोगों के साथ फूट नोट्स की तुलना करना सुनिश्चित करें जो एक करीबी प्रतियोगी है और यह देखने के लिए भी कि आपके कमपनी के अकाउंटेंग कितने अक्रामक है और पढ़ो यदि आप एक उद्दमी निवेशक हैं जो अपने पोर्ट्फोलियों में बहुत समय और उर्जा लगाने के लिए तयार है तो आप वितिय रिपोर्टिंग के बारे में अधिक जानने के लिए इसे अपने आप पर निर्भर करें समय और विशिष्ट उधारनों से भरी तीन ठोस पुस्ट के हैं जिने आपको पढ़ना चाहिए मार्टिन फ्रिड्सन और फर्नांडो अल्वारेज की वितिय विवरन विशलेशन चार्ल्स मुल फोर्ड और यूजीन कामिस्की की वितिय संख्या खेल और हारवर्ड सीलिट की वितिया एननिमस है धन्यवाद हिंदी ओडियोबुक डोट कॉम आपका दिन शुब हो दा इंटिलिजेंट इन्वेस्टर अध्याए 13 चार सुचिबद कंपनियों की तुलना हिंदी ओडियोबुक डोट कॉम इविजनेस एक निवेशक के रूप में जैसे कि ग्राहम ने किया उन्होंने चार शेरों को चुनकर उनकी 31 दिसंबर 1999 को रिपोर्ट की गई संख्याओं का उप्योग करके उनकी विरोधा वाशी रूप से तुलना की यहे एक ऐसा समय होता है जो हमेशेर बाजार में दर्जमुल्यांकन के सबसे कठोर चर्ण द्रशों को देखने में सक्षम बनाता है Immersion Electric Inc जिसका शेर टिकेट नाम EMR है इसे 1890 में स्थाफित किया गया था यहे ग्राहम की मूल चोकडी का एकमात्र जीवित सदश्य है यहे बिजली उपकर्ण एर कंडिशनिंग और बिजली की मोटरों सही उत्पादों की एक विस्तर्थ स्रंकला बनाता है EMC Corporation जिसका टिकेट परती EMC है यहे 1989 से पहले स्थाफित की गई थी यहे कंपनियों को कंप्यूटर नेटवर्क पर इलेक्ट्रोनिक जानकारी के बंधारन को इस्थापित शीपर्ष को दुनिया भर में सामानों की आवाजाही को व्यवस्तित करने और उन्हें ट्रक करने में मदद करता है Exodus Communication Inc. जिसका टिकर परती EXDS है अन्या इंटरनेट सेवाओं के साथ-साथ कॉर्पोरेट ग्रहकों के लिए वेब साइटों को होश्ट और मैनेज करता है इसने मार्च 1998 में पहली बार अपने शेर जनता को बेचे थे इलेक्ट्रिक, इलेक्ट्रिफिकेशन नहीं करती है ग्राहम के चार शेरों में से सबसे महंगा इमर्शन इलेक्ट्रिक जो हमारे अपटेट ग्रूप में सबसे सस्ता था हमारी पूरानी अर्थव्यवस्ता के उध्योगों में अपने आधार के साथ इमर्शन 1990 के दसक के अंत में एक बोरिंग शेर लग रहा था साल 1998 और 1999 में इमर्शन के शेर ने S&P 500 इंडेक्स को कम्यूलेटिव 49.7% अंकों से पीछे छोड़ दिया था जो एक गलत अंडर परफोर्मेंस था लेकिन वह है तो इमर्शन स्टोक था इमर्शन कंपनी के बारे में क्या 1999 में इमर्शन ने 14.4 बिलियन डोलर की वस्त्मों और सेवाओं की विक्री की जो कि उस वर्ष से लगबग एक मिलियन डोलर ज़्यादा थी जिसने इमर्शन को 1998 की तुलना में 6.9% अधिक 1.3 बिलियन डोलर की शुद आये अरजित हुई पिछले पांस वर्षों में प्रतिश शेयर आये 8.3% की मजबूत ओसत दर से बढ़ी थी इमर्शन का लाभांस दुगने से 1.3% अधिक था बुक मुल्य 6.69 डोलर से 14.27 डोलर प्रतिश शेयर हो गया था वैल्यू लाइन के अनुसार 1990 के दसक के दोरा इमर्शन का शुद लाब मार्जन और एक व्यावसाय की रूप में इसकी दक्षता के प्रमुक उपायों पर क्रमशे 9% और 18% के आसपास उचस्तर पर रहा इमर्शन ने लगातार 42 वरसों तक अपनी कमाई में वरदी की थी और 43 सीदे वरसों में अपने लाभांश को बढ़ाया था यहे अमेरिकी व्यापार में स्थिर विकास का सबसे लंबा समय था अंत के साल में इमर्शन के शेर की कीमत कमपनी के प्रती शेर शुद आये की 17.7 गुना थी अपने विजली उपकरणों की तरह इमर्शन कभी भी आकरशक नहीं था लेकिन यहे विश्वस्निय था और इसने कभी भी ओवर हिटिंग का कोई संकेत नहीं दिया था क्या एमसी पीडी क्यू से आगे था एमसी कॉर्परेशन 1990 के दसक के सबसे अच्छे प्रदर्शन वाले शेरों में से एक था इसकी स्पीड जादूई थी यदि आपने 1990 के शुरुवात में इमसी के शेरों में 10,000 डोलर का निवेश किया था तो आपकी कुणजी 1999 में केवल 9 सालों में 8.1 मिलियन डोलर से अधिक हो गई थी इमसी के शेरों ने अकेले 1999 में 117.1 प्रतिशत रिटर्न दी थी 1992 से 1999 आठ वर्सों में इमर्शन के शेरों की तूलना में अधिक वरदी होई इमसी ने कभी लाभाश का बुगतान नहीं किया था इसके बजाए अपनी कमपनी की निरंतर वरदी के लिए धन परदान करके अपनी सारी कमाई को बनाए रखा इसी साल 31 दिसंबर को चोपन पॉइंट 625 डॉलर की कीमा पर इमसी के शेर 103 गुना ज़्यादा करोबार कर रहे थे यह इमर्शन के स्टोक के मुल्यांकन स्तर का लगबग 6 गुना कमाई पूरे वर्स के लिए रिपोर्ट करेगी इमसी का व्यापार साल 1999 में इमसी का राजसव 27 परतिसद भढ़कर 6.7 बिलियन डॉलर हो गया था इसके शेर की प्रती वर्स आई 61 सेंट से 96 सेंट तक बढ़ गई जो 51 परतिसद की वर्दी थी साल 1999 में समाप्त होने वाले 5 वर्सों में इमसी की आई 28.8 परतिसद की वार्षिक दर से बढ़ी थी और हर किसी ने इकोमर्स के जवार की लहर को चालू रहने की उमीद के साथ भविशय भी उजवल लग रहा था 1999 के दोरान इमसी के मुख्य कारेकरी अधिकारी ने बार बार भविशय वानी की की राजसव 2001 में 10 बिलियन डोलर से 1998 में 5.4 बिलियन डोलर तक पहुँच जाएगा जिसमें 23 परतिसद की ओसत वार्षिक व्रदी की आवशक्ता होगी लेकिन वाल स्टीट के विसलेसकों और अधिकांश निवेशकों को यकीन था कि एमसी ऐसा कर सकती है आखिरकार पिछले पांस वर्षों में एमसी ने अपने राजसव को दोगुने से अधिक और अपने शुद आये को तीन गुना से बहतर कर लिया था लेकिन 1995 से 1999 तक वैल्यू लाइन के अनुसार एमसी का शुद लाब मार्जन 19 परतिसद से घटकर 17.4 परतिसद हो गया जबकि पूंजी पर इसका रेटर 26.8 परतिसद से घटकर 21 परतिसद हो गया हलांकि यह अभी भी अत्यादिक लाबदाइक था जबकि एमसी पहले से ही विफल रहा था और अक्तुबर 1999 में एमसी ने डेटा जनरल कॉर्पोरेशन का अधिक रहन किया जिसने उस वर्ष एमसी के राजसव में लगबग 1.1 बिलियन डोलर और जोड़े अब डेटा जनरल से लाए गई अतिरिक्त राजसव को गटा कर हम देख सकते हैं कि 1998 में एमसी के मौझूदा व्यावसायों की मात्रा 5.4 बिलियन डोलर से बढ़ कर 1999 में केवल 5.6 बिलियन डोलर हो गई जो केवल 3.6 परतिसक की फ्रती थी दूसरे शब्दों में एमसी की वास्तवी क्विकासदर लगबग सुनने थी यहां तक की एक साल में जब Y2 के कंप्यूटर बग के डर ने कई कंपनियों को नई तकनीक पर रिकोर्ड राशी खर्च करने के लिए प्रेरित किया था फ्रेट पर एक सिंपल ट्वेस्ट एमसी के विपरित एक्सपेंडिटर्स इंटरनेशनल अभी तक मोल भाव करना नहीं सीख पाया था हलांकि 1990 के दसक में कंपनी के शेयरों में 30% सालाना की व्रदी हुई थी लेकिन उस समय इसका बहुत बड़ा लाब बहुत अंत में आया था क्योंकि 1999 में यह शेयर 109.1% की रिटर्न दे रहा था एक साल पहले एकस्पेंडिटर्स के शेयर केवल 9.5% बढ़े थे जिसने S&P 500 इंडेक्स को 19% से अधिक अंकों से पीछे कर दिया था व्यापार के बारे में एकस्पेंडिटर वास्तों में तेजी से बढ़ रहे थे 1995 के बाद से इसका राजसव ओसत वार्षिक दर 19.8% तक बढ़ गया था 1999 के अंत में 1.4 बिलियन डोलर से अधिक की यावदी में लगभग तीन गुना और इसकी परतिशेर आये में 25.8% सालाना की व्रदी होई थी जबकि लाभास 27% वार्षिक फिलिप में बढ़ गया था एक्सपेंडिटर्स का कोई दिर कलिंग दिन भी नहीं था और इसकी कारिया शील पूंजी 1995 के बाद से लगबग दुगनी हो गई थी वैल्यू लाइन के अनुसार एक्सपेंडिटर्स का बुक मुल्य जिसका आधार सीटल में है और एशिया में इसके कई संचालन है जो वाल स्टीट पर सभी अग्याद थे इसके केवल 32% शेयर संस्तागत निवेशकों के स्वामितों में थे वास्तों में एक्सपेंडिटर के पास केवल 85% शेयर धारक थे जो 1999 में दो गुना होने के बाद इसके शेयर की कीमत 49 गुना बढ़ गई थी शुद आये वाले एक्सपोर्टर्स साल भर तक कमाते थे लेकिन E.M.C. के मुल्याकन से नीचे The Promised Land 1999 के यांत तक Exodus Communication ने अपने शेयर धारकों को सीधे दूद और शेयर की भूमी पर ले जाने के लिए कहा था इसका स्टाग 1999 में 105.8 परतिसद बढ़ गया इसे इस तरह समझे कि अगर आपने इसमें चालू वर्स में एक जनवरी को 10,000 डोलर का निवेश किया था तो 31 दिसंबर को इसका मुल्य एक लाख दस अजार डोलर से अधिक हो गया था वाल स्ट्रीट के परमुक इंटरनेट स्टॉक विसलेशक मेरी लिंज के बेहद प्रभावशाली हेंडरी बलोटेड साहित भविश्यवानी कर रहे थे कि आने वाले वर्ष में यह स्टॉक 25 पर 30 से 125 पर 30 से तक बढ़ जाएगा और सबसे अच्छी बात यह है कि 110 के लाब पर कबजा करने वाले ओनलाइन व्यापारियों की नजर में यह तथ्य था कि स्टॉक ने 1999 के दोरान इसने शेरों को तीन भार स्प्लिट किया था स्टॉक को स्प्लिट करने में एक कमपनी दूगनी हो जाती है इस स्प्लिट में एक शेर के दो शेर किये जाते है जहां इसके शेरों की संख्या दूगनी और कीमत आदी हो जाती है इसलिए एक शेर धार्क के पास उसके शेरों की संख्या उसी कीमत में दूगनी हो जाती है इसके बारे में क्या शांदार है? क्या स्प्लिट शांदार है? कल्पना कीजिए कि आपने मुझे एक पैसा दिया और मैंने फिर आपको दो निकल वापस दिये और पूछा क्या आप अब अमीर नहीं लग रहे हैं? आप शायद यह निश्कर्स निकालेंगे कि मैं एक मुर्ख था या कि आपने मेरे साथ वियापार करके गल्ती की? और फिर डोट कॉम स्टोक पर 1999 के उनमाद में ओनलाइन वियापारियों ने ठीक उसी तरह काम किया जैसे दो निकल्स एक से अधिक के मुल्यके होते हों वास्तों में बस यह एक खबर है जनवरी में 110 के 100 शेर खरीदने वाले किसी ने उन्हें एपरेल में स्टोक के विभाजन के समय 200 में बदल दिया फिर वे 200 अगस्त में 400 में बदल दिये गई तब के 400 दिसंबर में 800 हो गए इन लोगों को यह महसूस करने के लिए रोमांचकारी था कि वे पहले 100 के मालिक थे अब उन्होंने 700 शेर और प्राप्त कर लिये थे लेकिन वास्तों में प्रती शेर की कीमत में प्रते एक वी भाजन के साथ आधे में कटोती की गई थी दिसंबर 1999 में एक अलग 110 शेर अधारक को ओनलाइन संदेश बोड की तरफ से एक शफत पत्तर दिया गया था जिसे उन्हें भरना था उसमें लेखा था अगर मैं 80 साल की उमर तक इन शेरों को दारन करने जा रहा हूँ तो इसके बाद अगले वर्षों में इसके सेंकडों बार विवाजन होने के बाद मैं CEO बनने के करीब हूँ ग्रहम ने तो इसे एक मैट सूट पहन कर वह एक दस पुट के डंडे के साथ भी नहीं चुआ होगा 110 का राजसव 1998 में बाउन पॉइंट 7 मिलियन डोलर से बढ़कर 1999 में 242.1 मिलियन डोलर हो गया था लेकिन 1999 में उनके राजसव में 130.3 मिलियन डोलर का नुकसान हुआ था जो कि पिछले साल की तूलना में दुगना था कंपनी का कुल रेन 2.6 मिलियन डोलर था और वह नगदी के लिए इतना भूका था कि उसने अकेले दिसंबर के महिने में ही 971 मिलियन डोलर उधार लिये थे 110.2 की वार्षिक रिपोर्ट के अनुसार नई उधारी आने वाले वर्ष में अपने ब्यास बुगतान के लिए 50 मिलियन डोलर से अधिक चोड़ेगी कमपनी ने 156 मिलियन डोलर की नगदी के साथ 1999 की शुरुवात की और नई वित पोशन में 1.3 मिलियन डोलर जुटाने के बाद भी वर्ष का समापन 1 बिलियन डोलर के नगद शेश के साथ किया जिसका अर्थ है कि उसके व्यवसायों ने 1999 के दोरान 400 मिलियन डोलर से अधिक की राशे को निगल लिया था एक कमपनी कैसे एसी स्थिति में अपने रिंका बुटान कर सकती है लेकिन निश्चित रूप से ओनलाइन व्यापारियों को यह बताया गया था कि कमपनी स्वस्थती जिसका स्थोक तेजी से बढ़ रहा था इस स्थोक ने लॉंचपेड 1999 में नाम का उप्योग करके व्यापारियों को धोका दिया था जो अनंत तक वै उससे आगे और बढ़ना जारी रहेगा लॉंचपेड की मुर्खता पूर्ण भरी बविश्यवानी की अनंत से परे थी जो कि ग्राहम की क्लासिक चेताउनियों में से एक का सही अनुसमार कहे आज का निवेशक में ग्राहम हमें बताते हैं कि जो वविश्य की आशंका से इतना चिंतित हो कि वह पहले से ही इसके लिए सुंदर बुखतान कर रहा हो और इसके लिए उसने इतने अध्यन और देखभाल के साथ जो अनुमान लगाया हो जो वास्तों में पूरा हो सकता है लेकिन फिर भी उसे कोई लाब नहीं हो रहा हो तब उसे इस हद तक ऐसा पल हो जाना चाहिए कि जब वह वास्तों में एक एस्थाई और शायद स्थाई नुकसान का सामना कर सकता हो इन इस का अन्त आईए जानते हैं कि 1999 के बाद इन चार शेरों ने कैसा प्रदर्शन किया इमर्सन इलेक्टिक ने साल 2000 में 40.7% रिटर्न हासिल किया हालांकि 2001 और 2002 दोनों सालों में शेरों ने पैसे खो दिये फिर भी वे 1999 के अपने अंतिम मुल्य से 4 परतिसत से कम पर साल 2002 को कुरा किया साल 2000 में इन सी भी 21.7% रिटर्न के साथ बढ़ा लेकिन 2001 में शेरों में 89.4% और 2002 में एक और 54.3% की गिरावट आई इसमें उने 1999 के अंत में अपने स्तर से 88% नीचे तक गिरा दिया 2001 तक राजसों में 10 मिलियन डोलर के पूरवा नुमान का क्या हुआ EMC ने उस साल सिर्फ 7.1 बिलियन डोलर और 508 मिलियन डोलर के शुद गाटे के साथ इस साल को स्माप्त किया इस बीच जैसे की बेर बाजार भी मुझूद नहीं था EXPENDITORS INTERNATIONAL के शेरों ने साल 2000 में 22.9 प्रतिसत साल 2001 में 6.5 प्रतिसत और साल 2002 में एक और वार्षिक रिटर्न 15.1 प्रतिसत हासिल किया उसने वर्ष 1999 के अंत में उनकी कीमत की तुल्णा में लगबग 51 प्रतिसत अधिक वार्षिक रिटर्न अर्चित की थी 110 का स्टोप साल 2000 में 55 प्रतिसत और 2001 में 99.8 प्रतिसत पर लुढग गया 26 सितंबर 2001 को 110 ने दिवालियपन सरंक्षन के लिए अपना दावा दायर किया कंपनी की अधिकांस संपत्ती ब्रिटिस दूर्ष संचार क्षेतर की केबल एंड वायरलेस द्वारा खरी दी गई थी अपने शेर धारकों को वादा की गई दूद और शहद की भूमी पर पहुंचाने के बजाए उसने उने जंगल में निर्वाशित कर दिया 2003 की शुरुवात में 110 के स्टोक में अंतिम व्यापार एक पैसा प्रतिशेर था धन्यवाद हिंदी ओडियोबुक डोट कॉम आपका दिन चुब हो दा इंटेलिजेंट इन्वेस्टर अध्याए 14 रक्षात्मक निवेशक के लिए स्टोक का चैयन वहे जो धन कमाने के लिए बहुत सारे कारناमों को अंजाम देता है और उससे कुछ लाप प्राप्त करता है फिर बार बार तूटता है और वापिस फिर उसी गरीबे में आ जाता है वहे शायद ही कभी ज़्यादा धन कमा पाएगा इसलिए उसके लिए अच्छा होगा कि निश्चितता के साथ रोमांच की रक्षा करे जो उसके नुक्सान को रोक सकता है सर फ्रांसिस बेकन शुरू करें आपको स्टोक चैयन के बुनियादी तथ्यों को कैसे प्रियोग करना चाहिए ग्राहम का सुझाव है कि रक्षात्मक निवेशक सबसे सरल रूप से डाउजोंस इंडस्ट्रियल एवरेज में हर शेर खरीद सकते हैं आज का रक्षात्मक निवेशक कुल स्टोक मार्केट इंडेक्स फंड खरीद कर जो अनिवारिय रूप से हर स्टोक को रखने लाएक है उससे और भी बेहतर कर सकता है एक कम लागत वाला इंडेक्स फंड कम रख रगाव स्टोक निवेशक के लिए बनाया गया सबसे अच्छा उपकरन है इसमें सुधार करने का कोई भी परियास वास्तों में रख्षात्मक निवेशक की तुलना में अधिक काम कर सकता है ज्यादातर लोगों के लिए अपने स्टोक का शोध और चैयन करना आवशक नहीं है और यह एड़वाईसेबल भी नहीं है हालांकि कुछ रख्षात्मक निवेशक व्यक्तिगत शेरों को खरीदने की बोधिक चुनोती का आनंद लेते हैं यदि आप बेयर बाजार से बच गए हैं और अभी भी स्टोक उठाने का आनंद लेते हैं तो ग्रहाम तो क्या भगवान भी आपको नहीं बचा सकते हैं लेकिन फिर भी उस स्थिती में कुछ स्टोक मार्केट इंडेक्स बंड को आपका पूरा पोर्टफोलियो बनाने के बजाए इसे अपने पोर्टफोलियो की निव बनाएं एक बार जब आपके पास वहे आधार हो जाता है तो आप अपने स्वें के स्टोक विकल्पों के साथ या उनके आसपास इसका प्रियोग कर सकते हैं अपने स्टोक के पैसे का 90 प्रतिशत एक इंडेक्स भंड में रखें जिसमें 10% छोड़कर अपने स्टोक को चुनने की कोशिश करें आपके द्वारा उस ठो स्कोर के निर्मान के बाद ही आपको और ज़्यादा प्रियोग करने चाहिए बार बार जांच करें स्टोक चैन के लिए ग्राहम के मापधंडों को संक्षेप में समझें प्रियाप्त आकार आजकल छोटी कमपनियों को छोड़कर अधिकांस रक्षात्मक निवेशकों को कुल 2 बिलियन डॉलर से कम के बाजार मुले वाले शेयरों से दूर ही रहना चाहिए साल 2003 की शुरुवात में आपको अपने स्टंडर्ड एयों पूर्स के 500 स्टोक इंडेक्स में से पुल 437 कमपनियों को चुनना छोड़ देना चाहिए क्योंकि ये इस कैटेगरी में फिट नहीं बैखती थी हालांकि आज के रक्षात्मक निवेशक ग्राहम के दिनों में उन लोगों के वीपरीत छोटे शेरों में विशेशक गयता वाले म्यूचल फंड खरीद कर आसानी से छोटी कमपनियों के मालिक बन सकते थे फिर से वेंगार्ट स्माल कैप इंडेक्स जैसी एक इंडेक्स फंड वाली पसंद है हालांकि एरियल, टीरोवे प्राइस, राइस और थर्ड एवेन्यू जैसी फर्मों के पास उचित लागत पर सक्रिय पंड उपलब्द है मजबूत वित्यस थी थी बाजार रननितिकारों के अनुसार 2003 की शुरुवात में मौर्गन स्टेनली के स्टीव गैलबरित और जेलस एसेंड पी 500 इंडेक्स में लगबग 120 कंपनियों ने ग्राहम के एक के दो स्प्लिट के वर्तमान अनुपात का परिक्षन किया करंट एसेट के साथ कम से कम दुगनी करंट लाइबल्टीज के साथ इन फर्मों के पास वर्किंग कैपिटल का एक बड़ा कुशन था जो ओस्तन कथिन समय में वै उसके बाद उन्हें बनाई रखने में मदद करता है विकास स्टोक के बुलूले के पटने से वाल स्ट्रीट ने अपने चारों और एक लोहे का मजबूत जाल बना लिया था लेकिन तभी एक खुशी भी पैदा हुई थी 1999 और 2000 में उच्च तकनी, जैयो तकनी और दूर संचार शेयरों को आकरामक विकास परदान करना चाहिए था लेकिन वेस्वाप्त हो गए उसी समय बदले में उनके अधिकांश निवेशक उन्हें एग्रेसिव स्रिंकेज दे रहे थे लेकिन 2003 की शुरुवात में पहिया पूर्ण चकर में आ गया था और उन आकरामक विकास शेयरों में से कई फाइनेंसियली कंजरुवेटिव बन गए थे जो वरकिंग कैपिटल से भरपूर, कैस में समरद और अक्सर रिण मुक्त थे यहां सबक यह नहीं है कि ये स्टोक एक निश्चित बात थे या कि आपको सबकुछ या इनमेंसे कुछ भी खरीदना चाहिए इसके बजाए आपको महसूस करना चाहिए कि एक रक्षात्मक निवेशक हमेशा धैरिय पूर्वक और शान्ती पूर्वक रूप से एक बेयर बाजार के मलवे के माध्यम से भी समरद हो सकता है वित्य ताकत की ग्राहम की कसोटी अभी भी काम करती है जो यह है कि यदि आप ऐसे शेरों की ये डाइवर्सिफाइड बकेट बनाते हैं जिनकी मौझूदा संपत्ती कम से कम उनकी मौझूदा तेंदारियों से दूगनी हो और जिसका दिर कालेन भेंड उसकी वरकिंग कैपिटल से अधिक नहीं हो तो आपको कंजरवेटिवली फाइनेंस्ट कमपनीज के समू के साथ साथ भरपूर शक्ती अरजित करनी चाहिए आज के सरवोतम मुल्य अक्सर उन शेरों में पाए जाते हैं जो कभी करम थे और उसके बाद ठंडे हो गए पूरे एतिहास में एसे शेरों ने अक्सर उन्हें सुरक्षा का मारजन परदान किया है जो एक रक्षात्मक निवेशक मांग करता है कमाई की स्थिर्ता मारगन स्टेनली के अनुसार S&P 500 इंडेक्स में सभी कमपनियों के 86% लोगों को 1993 से 2002 के दोरान हर साल सकारात्मक कमाई हुई है इसलिए ग्राहम का कुछ आम स्टोक इसलिए 10 वर्सों में कमाई करते हैं एक वैद परिक्षन बनी हुई है दूसरी हार को खत्म करने के लिए यह प्रयाप्त कठिन है लेकिन यह इतना भी सिमित नहीं है कि आप अपने विकल्पों को एक छोटे से नमूनवे में सिमित कर सकें डिविडेंट रिकोर्ड स्टेंडर्ड एंड पूर्स के अनुसार 2003 के शुरुवात में S&P 500 में 255 से कम कम्पनियों ने एक पंक्ति में कम से कम 20 वरसों के लिए लाभाँस का बुगतान नहीं किया है और S&P के अनुसार सुसकांक में 97 कम्पनियों ने कम से कम लगातार पत्चीस वरसों से अपने लाभाँस को बढ़ाया है इसकी कोई गारंटी नहीं है कि वे अशा हम ऐसा के लिए करेंगे लेकिन यह संकेब एक सुकून की बात है आई में वरदी साल 2002 में समाप्त होने वाले 10 वर्षों में S&P 500 में कितनी कमपनियों ने परती वर्ष कम से कम एक तीहाई जो ग्रहम की आवशक्ता के अनुसार अपनी आई में वरदी की मारगन स्टेनली के अनुसार S&P 500 में 264 कमपनिया उस परिक्षन से मिली लेकिन यहाँ ऐसा लगता है कि ग्रहम ने बहुत कम बादाएं खड़ी की जो एक दसक में 33% संचई वरदी, 3% ओसत वार्षिक वरदी से कम है कम से कम 50% की परती शेयर आए में संचई वरदी 4% की ओसत वार्षिक वरदी थोड़ी कम रूडिवादी है S&P 500 इंडेक्स में 245 से कम कमपनियों ने 2003 की शुरुवात तक उस मापधन को पूरा नहीं किया जिससे रक्षात्मक निवेशक को चुनने के लिए प्रियाप्तसूची मिले मोडेट P.E. अनुपात ग्रहम कुद को उन शेयरों तक सिमित करने की सला देते हैं जिनकी मौजूदा केमत पिछले तीन वर्षों में ओसत आए से 15 गुना से अधिक नहीं है एविस्वस्निय रूप से वाल स्टेट में प्रचलित पर था कि आज अगले वर्ष की कमाई नामक किसी चीज के दोरा अपने वर्ष मनलय को विवाजित करके शेयरों को मुलय देने के लिए है जो कि कभी-कभी पौरवड P.E. अनुपात कहलाता है लेकिन अग्यात पहिश्य की कमाई दोरा ग्यात वर्ष मुलय को विवाजित करके मुल्य या आयन उपाद विद्कुरम करने के लिए निर्थक है काफी समय पहले मनी मैनेजर डेविड ड्रेमेन ने कहा था कि वाल स्ट्रीट की सर्वसम्मत्ती की कमाई का 69% एक निउंतम मुल्य मार्जिन के निशान को याद करता है जो या तो कम से कम 15% द्वारा वास्त्विक रिपोर्ट की गई कमाई को कम करना या कम करके आंक कर इसमें अपने पैसे का निवेस करना है आने वाले वर्ष के लिए इन मायोपिक सुथेयर्स ने जो बहुश्यवानी की है उसका आधार कानूनी रूप से नेत्रहीन लोगों के लिए एक तीरंदाजी टूर्नामेंट में बुलाई को पकड़ने की बजाए पिछले तीन वर्षों में ओसताई से विभाजित वर्थमान मुल्य के ग्राहम के फार्मूले का उप्योग करके अपने आप एक शेर के कीमत ओवलिक आये अनुपात की गणना करें 2003 की शुरुवात में S&P के 500 इंडेक्स में कितने स्टोक थे जिनकी कीमत 2002 की ओसत कमाई के 15 गुना अधिक नहीं थी मार्गन स्टैनली के अनुसार कुल 185 कमपनियों ने ग्राहम का परिक्षन पास किया था मोडरेट प्राइस टू डूक रेशो ग्राहम एक पॉइंट पांस से अधिक नहीं की संपत्ति के मुल्या का अनुपात की सिफारिस करते हैं हाल के वर्षों में कमपनियों के मुल्या का बढ़ता अनुपात फरंचाईज, ब्राइन नेम, पेटेंट और ट्रेडमार्क जैसे अमूर्थ संपतियों से आया है चुकि इन कारकों को पुस्तक मुल्या की मानक परिभासा से बाहर रखा गया है इसलिए आज अधिकांश कमपनियों की कीमत ग्राहम के दिनों की तुल्ना में उच्छ मुल्या से पुस्तक गुनकों पर है मार्गन स्टैनली के अनुसार S&P 500 में 123 कमपनियों की कीमत डेट गुना बुक वैल्यू से कम है 2003 कमपनियों में 2.5 से कम मुल्य की बुक अनुपात है ग्राहम के उस सुझाओ के बारे में जो आपने प्राइस टू बुक रेशो द्वारा P.E. अनुपात को गुना करें और देखें की परिणामी संख्या 22.5 से कम है या नहीं मार्गें स्टेंली के आंकडों के आधार पर S&P 500 में कम से कम 142 स्टोप प्रारंबिक परिक्षन के रूप में 2003 के प्रारंबिक दोर से गुचर सकते थे जिन में डोना कार्प्स Electronic Data System Sun Microsystems और Vansigiton Mutual शामिल थे इसलिए ग्राहम का मिस्रित गुनक अभी भी यतोचित मुल्य वाले शेरों की पहचान करने के लिए एक प्रात्मिक स्क्रीन के रूप में काम करता है यतोचित प्रिश्रम कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप एक निवेशक के रूप में कितने रक्षात पक है ग्राहम के अर्थ में आप जिस काम को स्टॉक में डालते हैं उसे कम से कम करने की इच्छा रखते हैं लेकिन कुछ ऐसे चरण हैं जिनें आप छोड़ नहीं सकते हैं अपना हॉम वर्क करें www.sec.gov पर एडगार डेटावेस के माद्यम से आप एक कमपनी की वार्षिक और त्रेमासिक रिपोर्ट के साथ-साथ प्रवंद्गों के मुआउजे स्वामितव और ब्याज के वापसी संघर्षों का खुलासा करने वाले प्रोक्सी स्टेडमेंट तक पहुँचकर कम से कम पांच साल का मुल्य पढ़े हैं पडोस की जांच करें quicktake.morningstar.com finance.yahoo.com और quicken.com जैसी वेबसाइटें आसानी से बता सकती है कि किसी कमपनी के कितने परतिशत शेयर संस्तानों के स्वामितों में है अगर वह 60 परतिशत से अधिक कुछ भी बताता है तो एक शेयर मुश्किल में है यह शायद अंदेखा और अतिप्रशिद है वे वेबसाइटें आपको यह भी बताएंगी कि स्टोक के सबसे बड़े मालिक कौन है यदि वे धन्वान फर में है जो समान शैली में निवेश करती है तो यह एक अच्छा संकेत है धन्यवाद hindiaudiobook.com अपका दिन शुब हो दुनिया की राय के बाद दुनिया में रहना आसान है हमारे लिए एकांत में रहना भी आसान है लेकिन महान विक्ति वही है जो भीड में एकांत की सुतंतरता लिए परिपूर्ण मिठास रखता है राल्फ वार्डो इमर्शन अभ्यास अभ्यास और केवल अभ्यास म्यूचल फंड से सिरीज के संस्तापक मैक्स एहीन ने कहा था कि येरुसलम तक जाने के लिए कई सड़के हैं इस मास्टर स्टोक पीकर का मतलब था कि शेरों का चैन करने का उनका अपना मुल्य के अंदरी तरीका एक सफल निवेशक बनने का एक मातर रास्ता नहीं है इस अध्याय में हम कई तकनिकों को देखते हैं जो आज के कुछ धन परबंदक स्टोक चुनने के लिए उप्योग करते हैं सबसे पहले हालांकि यह दोहराने के लाइक है कि अधिकांस निवेशकों के लिए व्यक्तिगत स्टोक का चैन करना अनावशक है यदि यह अनुप्यूक्त नहीं है तब तथ्याई यह है कि ज़्यादातर पेशेवर स्टोक पिकिंग का खराब काम करते हैं इसका मतलब यह नहीं है कि अधिकांस एमेच्योर बेहतर कर सकते हैं स्टोक चुनने की कोशिश करने वाले अधिकांस लोग सीखते हैं कि वे उतने अच्छे नहीं है जितना उन्होंने सोचा था सबसे भाग्यासाली लोगों को यह जल्दी पता चलता है जबकि कम भग्यासाली लोगों को इसे सीखने में सालों लग जाते हैं निवेशकों का एक छोटा प्रतिशत अपने स्वेके शेयरों को चुनने में उतकरश्ता प्राप्त कर सकता है लेकिन बाकी सबी को आदर्स रूप से एक इंडेक्स पंड के माध्यम से मदद लेना बेहतर होगा ग्राहम ने निवेशकों को पहले अभ्यास करने की सला दी है जैसा की सबसे महान एथलेट और संगीतकार भी अभ्यास करते हैं और हर वास्तविक प्रदर्शन से पहले पूर्वा भ्यास करते हैं उन्होंने एक साल ट्रैकिंग और स्टाग जो की असली पैसे के साथ नहीं बलकि वर्चुल रूप से खरीद कर शुरू करने का सुझाओ दिया है आजकल आप moneycontrol.com, morningstar.com, finance.yahoo.com, money.cnn.com या marketocracy.com जैसी वेब साइटों पर पोर्टफोलियो ट्रैकर का उप्योग कर सकते हैं वास्तविक धन के साथ प्रियास करने से पहले अपनी तकनिकों का प्रिक्षन करके आप किसी वास्तविक नुकसान के बिना गल्दी कर सकते हैं लगातार व्यापार से बसने के लिए अनुशाशन विक्षित कर सकते हैं अपने दृष्टिकों की तुलना कर सकते हैं उन अग्रणी money manager के अलावा और जाने कि आपके लिए कौन सी तकनिक बेहतर काम करती है सबसे अच्छा आपके सभी स्टोग पिक्स के परिणामों पर नजर रखने से आप यह भूल जाते हैं कि आपके कुछ कूबर पलक जबकते ही इसे रोग देंगे जो आपको अपने विजेताओं और अपने हारे हुए लोगों से सीखने के लिए मजबूर करेगा एक साल के बाद अपने परिणामों को मापें कि आपने अपने सभी पैसे S&P 500 इंडेक्स फंड में कैसे लगाई होंगे यदि आपको प्रियोग में मज़ा नहीं आया या आपकी पसंद खराग थी तो कोई नुकसान नहीं हुआ लेकिन व्यक्तिगत शेयरों का चैन करना आपके लिए सही नहीं है अपने लिए एक इंडेक्स फंड खरीदें वह स्टाक खरीदने पर अपना समय परबाद करना बंद कर दें यदि आपने प्रियोग का आनंद लिया है और प्रियाप्त रूप से अच्छे रिटर्न अरजित किये है तो दीरे दीरे शेयरों की एक टोकरी को इकठा करें लेकिन इसे अपने समगर पोर्टफोलियों के अधिक्तम 10 परतिशत तक ही सीमित रखें और बाकी को एक इंडेक्स फंड में रखें तता याद रखें आप हमेशा इसे तब रोख सकते हैं जब यह आपकी रूची का नहो या आपके रिटर्न खराब हो जाते हैं सही स्थानों की तलास कैसे करें आपको संभावित रूप से बहेतर स्टाक की तलास कैसे करनी चाहिए आप अध्याई 14 में सुझाए गए संखे की फिल्टर के साथ स्क्रीन स्टोक के लिए finance.yahoo.com और morningstar.com जैसी वेब साइटों का उपयोग कर सकते हैं अधिकांस लोगों के वीपरीब कई सर्वसरेष्ट पेशेवर निवेशक तब पहली बार किसी कंपनी में दिल्चस्वी लेते हैं जब इसकी शेर की कीमत नीचे आती है उपर नहीं ट्वीडी ब्राउन, ग्लोबल फंड वैल्यू के क्रिस्टोफर ब्राउन, ओकमार्क फंड के विलियम न्याग्रेन, एफपी अ कैपिटल फंड के, रबर्ट रोडरी गेज और टेरो फंड के, रबर्ट टेरो सभी का सुझाव है कि वाल स्ट्रीट जर्नल में नए बावन सप्ता के बेचारों की दैनिक सुची देखें यह आपको उन शेरों जो एपरियुक्त या एपरमानित है और इस परकार यह है आपकी दहरना बदलते समय उच रिटर्न की संभावनाई प्रदान करते हैं डेविस फंड के क्रिस्टोफर डेविस और लेग मैसन वेल्यू ट्रस्ट के विलियम मिलर निवेशित पूंजी या आरो आई सी पर बढ़ते हुए रिटर्न को देखना पसंद करते हैं यह मापने का एक तरीका है कि कंपनी कितनी कुशलता से जिसे वारेन बफेट ने मालिक की कमाई कहा है उत्पन करती है अब तूलना या जिस कीमत पर इसी तरह के वियवसायों को वर्सों से अधिग रहित किया गया है कि जांच करके ओकमार के नाईजरेन और लोंग लिफ पार्टनर के ओमैसन हॉकिंग जैसे प्रवंदकों को एक बेहतर पुश मिलता है जो किसी कंपनी के डिविजनों के लाइक होता है एक व्यक्तिकत निवेशक के लिए यह सरम साध्य और कठिन काम है कंपनी की वार्सिक रिपोर्ट में बिजनस सेग्मेंट फुटनोट को देख कर शुरू करें जो आम तोर पर उद्योगिक शेतर राजसव और प्रतेक सहायक की कमाई को सुचिबत करता है फिर उनी उद्योगों में अपनी कंपनियों के उधार्णों के लिए फेक्टिवा, प्रोक्वेस्ट या लेक्सिस नेक्सिस जैसे समाचार डेटाबेस कोजे जो हाल ही में हासिल किये गए हैं अपनी पिछली वार्सिक रिपोर्टों का पता लगाने के लिए sec.gov पर एडगार डेटाबेस का उप्योग करके आप उन अधिक रहीत कंपनियों की कमाई के लिए खरीद मुल्यका अनुपात निर्धारित करने में सक्षम हो सकते हैं फिर आप उस अनुपात को यह अनुमान लगाने के लिए लागू कर सकते हैं कि जिस कमपनी की आप जांच कर रहे हैं उसके समान वी भाजन के लिए एक कार्पोरेट अधिक रहन करता कितना बुखतान कर सकता है कमपनी के प्रतेग डिवेजिनों का इस तरह से अलग-अलग विशलेशन करके आप यह देखने में सक्षम हो जाते हैं कि वे मौझूदा स्टोक मुल्य से अधिक मुल्य के हैं या नहीं लोंग-लिफ के हाकिन्स को यह पसंद है कि वे 60 सेंट डोलर कहते हैं या जिस कमपनीओं का स्टाक 60 या उससे कम मुल्य पर कारोबार कर रहा है जिस पर वह व्यवसायों का मुल्याकन करता है यह ग्राहम की सुरक्षा परदान करने में मदद करता है बोस कोन है? अंत में अधिकांस अगर्णी पेशेवर निवेशक यह देखना चाहते हैं कि एक कमपनी एसे लोगों दुआरा चलाई जाती है जो ओकमार्क के विलियम न्यागेन के शब्दों में मालिकों की तरह सोचते हैं नेकी केवल परबंदकों की तरह है दो सरल परिक्षन क्या कमपनी के वितिय विवरन आसानी से समझ में आते हैं या वियापती से भरे हैं क्या नोन रिक्रिंग या ऐसा धारन या ऐसा मान्य शुलक है या क्या उन्हें पुन्रावर्थी की एक बुरी आदत है लोंग लिप के मेशन हाकिन्स कोर्परेड परबंदकों के लिए बताते हैं जो अच्छे साथी हैं यह मानते हुए कि वे समश्याओं के बारे में स्पस्ट रूप से समवाद करते हैं उनके पास वर्तमान और भविश्य के नगदी परवा को आमपटित करने के लिए स्पस्ट योजनाए होती है और कमपनी के स्टाक में खुद के बड़े आकार के नाव होते हैं लेकिन अगर परबंदक व्यावसाय को छोड़ स्टोक की कीमत के बारे में अधिक बात करते हैं टोरे फंड के रबर्ट टोरे चेताउन ही देते हैं हम रूची नहीं रखते हैं डेविस फंड के क्रिश्टो पर डेविस उन फर्मों का समर्थन करते हैं जो स्टाक विकल्पों को जारी करने की सीमा को 3% तक सीमित करती है वेंगार्ड प्राइमें फंड में हावर्ड शाय यह ट्रेक करते हैं कि कमपनी ने एक साल पहले क्या कहा था और उसका आगे क्या परिणाम हुआ हम ने केवल यह देखना चाहते हैं कि प्रबंदक शेर धार्गों के साथ इमानदार हैं बलकि यह भी कि वे खुद के साथ इमानदार हैं या नहीं भले ही आपके वलकुछ शेरों के मालिक हों फिर भी आप एक कम्पनी के नियमित रूप से निर्धारित सम्मेलन कॉल पर सेडूल का पता लगाने के लिए कॉर्पोरेट मुख्यले में निवेशक संबंद विभाग को कॉल करें या कम्पनी की वेब साइट पर जाएं FBA Capital Fund के Robert Rodriguez कम्पनी की वार्चिक रिपोर्ट के पिछले प्रष्ट पर जाते हैं जहां इसके ओपरेटिंग डिविजिनों के हेड्स सूचिबद है यदि उन नामों में पहले से बहुत अधिक टर्न ओर है जो कि एक नए CEO के वर्तमान कारियकाल के एक या दो साल में आई हैं तो शायद यह एक अच्छा संकेत है वहें ब्रत लकडी की सफाई कर रहा है लेकिन अगर उच टर्न ओर तो यह टर्न राउंड शायद उथल पुथल में बदल सकता है रास्ते पर अपनी नजर बनाई रखें येरुसलम के लिए इससे भी ज़्यादा सडके हैं कुछ परमुक पोर्टफोलियो मैनेजर जिसे ड्रेमेन वेल्यू मैनेजमेंट के डेविड ड्रेमेन और थर्ड एवेन्यू फंड्स के मार्टिन वेट्समेन बहुत कम संपत्ती, कमाई या नगदी परवापर बेचने वाली कमपनियों पर ध्यान के अंद्रित करते हैं अन्या राइस फंड्स के, चार्ल्स राइस और फिडेलिटी लो प्राइड स्टोक फंड के जो इल्टिलास्ट की तरह छोटी कमपनियों के शिकार करते हैं तो उन फंड्स कमपनियों की वेबसाइट पर जाएं और उनकी हाल की रिकोर्ट डाउनलोड करें यह देखकर कि इन निवेशकों के पास कौन से अन्या शेयर हैं आप इस बारे में अधिक जान सकते हैं कि उनमें क्या गुन है परबंदकों की टिपनी पढ़ कर आप यह जान सकते हैं कि कैसे अपने द्रिष्टिकोंड में सुधार करने के लिए कौन से क्षेतर पर विचार कर सकते हैं कोई फर्क नहीं पड़ता कि वे स्टोब चुनने में किन तकनिकों का उप्योग करते हैं सफल निवेश करने वाले पेशेवरों में दो चीजें समान होती है पहली वे अनुशाशित और सूसंगत है जब वे एपर यहरी होते हैं तब भी अपना द्रिष्टिकोंड बदलने से वे इनकार करते हैं दूसरा, वे इस बारे में बहुत सोचते हैं कि वे क्या करते हैं और कैसे करते हैं लेकिन वे इस बात पर बहुत कम ध्यान देते हैं कि बाजार क्या कर रहा है धन्यवाद, hindi-audiobook.com आपका दिन शुब हो दा इंटेलिजेंट इन्वेस्टर कनवर्टिबल इश्यूज और वारेंट्स हिंदियोडियोगुक डोट कॉम बदलाओ का जोस हालांकि कनवर्टिबल बॉंड्स को बॉंड कहा जाता है लेकिन वे स्टोक की तरह व्यभार करते हैं ओप्शन की तरह काम करते हैं और एस प्रस्टता से बंद हो जाते हैं यदि आपके पास कनवर्टिबल बॉंड से हैं तो आपके पास एक ओप्शन भी है आप या तो बॉंड रख सकते हैं और उस पर ब्याज अर्जित करना जारी रख सकते हैं या आप इसे पूरो निर्धारित अनुपात में जारी करने वाली कमपनी के सामाने स्टोप के लिए विनिमे कर सकते हैं क्योंकि एक ओप्शन अपने मालिक को किसी निश्चित समय पर एक निश्चित आउदी में दूसरी सुरक्षा खरीदने या बेशने का अधिकार देता है क्योंकि वे स्टोप में एक्सेंजिबल हैं इसलिए ये कंपेरिटेबल बॉंड्स की तुलना में कम ब्यासदर परदान करते हैं दूसरी और अगर किजी कमपनी के शेयर की कीमत बढ़ जाती है तो उस स्टोक में एक कनवर्टिबल बॉंड एक कनवेंशनल बॉंड की तुलना में बेहतर परदशन करेगा 1957 से 2002 के दोरान इवड्सन एसोसियेशन के अनुसार कनवर्टिबल बॉंड्स ने स्टाक की तुलना में स्तिर कीमतों और उथले घाटे के साथ कुल रिटर्न से 8.3% की कम वार्षिक ओसत रिटर्न अरजित की शेरों की तुलना में अधिक आए कम जोखिम नहीं है यह आस्चरिया है कि वाल स्ट्रीट के लोगों ने अकसर कनवर्टिबल को दोनों दुनिया के सर्वसरेष्ट निवेश के रूप में वर्णित किया है लेकिन बुद्धिमान निवेशक जल्दी ही महसूस कर लेते हैं कि कनवर्टिबल अधिकांस अन्य बॉंडों की तुलना में कम आए और अधिक जोखिम परदान करते हैं इसलिए वे एक ही तरक से और समान नियाए के साथ दोनों दुनिया के सबसे बुरे निवेश कहे जाते हैं आप किस पक्स में आते हैं यह इस बात पर निर्भर करता है कि आप उनका उप्योग कैसे करते हैं सच में कनवर्टिबल्ज बॉंड की तुलना में स्टोक की तरह अधिक कारिय करते हैं कनवर्टिबल्ज पर रिटर्ट लगबग 83% S&P 500 स्टोक इंडेक्स से संबदित है जो ट्रेजरी बॉंड के परदर्शन से केवल 30% संबदित है इस परकार बॉंड को तब कनवर्ट किया जाता है जब आधिकांस बॉंड अपनी स्थिती बदलते हैं बॉंड में अपने अधिकांस या सभी संपतियों के साथ रूडिवादी निवेशक के लिए कनवर्ट से डाइवर्सिफाइट बंडल को जोडने से स्टोक में सीधे निवेश करने का डरावना कदम उठाई बिना स्टोक जैसे रिटर्न की तलास का एक समझदार तरीका है आप कनवर्टिबल बॉंड को स्टोक फॉर चिकन कह सकते हैं जैसा की एडवेंट कैपिटल मेनेजमेंट के कनवर्टिबल एक्सपर्ट एफ बैरी निल्सन बताते हैं ग्राहम के दिनों से लेकर अब तक यह लगवग 200 बिलियन डोलर का बाजार हो चुका है अधिकांस कनवर्टिबल अब साथ से दस साल तक की सीमा के मध्यमवदिके हैं लगबग आदे निवेश ग्रेड हैं और कई इशूज पर अब कुछ कॉल परटेक्शन होता है इन सभी कारकों ने उन्हें जो वे करते थे उससे कम जोखिम बरा बना दिया है जब तक आप इस क्षेतर में अकेले एक लाग डॉलर निवेश करने में सक्षम नहीं होते हैं तब तक छोटे कनवर्टिबल बॉंड्स का व्यापार करना और डाइवर्सिफिकेशन है व्यावारिक है सो भग्य से आज के बुद्धिमान निवेशक के पास लोग कोस्ट कनवर्टिबल बॉंड्स फंड खरीदने का सुईदा जनक उपहार है फिडेलिटी और वेंगार्ड्स एक परतिसत वार्षिक खर्च पर म्यूचल फंड की पेसकर्श करते हैं जबकि कई क्लोजड एंड फंड्स भी उचित कीमत पर उपलवद है वाल स्ट्रीट पर क्यूटनेस और कंपलेक्सिटी हाथों हाथ चली जाती है जब इसमें कोई कनवर्टिबल पर अपवाद नहीं हो इसके लिए निवेशकों के लिए नई किसमों में LYONS, ELKS, EYES, PERCS, MIPS, CHIPS और YEEELDS जैसे संक्षिब्द उपनामों के साथ सीक्यूरテीस की एक बड़ी सरंकला उपलब्द है ये जटिल सीक्यूरテीस आपके संभावित नुकसान के लिए एक सुरकुषित फ्लॉर बनाती है ताकि आपका नुकसान ज्यादा नय हो सके लेकिन साथ ही साथ ये आपके सम्भावित मुनाफे को भी रोकती है और जो अक्सर आपको एक निश्चित तारिख पर आम स्टोक में बदलने के लिए मजबूर करती है अधिकांस निवेशों की तरह आप इसमें से भी एक सिल्ट को नए खरीद कर नुकसान के सामने खुद को डाल सकते हैं लेकिन समझदारी इसी में है कि आप अपने पॉर्टफोलियो को पूरी विवित्ता के साथ निवेश करें इसमें कुछ नगदी में, कुछ बॉंड में और कुछ अमेरिकी और विदेशी शेरों में ताकि आपका पॉर्टफोलियो किसी भी संकट से निकल कर आगे बढ़ सके और आपके सपने को पूरा करने में आपका साथ दे धन्यवाद, HindiAudiobook.com आपका दिन शुब हो बुद्धी के देवता वोडेन, विनाश के राजा के पास गए और उनसे हाथ जोड़कर यह जानने की मांग की कि अराजकता पर कैसे नियंदर्ण हो सकता है विनाश ने कहा, मुझे अपनी बाई आख दे दे दे, तब मैं आपको इसका जवाब बताऊंगा बिना किसी हिच की चाहट के, बुद्धी के देवता वोडेन ने अपने बाई आख निकाल कर उने दे दी और कहा, अब मुझे बताईए विनाश के राजा ने कहा, कि जो रहशे है, उसे आप दोनों आँखों से देख सकते हैं जॉन गार्डनर और अधिक परिवर्तन पहला, एक ओवर प्राइज्ट विशाल काई दूसरा, एक समराज्य निर्मान समू तीसरा, एक विले, जिसमें एक छोटी फर्म ने एक बड़ा काम संभाला चोथा, मूल रूप से बेकार कंपनी में शेरों की प्रारंबिक सारोजनिक पेश कर पिछले कुछ वर्चों में, ग्राहम के कुछ उच नई मामलों को एक नया विश्व कोश्परदान किया गया है यहां इसका एक नमूना है लिूसेंट पारदर्शिन नहीं है साल 2000 के मद्य में, लिूसेंट टेकनोलोजीज इंक के पास किसी अन्य अमेरिकी स्टोक की तुलना में अधिक निवेशक थे जिसका मार्केट कैपिडलाइजेशन 192.9 बिलियन डोलर के साथ यह अमेरिका में बारवी सबसे मुल्यवान कंपनी थी क्या यह विशाल मुल्यांकन उचित था 30 जून 2000 को समाप्त वितिय तिमाही में लिूसेंट की वितिय रिपोर्ट की कुछ मूल बातों पर नज़र डालते हैं लिूसेंट के रिपोर्ट के एक निकट रीडिंग में एक अनुत्रित टेलिपोन स्विच बोर्ड की तरह खत्रे की घंटी बस्ती है जो इस प्रकार है लिूसेंट ने 4.8 बिलियन डॉलर में एक ओप्टिकल उपकर्ण आपूर्ति करता क्रोमेटिक्स नेटवर्स को खरीदा था जिसकी 4.2 बिलियन डॉलर गुडविल या बुक मुल्य से उपर की लागत थी क्रोमेटिक्स में 150 करमचारी थे लेकिन इसका कोई ग्राहक नहीं था और साथ में इसका राजसो भी सुनने था इसलिए गुडविल शब्द एपरियाप्त लगता है शायद होपचेस्ट शब्द अधिक सटीक है यदि क्रोमेटिक के इम्ब्रोयन प्रोडेक्स ने काम नहीं किया तो लिूसेंट को गुडविल को उल्टना होगा और भविश्य की कमाई के लिए इसे चार्ज करना होगा दूसरी एक फुटनोड ने खुलासा किया कि लिूसेंट ने अपने उतपादों के खरीदारों को एक पॉइंट पांच बिलियन डॉलर का उधार दिया था अपने ग्रहकों को कहीं और उधार लिये पैसे की गारंटी में लिूसेंट भी 350 मिलियन डॉलर के लिए खुपर था इन ग्रहक लोन की कुल संख्या एक वर्स में दोगनी हो गई थी यह हमें बताता है कि लिूसेंट के उतपादों को खरीदने के लिए खरीदार नगदी से बाहर चले गए थे क्या होगा अगर वे अपने रिन का बुक्तान करने के लिए नगदी से बाहर भाग गए अन्त में लिूसेंट ने नए सोफ्टेर को कैपिटल एसेट के रूप में विक्सित करने की लागर का इलाज किया बलकि एक एसेट के बज़ाए यहे एक रूटीन बिजनस एक्सपेंस नहीं था जो कमाई से आना चाहिए निशकर्स अगस्त 2001 में लिूसेंट ने क्रोमेटिक्स डिविजन को बंद कर दिया क्योंकि इसके उतपादों ने किबल दो ग्राकों को ही अकर्षित किया वितिय वर्ष 2001 में लिूसेंट को 16.2 बिलियन डोलर का नुकसान हुआ वितिय वर्ष 2002 में इसने 11.9 अरब डोलर का और नुकसान किया उन नुकसानों में खराब रेन और ग्राक वित पोशन के लिए प्रावधान में 3.5 बिलियन डोलर गुडविल से संबंदित हानी में 4.1 बिलियन और कैपिटल सौफ्टेर से संबंदित 362 मिलियन डोलर लिूसेंट का स्टॉक 30 जून 2000 को 1.062 डोलर पर वे 2002 में 1.26 डोलर जो 2.5 साल में बाजार मुलियन में लगबग 190 बिलियन डोलर के नुकसान पर बंद हुआ अधीग रहन के जादूगर टाइको इंटरनेशनल लिमिटेड का वर्णन करने के लिए हम केवल विंस्टन चर्चिल को पैरा फियर कर सकते हैं और कहे सकते हैं कि इतना सारा तो इतने कम लोगों ने कभी नहीं बेचा 1997 से 2001 तक इस बर्मूंडा आधारित समूँ ने टाइको स्टोक के शेरों में सबसे अधिक 37 बिलियन डोलर से अधिक का खर्च किया इमेल्डा मार्कोस के अनुसार यह इसके लिए जूते खरीदने जितना ही आसान बन गया था अकेले वितिय वर्सद 2000 में अपनी वार्षिक रिपोर्ट के अनुसार टाइको ने लगवग 200 कमपनियों का अधिक रहन किया जिसके हर दूसरे दिन एक से अधिक की ओसत थी परिनाम टाइको में तेजी से ब्रदी हुई जिसका राज़सो पांच सालों में 7.6 बिलियन डोलर से 34 बिलियन डोलर हो गया और ओपरेटिंग इंकम 476 मिलियन डोलर के नुकसान के साथ 6.2 बिलियन का लाब हुआ कोई आसरिया नहीं कि कमपनी का 2001 के अंत में कुल स्टोक मार्केट वैल्यू 114 बिलियन डोलर था लेकिन टाइको के वितिय विबरन कम से कम इसके विकास के रूप में थे लगबग हर साल उन्होंने अधी ग्रेंड संबंदी शुलकों में सेंकडों मिलियन डोलर दिखाई ये खर्च तीन मुखे स्रेणियों में चले गई पहला विले या पुनर गठन या अन्य नगन्य लागत दूसरा लंबे समय तक संपत्ति की हानी के लिए शुलक और तीसरा खरीद प्रकिरिया अनुसंदान और विकास में राइट ओव संक्षिप्त में इन्होंने पहले तो मूर्खों की तरह प्रभार का उलेक किया दूसरा चिल्ला के रूप में और तीसरा ववपी प्रेड के रूप में आईए जानते हैं कि ये समय के साथ कैसे दिखे जैसा कि आप देख सकते हैं मारन शुलक जो की गैर अनुमानित माना जाता है पांच वर्सों में से चार में दिखाया गया जो कुल मिला कर 2.5 बिलियन डोलर था चिल्ला ने कालानूकर में रूप से व्रदी करके 700 मिलियन डोलर से अधिक की राशिप राप्त की वुपी प्रेड से एक और आदा बिलियन डोलर आया अब बुद्धिमान निवेशक पूछेगा यदि टाइकों की व्रदी दर अधिगरेंड की रननिती इतनी साफसुतरी थी तो यह कैसे हुआ कि एक साल में ओस्तन 700 मिलियन डोलर खर्च करने पड़े पहला अगर जैसा की स्वष्ट है टाइकों चीजों को बनाने का व्यावसाई नहीं करता था बलकि अन्य कमपनियों को खरीदने का व्यावसाई करता था जो चीजें बनाती है तो इसके मौरन पर नोन क्रीकिंग का रोग क्यों लगाया गया क्या वे व्यवसाई करने की टाइकों की सामान्य लागतों का हिस्सा नहीं थे दूसरा और हर साल की कमाई को जोड़ते हुए पिछले अधी ग्रेणों के लिए लेखांकन शोल के साथ कौन बता सकता है कि अगले साल क्या होगा वास्तों में एक निवेशा की यह भी नहीं बता सकता कि टाइकों की पिछली कमाई क्या थी 1999 में अमेरिकी परतिबुती और विनिमे आयोग द्वारा एक लेखा समिक्षा के बाल टाइकों ने 1998 के खर्चों में 257 मिलियन डॉलर को मोरन शुलकों से जोड़ दिया जिसका अर्थ है कि उन गहर बकाया लागतों की वास्तों में उस वर्ष भी पुन्रावर्ती हुई थी उसी समय कमपनी ने अपने मूल रूप से 1999 के कामों को फिर से शुरू कर दिया जिससे मोरन 929 मिलियन डॉलर तक गिर गया जबकि चिला 507 मिलियन डॉलर तक पहुँच गया था टाइकों सपस्टर रूप से आकार में बढ़ रहा था लेकिन क्या यह अधिकलाब दाइक था यह बात कोई बाहरी व्यक्ती सुरक्षित रूप से नहीं बता सकता था निशकर्स वितिय वर्स 2002 में टाइकों को 9.4 बिलियन डॉलर का नुक्सान हुआ स्टोप जो वर्स 2001 के अंत में 8.90 डॉलर पर बंद हुआ था 2002 में 17.08 डॉलर पर लुडग गया जो 12 महिनों में 71.3 की स्पष्टहानी थी सुआवलम बीन नावालिम 10 जनवरी 2000 को अमेरिका ओनलाइन इंक और टाइम वार्नर इंक ने घोष्टना की कि वे शुरू में 156 बिलियन डॉलर के मुल्यवाले सोधे में विले करेंगे 31 दिसंबर 1999 तक एवल के पास संपत्ती में 10.3 बिलियन डॉलर थे और पिछले 12 महिनों में इसका राजसव 5.7 बिलियन डॉलर था दूसरी और टाइम वार्नर के पास संपत्ती 51.2 बिलियन डॉलर और राजसव 27.3 बिलियन डॉलर था टाइम वार्नर एक को छोड़कर किसी भी माप से एक बहुत बड़ी कमपनी थी जो था अपने स्टाक का मुल्यांकन क्योंकि अमेरिका ओनलाइन ने इंटरनेट उद्ध्योग में निवेश करके निवेशकों को चौका दिया था लेकिन इसके शेर ने अपनी कमाई में 164 गुना की बढ़ोतरी दर्ज की है ताइम वारनर के स्टोक केवल टीवी, फिल्में, संगीत और पत्रिकाओं का लगवग 50 गुना कमाई के साथ बेचा गया सोदे की गोशना करते हुए दोनों कमपनियों ने इसे समानों का रणनितिक विले कहा ताइम वारनर के अद्यक्स गेराल्ड एम लेविन ने गोशना की कि एवल टाइम वारनर से जुड़े सभी के लिए आवसर असीम है सभी के लिए उन्होंने कहा जो इसके शेर धारक हैं उनके लिए भी उन्वादीपूर्ण तरीके से उनके स्टोक को अंतते इंटरनेट डारलिंग का कैच मिल सकता था इसके लिए टाइम वारनर के शेर धारकों ने इस सोदे को भारी मनजूरी दी थी लेकिन उन्होंने कुछ बातों के अंदेखी की है जो ये है पहली यह बराबरी का विले अमेरिका ऑनलाइन के शेर धारकों को चैंट कमपनी का 55 परतिसर देने के लिए डिजाइन किया गया था बले ही टाइम वारनर 5 साल बढ़ा था दूसरा तीन साल में दूसरी बार अमेरिकी परतिबूती और विने में आयोग जांस कर रहा था कि क्या अमेरिका ऑनलाइन विपनन लागतों के लिए अनुचित रूप से जिम्मेदार है तीसरा अमेरिका ऑनलाइन की कुल संपत्ति का लगबग आधा यानी 4.9 बिलियन डॉलर का उपलब्द सेल फोर एक्विटी एक्विटी परतिबूतियों से बना था यदि सारोजनिक रूप से कारोबार करने वाले टेकनोलोजी शेयरों की कीमते गिर गई तो इससे कमपनी के परी संपत्ति आधार का बहुत अधिक नुकसान हो सकता है निशकर्ज 11 जनवरी 2001 को दोनों कमपनियों ने अपने विले को अंतिम रूप दिया एवल टाइम वार्नर इंक ने 2001 में 4.9 बिलियन डॉलर को दिये और एक निगम द्वारा दर्ज किये गए अब तक के सबसे गिनोने नुकसान में शामिल 2002 में एक और 98.7 बिलियन डॉलर का नुकसान हुआ अधिकांस नुकसान अमेरिका ओनलाइन के मुल्या को लिखने से हुआ 2002 के यांता तक जिन शेयर धारकों के लिए लेविन ने ऐसी मित अवसरों की भविश्यवानी की थी उनके पास अपने शेयरों के मुल्या में लगबग 80% नुकसान दिखाने के अलावा कुछ नहीं था क्या आप किंडन गार्डन में निवेश कर सकते हैं 20 मई 1999 को ईटोईज इंक ने अपने स्टोक का 8% हिस्सा जनता को बेश दिया वाल स्ट्रीट के सबसे परतिस्टित निवेश बैंकों में से चार गोल्ड मैन, साक्स एंड कमपनी, बैको स्टोन, राबर्टसन, स्टीफन्स, डोनाल्डसन, लोफिकन और जेनरेट और मेरी लिंच एंड कमपनी जो 20 डॉलर पर 83,20,000 डॉलर के शेयरों से कम है कारोबार के पहले दिन में 46.525 डॉलर पर 282.8% की बढ़त के साथ स्टोक तेजी से बढ़ा उस कीमत पर ईटोईज का बाजार मुले 7.8 बिलियन डॉलर था उस कीमत के लिए खरीदारों को किस तरह का व्यवसाई मिला पिछले वर्स में ईटोईज की बिकरी में 42.61% की व्रदी हुई और इसने अकेले पिछली तिमाही में 55,000 ग्राहक नहीं जोड़ी लेकिन अपने 20 महीनों के कारोबार में इट आइस ने कुल 30.6 मिलियन डॉलर की विकरी की थी जिस पर उसने 30.8 मिलियन डॉलर का शुद घाठा दिखाया था जिसका आर्थ था हर डॉलर के खिलोने को बेचने के लिए 2 डॉलर खर्च कर रहा था IPO Prospectus ने भी यह खुलासा किया कि E-Toys एक और आनलाइन ओपरेशन Baby Center Inc. जो प्राप्ट करने के लिए ओफर के कुछ आईका उप्योग करेगा जिसने पिछले वर्स की तुलना में 4.8 मिलियन डॉलर में 4.5 मिलियन का नुकसान उठाया था और E-Toys अपने प्रबंदन के लिए भविशे में जारी करने के लिए सामन्ने स्टोक में 4.6 मिलियन शेयर 4.6 मिलियन शेयर आरक्षित करेंगे इसलिए अगर E-Toys ने अभी पैसा कमाया है तो उसके शुद आए को 102 मिलियन शेयरों के बीच नहीं बलकि 143 मिलियन के बीच भी भाजित करना होगा जो भविशे की कमाई को प्रती एक तियाई से कम करके करना होगा तैइस आर के साथ E-Toys की तुलना चौकाने वाला है पुरू प्रती तीन महिनों में तैइस आए ने शुद आये में 27 मिलियन डोलर कमाई थे और एक पूरे वर्ष में E-Toys की तुलना में 70 गुना अधिक माल बेचा था और फिर भी शेयर बाजार टोईज आर की तुलना में लगबग 2 बिलियन डोलर अधिक है निसकर्च 7 मार्च 2001 को सारोजनी कंपनी के रूप में अपने संक्षिप्त जीवन में 398 मिलियन डोलर से अधिक का शुद गाटा उठाने के बाद दिवालियापन शुरक्षा के लिए E-Toys ने मामला दर्च किया स्टार्ट जो अक्तुवर 1999 में 86 डॉलर परती शेयर के स्टर पर था आखिरी बार एक पैसे के लिए कारोबार किया गया था धन्यवाद हिंडी ओडियो बुक डोट कॉम आपका दिन शुब हो दा इंटेलिजेंट इन्वेस्टर अध्याए 18 कंपनियों के आठ जोडों की तुलना जो चीज है वह वही है जो होगी और जो किया जाता है वह वह है जो किया जाएगा और सुर्य के नीचे कोई नई चीज नहीं है क्या कोई ऐसी चीज है जिसके बारे में यह कहा जा सकता है कि देखें यह नया है यह तो पहले से पुराने समय का है जो हमारे सामने है द्रम गरंद बता दें कि ग्राहम ने क्लासिक राइट अब तकनिक का उप्योग करते हुए आठ जोड़ी कमपनियों का क्लासिक राइट अब किया है जिसे करने के लिए उन्होंने कोलंबिया बिजनस स्कूल और New York Institute of Finance में अपने व्याख्यान में बीड़ा उठाया था ध्यान रखें कि ये शारांस निर्दिष्ट समय पर ही इन शेरों का वर्णन करते है सस्ते स्टाक बाद में अत्यादिक महेंगी हो सकते थे और महेंगी स्टोक सस्ते हो सकते थे अपने जीवन के किसी बिंदू पर लगबग हर शेर एक सोदा है एक और समय पर यह महेंगा होगा यद भी अच्छी और बूरी दोनों परकार की कमपनिया है लेकिन अच्छे स्टोक जैसी कोई चीज नहीं है केवल अच्छे स्टोक की कीमते हैं जो आते हैं और जाते हैं पेर वन सिस्को एंड सिस्को 27 मार्च 2000 को सिस्को सिस्टम इंक दुनिया का सबसे मुल्यवान निगम बन गया था क्योंकि इसके शेर ने कुल मुल्य में 548 बिलियन डॉलर की कमाई की सिस्को जो उपकरण बनाता है जो इंटरनेट पर डेटा को निगधेशित करता है जिसने पहले पहल अपने शेरों को 10 साल पहले जन्ता को बेचा था यदि आपने प्रारंबिक पेशकर्ष में सिस्को का स्टॉक खरीदा था और उसे रखा था तो आपको एक पागल व्यक्ति द्वारा बनाई गई टंकन तुरूटी से लाब होगा एक लाग तीन अजार शस्ट सो स्तानमे परतिसत या दो सो सत्रा परतिसत उस्ट वार्सिक रिटर्ण अपने पिछले चार राजकोश यतिमाईयों में सिस्को ने राजसों में 17.9 बिलियन डॉलर और कमाई में 2.5 बिलियन डॉलर का उत्पादन किया था यह स्टाउक 219 गुना सिस्को की शुद आए पर कारोबार कर रहा था जो कि एक बड़ी कमपनी के लिए सबसे अधिक मुल्य आए अनुपात में से एक था तब सिस्को कॉर्परेशन जो संस्ता कदर सोयों में बोजन क्या पूर्टी करती थी जो इस कारोबार को तीस वरसों से सारवजनी रूप से करती आ रही थी अपनी पिछली चारती माईयों में सिस्को ने 17.7 बिलियन डॉलर राजसों की सेवा की सिस्को की तुलना में लगबग 20% अधिक लेकिन शुद आहे में किवल 457 मिलियन डॉलर जो 11.7 बिलियन डॉलर के बाजार मुल्य के साथ सिस्को के शेरों ने 26 गुना आए पर कारोबार किया जो की बाजार के ओसत पी ई या नुपात से 31 अंग नीचे था एक ठेट निवेशक के साथ सब्द संग का खेल शायद इस तरह से चला होगा प्रशन जब मैं सिस्को सिस्टम कहता हूँ तो आपके दिमाग में कौन से चीज़ें आती है उत्तर इंटरनेट, भविशेका उद्योग, महान स्टॉक, गरम स्टॉक, हदी इससे पहले कि यह और अधिक बढ़ जाए, क्या मैं कुछ खरीच सकता हूँ प्रशन और सिस्को कॉर्परेशन के बारे में उत्तर, विवरन ट्रकों, स्लापी जोईज, शेफर्ड पाई, स्कूल लंस, हस्पताल का खाना आदी ओ, धन्यवाद, मैं अब भूका नहीं हूँ यह अच्छी तरह से स्थापित है, कि लोग अक्सर बड़े पैवाने पर, भावनात्मक इमेजरी के आधार पर, शेरों को एक मानसिक मुल्य परदान करते हैं जो की कमपनिया पैदा करती है, लेकिन बुद्धी मानने वेशक हमेशा गहराई से देखता है, यहां सिसको और सेसको के वित्य वक्तव्यों में संदेज जनक बात नजर आई है पहली, राजस्व और आई में सिसको की अधिकांस प्रदी अधिक रहनों से हुई अकिले सितंबर के बाद से, सिसको ने 11 अन्य कमपनियों को खरीदने के लिए 10.2 बिलियन डॉलर का बुक्तान किया था इतनी चल्दी, एक साथ इतनी सारी कमपनियों को कैसे मनाया जा सकता है इसके अलावा, पिछले 6 महीनों में, सिसको की आई का लगवक, एक दियाई अपने व्यावसायों से नहीं आया था बलकि इसके अधिकारियों और करमचारियों द्वारा प्रयोग किये जाने वाले स्टोक विकलपों पर कर कम होने से सिसको ने 5.8 बिलियन डॉलर का निवेश प्राप्त किया था फिर 6 बिलियन डॉलर और अधिक खरीदा क्या यहें इंटरनेट कमपनी थी या म्यूचिल फंड क्या होगा अगर उन निवेशों ने उपर जाना बंद कर दिया दूसरा सिसको ने भी इसी अवदी में कई कमपनियों का अधिक रेंग किया था लेकिन केवल 130 मिलियन डॉलर का बुटतान किया सिसको के इंसाइडर्स के लिए स्टोक आप्शन कुल मिलाकर केवल 1.5% शेयर बकाया है बजाए सिसको में 6.9% के यदि अंदरूनी सुत्रों ने अपने विकल्पों को भुनाया तो सिसको की परती शेयर आए सिसको की तुलना में बहुत कम होगी और सिसको ने अपने 13.8 लावांस को 9 सेंट से एक शेयर पर 10 तक बढ़ा दिया था सिसको ने कोई लावांस नहीं दिया अंत में जैसा के वाटन के वित प्रोफेसर जेरेमी सी एगल ने कहा सिसको जैसी कोई भी कमपनी कभी भी इतनी तेजी से नहीं बढ़ पाई कि 60 डोलर से उपर की कीमत आए अनुपात को उचित्य देने में सक्षम हो जो अकेले 200 से अधिक P.E. अनुपात थे एक बार एक कमपनी जब विशाल बन जाती है तो इसका विकास धिमा होना चाहिए एक कमपनी एक विशाल काई हो सकती है या यह एक विशाल P.E. अनुपात के लाइक हो सकती है लेकिन दोनों एक साथ नहीं हो सकते जल्द ही सिस्कों के रत के पईयों को बंद कर दिया गया सबसे पहले 2001 में उन अधिक रेणों में से कुछ को पुनर गठन करने के लिए 1.2 बिलियन डॉलर का शुलकाया अगले दो वर्सों में उन निवेश पर 1.3 पर तिसद का नुकसान हुआ 2000 से 2002 तक सिस्कों के शेयर ने अपने मुल्या का तीन चोथाई हिस्सा खो दिया इस भी सिस्कों ने मुनाफ़े को कम कर दिया और इसी आउधी में स्टोक में 57 पर तिसद की बढ़ोतरी हुई 3.2 याहू और यम 30 नवंबर 1999 को शुरू होने के बाद से याहू इंक का स्टोक 212.56 डॉलर पर बंद हुआ जो पिछले साल इसी समय 89.6 पर तिसद पर था 7 दिसंबर तक स्टोक में 5 ट्रेडिंग दिनों में 348 डॉलर या 63.6 पर तिसद का लाब पराप्त हुआ था याहू साल के अंत तक 31 दिसंबर को 432.6 डॉलर पर बंद हुआ एक ही महिने में स्टार्क दोगने से अधिक हो गया था याहू का कुल बाजार मुले जो 114 अरब डॉलर तक महुचा वह लगबग 28 बिलियन डॉलर अधिक था पिछली चारती माईयों में याहू ने राजसो में 433 मिलियन डॉलर और शुद आए में 37.9 मिलियन डॉलर की रैंकिंग की थी इसलिए याहू का स्टार्क अब 263 गुना राजसो और 3264 गुना कमाई पर था याहू इतना क्यों कमा रहा था 30 नवंबर को बाजार बंद होने के बाद स्टेंडर्ड एंड पूर्स ने गोश्टा की कि यह याहू को जोड़ेगा अपने S&P 500 इंडेक्स के साथ 7 दिसंबर तक इंडेक्स पंड और अन्य बड़े निवेश्कों के लिए एक अनिवारिया होल्डिंग और मांग में अचानक ब्रदी से स्टोप को अधिक से अधिक ऐस्ताई रूप से चलाने के लिए सुनिश्चित की आगया था कम से कम ऐस्ताई रूप से याहू के 90% शेर के साथ करमचारियों उद्धम पूंजी फर्मो और अन्य परतिबंदित धारकों के हाथों में स्टोप बंद हो गया है इसके शेरों का कुछ ही हिस्सा व्यापार कर सकता है इसलिए हजारों लोगों ने स्टोप केवल इसलिए खरीदा क्योंकि वे जानते थे कि अन्य लोगों को इसे खरीदना होगा जहां पर वस्तु की कोई किमत नहीं है इस बीच यम पेपसिको का एक पूरों विभाजन जिसमें हाजारों केंट की फ्राइज चिकन, पीजा हट और टेको बेल भोजनालियों का संचालन होता है पिछले चारती माहियों से राजसो में आठ बिलियन डॉलर का उत्पादन किया था जिस पर इस ने 633 बिलियन डॉलर कमाई यह याहू के आकार से 17 गुना से अधिक है फिर विवर्स 1999 के अंत में यम का शेयर बाजार मुले केवल 5.9 बिलियन डॉलर था या याहू के 1900 हिस्से का कैप्टलाइजेशन था उस कीमत पर यम का शेयर केवल 9 गुना अधिक आए और यह 73 पर 30 लाब पर इसके राजसों को बेच रहा था जैसा कि ग्राहम का कहना था कम समय में बाजार एक वोटिंग मशीन है लेकिन लंबे समय में यह एक वजन तोलने वाली मशीन है याहू ने अल्ब कालिन लोग प्रियता परतियोगिता जीती लेकिन अंत में यह कमाई की बात है और याहू मुश्किल में था एक बार फिर बाजार ने वोट देना बंद कर दिया और वजन करना शुरू कर दिया तराजु यम की और जुब गया 2002 के दोरान इसका स्टॉक साल 2000 से 25.4 परतिसद बढ़ा जबकि याहू ने 92.4 परतिसद संचाई रूप से खो दिया पेर 3 कॉमर्स वन एंड कैपिटल वन मई 2000 में कॉमर्स वन एंक पिछले जुलाई से केवल सारोजनेक रूप से कारोबार किया गया था अपनी पहली वार्षिक रिपोर्ट में कमपनी ने केवल 385 मिलियन डॉलर की संपत्ति दिखाई और कुल राजसों में केवल 34 मिलियन डॉलर पर 63 मिलियन डॉलर का शुद घाटा तरज किया इस माइनस क्यूल कमपनी का स्टॉप अपने आईपियो के बाद से लगवग 900 परतिसत बढ़ गया था जिसका कुल बाजार पूंजी करन 15 बिलियन डॉलर था क्या यह ज़्यादा था हाँ हमारे पास एक बड़ी मार्केट कैप है कॉमर्स वन के मुख्य कार्यकारी अदिकारी मार्क हाफ मैन ने एक साक्षादकार में कहा लेकिन हमारे पास खेलने के लिए एक बड़ा बाजार है हम एविस वसनिय मांग को देख रहे हैं विशलेशकों को उमीद है कि इस साल हमें 104 मिलियन डॉलर का राजसो पराप्त होगा क्योंकि अतीद में हम ऐसी अपेक्षियों को पार कर चुके हैं हाफ मैन के जबाब से दो बाते निकलती है पहली चुकि कॉमर्स वन पहले ही बिकरी में परते एक डॉलर पर दो डॉलर खो रहा था जैसा कि विशलेशकों की उमीद है अगर यहे अपने राजसो को बढ़ा देता है तो क्या यहे और भी बड़े पैमाने पर पैसे नहीं खोईगा दूसरा कॉमर्स वन अतीद में उमीदों से ज़्यादा कैसे प्रदान कर सकता था और कौन सा अतीद यहे पूछे जाने पर कि क्या उनकी कमपनी कभी लाब कमाएगी हापमेन के पास जवाब तयार था कोई सवाल नहीं है कि हम इसे एक लाबदाएक वेफसाई में बदल सकते हैं हम 2001 की चोथी तीमाही में लाबदाएक बनने की युजना बना रहे हैं एक साल के विशलेशकों ने हमें राजसव में 250 मिलियन डॉलर से अधिक बनाते हुए देखा है फिर से उन विशलेशकों पर आते हैं मुझे इन स्त्रों पर कमर्स वन पसंद है क्योंकि यह एक करीबी परतियोगिता की तुलना में तेजी से बढ़ रहा है जिसका स्टोक भी लगबग 400 गुना राजसों पर कारोबार कर रहा था जिन सेट सिंग वासेर स्टीन पेरलो निवेश बैंक के एक विशलेशक ने कहा अगर ये वरदी दर जारी रहती है तो कमर्स वन 2001 में 60 से 70 गुना जादा विकरी पर होगा दूसरी और कैपिटल वन फाइनेंसियल कॉर्परेशन मास्टर कार्ड और वीजा क्रेडिट कार्ड जारी करने वाला था जुलाई 1999 से मई 2000 तक इसके शेयर में 21.5% की गिरावट आई फिर भी कैपिटल वन में उल संपती 12 मिलियन डोलर थी और 1999 में 363 मिलियन डोलर की कमाई की लगबग 7.3 मिलियन डोलर के बाजार मुलेके साथ शेयर 20 मुना कैपिटल वन की शुद कमाई पर बेचा गया कैपिटल वन में सबकुस ठीक नहीं था कमपनी ने रिन से अपने बंधार को मुश्किल में बढ़ाया था भले ही यह खराब हो भले ही डिफाल्डर दरें मंदी में उठ रही हो लेकिन इसके शेयर की कीमत कम से कम संभावित परेशानी के कुछ जोकिम को दर्शाती है आगे क्या हुआ 2001 में कॉमर्स वनने राजसों में 409 मिलियन डोलर उत्पन किये दुर्भाग्य से इसके राजसों पर हर शेयर पर लाल रंग का 2.6 बिलियन डोलर या 10.30 बिलियन डोलर का शुद नुक्सान हुआ दूसरी ओर कैपिटल वनने 2000 से 2002 की तुल्णा में शुद आए में लगवग 2 बिलियन डोलर कमाए इसका स्टॉक उन तीन वर्षों में 38% नीचे चला गया पूरे शेयर वाजार की तुल्णा में कोई दूसरा इतना बत्तर नहीं था हलांकि कॉमर्स वन ने अपने मुल्या में 99.7% खो दिया हाफ मैन और उनके लैप डॉग विशलेस्टों को सुनने के बजाए वियापारियों को कॉमर्स वन की वारसिक रिपोर्ट में 1999 के लिए इमानदार चेताउनी दी जानी चाहिए हम कभी लाबदाएक नहीं रहे हम बविशे के लाब के लिए शुद्ध नुकसान उठाना चाहते हैं और हम कभी भी लाबदाएक नहीं हो सकते हैं पेर चार पाम और त्रीकॉम दो मार्च दो हजार को डेटा नेटवर्क कमपनी त्रीकॉम कोर्परेशन ने अपने पाम इंक का 5% हिस्सा जन्ता को बेश दिया पाम के पास सेश बचे 95% शेयर अगले कुछ महिनों में त्रीकॉम के शेयर दारकों को मिल जाएंगे त्रीकॉम के परतेक शेयर के लिए निवेशकों को पाम के 1.525 शेयर प्राप्त होंगे तो ऐसे दो तरीके थे जिन से आप पाम के 100 शेयर प्राप्त कर सकते थे IPO में अपने तरीके से कोहनी लगाने के कोशिश करके या 3 कॉम के 66 सेयर खरीद कर और तब तक परतिक्षा करें जब तक कि मूल कमपनी बाकी पाम स्टोक वित्रित नहीं कर देती है पर तेक 3 कॉम शेयर के लिए पाम के डेड़ शेयर प्राप्त करने के लिए आपके पास नई कमपनी के अगर 100 सेयर हैं तो आपके पास आभी 3 कॉम के 66 सेयर होंगे लेकिन कुछ महिनों का इंतजार कौन करना चाहता था जबकि 3 कॉम सिसको जैसे विशाल परतिदवन्दियों के खिलाब संगर्स कर रहा था पाम हाथ में डिजिटल आयोजगों के स्पेस में अगरनी था तो पाम का स्टोक 38 डॉलर के अपने परस्ताओ मुल्य से 95.06 डॉलर पर बंद हुआ जो 150 पर 30 पर तर्थम दिन का रिटर्न था इसे पिछले 12 महिनों में पाम ने अपनी आमदनी के 1350 गुना से अधिक का मान रखा था उसी दिन त्रीकॉम का शेयर मुल्य 104.13 डॉलर से गिर कर 81.81 डॉलर हो गया पाम की कीमत को देखते हुए उस दिन त्रीकॉम को कहां बंद करना चाहिए था अंक गनित आसान है पहला प्रतेख थ्रीकॉम शेयर पाम के 1.525 शेयर प्राप्त करने का अहकदार था दूसरा पाम का प्रतेख शेयर 95.6 डॉलर पर बंद हुआ तीसरा 1.525 गुना 9.06 डॉलर बराबर 144.97 डॉलर पाम में इसकी हिस्सेदारी के आधार पर इसका प्रतेख थ्रीकॉम का हिस्सा इसके लाइक था इस प्रकार 81.81 डॉलर पर व्यापारी कहे रहे थे कि सभी थ्रीकॉम के अन्य व्यवसाय संयुक 63.16 डॉलर परतिश शेयर या कुल सुन्य से 22 बिलियन डॉलर मुल्यके थे इतिहास में शायदी कभी कीसे शेयर की कीमप इससे जदा बेवकुफी से भरी गई थी जैसा कि थ्रीकॉम वास्तों में सुन्य से 22 बिलियन डॉलर के बराबर नहीं था पाम वास्तों में 1350 गुना आए के लाइक भी नहीं था 2002 के अन्त तक दोनों स्टॉक हाई टेक मंदी में करा रहे थे लेकिन यह पाम के शेयर दार्ग थे जो वास्तों में स्मेक टाउन हो गए थे क्योंकि उन्होंने पहली बार में खरीदने पर सभी सामन्य ग्यान को छोड़ दिया था पेर पांच साल 2000 के शुरुवाद CMGI इंक दमाके के साथ हुई थी क्योंकि 3 जनवरी को स्टोप ने 163.22 डॉलर कमाई थे एक कंपनी इंटरनेट इंक्यूबेटर ने ऑनलाइन कारोबार की एक किस्म में स्टार्ट अप फर्मों को विट पोशित और अधिक रहित किया था उसमें एसे शुरुवाती सितारे जैसे कि दागलोब.com और लाइकोस आदी थे वित वर्स 1998 में जैसा कि इसका स्टोप 98 सेंट से बढ़कर 8.52 डॉलर हो गया CMGI ने 53.8 मिलियन डॉलर खर्च करके इंटरनेट कंपनियों में पूरे या अंशिक दाओ लगाए वितिय वर्स 1999 में इसके स्टाक के रूप में 8.52 डॉलर से 40.09 डॉलर तक सूट हुआ CMGI ने 104.7 मिलियन डॉलर का लक्षे हासिल किया और 1999 के आखरी 5 महिनों में क्योंकि इसके शेयर 137.47 डॉलर तक जूम किये गए CMGI ने अधिक रेंड पर 4.1 बिलियन डॉलर खर्च किये वस्तुत है सभी पैसे CMGI के निजी तोर पर खनन मुद्रा जिसके कीमत अब कुल 40 बिलियन डॉलर से अधिक है यह एक तरह का जादूई पैसा था जो CMGI का अपना उच्छ स्टोक चला गया जितना अधिक CMGI खरीदने का जोखिम उठा सकता है उतना ही अधिक इसका स्टोक हाई चला गया पहला स्टोक इस अभवा पर जाएगा कि CMGI उन्हें खरीद सकता है फिर एक बार CMGI ने उन्हें अधिक रेंड कर लिया क्योंकि इसका स्वामितव उनके खुद के स्टोक में चला जाएगा किसी को भी परवा नहीं थी कि CMGI ने नवींतम में इसके संचालन पर 127 मिलियन डॉलर का नुकसान किया है वेबस्टर मैसाचियोसेट में डाउन टाउन CMGI के मुख्याले से 70 मील डक्षन पस्चिमें एंडोवर में स्थित है जो कॉमर्स इंक का मुख्या कारियाले है 1999 में इसके शेरों में 23 परतिसत की कमी आई हलांकि इसके शुद आई 89 मिलियन डॉलर थी जो 1998 के स्टर से केवल 7 परतिसत नीचे गिर गई CGI ने 4 परतिसत से अधिक के लावांश का बुख्तान किया 870 मिलियन डॉलर के कुल बाजार मुल्या के साथ CGI स्टोक 10 गुना से कम पर कारोबार कर रहा था और फिर अचानक सब कुछ उलट हो गया CMGI का जादूई पैसा मीरा गो राउंड रुका हुआ है इसके डौट कॉम शेरों की कीमत में प्रदी बंद हो गई फिर सीदे नीचे चले गई अब वो उन्हें लाव के लिए बेचने में सक्षम नहीं CMGI को अपनी कीमत के लिए हिट के रूप में अबना नुकसान उठाना पड़ा कमपनी ने 2000 में एक पॉइंट चार बिलियन डॉलर और 2001 में पांस पॉइंट पांस बिलियन डॉलर और 2002 में लगबग पांसो मिलियन डॉलर से अधिक हो दिया इसका स्टाक 2000 की शुरुआत में 163.22 डॉलर से बढ़कर वरस 2002 के अंता तक 98 सेंट तक 99.4% का नुकसान हुआ हालांकि पुरानी सीजियाई बॉरिंग ने स्टित आई को कम करके रखा और इसका स्टोक 2000 में 8.5% 2001 में 43.6% और 2002 में 2.7% पर बढ़ा हुआ जिससे 60% संचाई लाव हुआ पेर 6 बाल एंड स्टेकर 9 जुलाई से 23 जुलाई 2002 के बीच बाल कॉर्प का स्टोक 43.69 डॉलर से गिरकर 33.48 डॉलर पर आ गया 24 पर तिससत के नुकसान के साथ कमपनी 1.9 बिलियन डॉलर के स्टोक मारकेट मुले पर आ गई थी उन्हीं दो हफतों में स्ट्राइकर कॉर्परेशन के शेयर 49.55 डॉलर से गिरकर 45.60 डॉलर पर आ गई इसी के साथ 38 पर तिससत की गिरावट के साथ स्ट्राइकर की कुल कीमत 9 बिलियन डॉलर हो गई इन दोनों कमपनीों ने इतने कम समय में इतना मुल्य क्या वास्तों में कमाया अर्थोपेडिक परत्यारोपन और सर्जिकल उपकर्ण बनाने वाले स्ट्राइकर ने उन दो हफतों के दोरान एक प्रस्वे के अपती जारी की 16 जुलाई को स्ट्राइकर ने गोशना की कि दूसरी तिमाही में इसकी विक्री 15 परतिसद बढ़कर 734 मिलियन डॉलर हो गई जबकि कमाई 31 परतिसद बढ़कर 86 मिलियन डॉलर हो गई थी अगले साल स्टॉक 7 परतिसद तक बढ़ा फिर राइड डाउन डाउन हिल उडग गया फलो और सबजियों के डिबाबंदी के लिए इस्तेमाल किये जाने वाले परसिद बाल जार के मूल निर्माता बॉल अब ओध्योगी कराकों के लिए दादू और प्लास्टिक की पैकिजिंग करते हैं उन दो हफ़तों के दोरान बॉल ने कोई प्रक्षवेगे अप्ति जारी नहीं की थी 25 जुलाई को हलांकि बाल ने बताया कि इसने दूसरी तिमाई में एक मिलियन डोलर की बिकरी पर 50 मिलियन डोलर कमाई थे जिससे एक साल पहले इसी अवदी में शुद आए में 1.3 की परदी हुई थी यहे अपनी कमाई को 4 तिमाईयों में 152 मिलियन डोलर तक ले गया इसलिए यह स्टाउक बाल कमाई से सिर्फ 12.5 गुना कारुबार कर रहा था और 1.1 बिलियन डोलर के बुक मुल्य के साथ आप 17 गुना स्टाउक खरीद सकते हैं स्टाउकर का बुक मुल्य 570 मिलियन डोलर था इसलिए कमपनी पिछले 12 महिनों में अपनी कमाई के 30 गुना से कई गुना मोटी कमाई पर कारोबार कर रही थी और इसकी बुक वेल्यू लगबग 16 गुना जादा थी दूसरी ओर 1992 से 2001 के अंतर तक स्टाउकर की कीमत 18.6% सालाना बढ़ी थी जिससे इसका लाभाश प्रतिव वर्स लगबग 21% बढ़ गया था और 2001 में स्टाउकर ने भविश्य के विकास के लिए आधार बनाने के लिए अनुसंधान और विकास पर 142 मिलियन डोलर खर्च किये थे तब क्या इन दोनों शेरों में गिरावट आई थी 9 जुलाई और 23 जुलाई 2002 के बीच जैसा की वर्ड कौम ने दिवालिये पन में उलट फेर किया डाउ जोन्स इंडस्टियल एवरेज 9,09.09 से गिरकत 7,702.34 जो की 15.3% पर नीचे आ गया था बॉल और स्ट्राइकर की अच्छी खबरें बुरी सुर्कियों और गिरते बाजार में खो गई जिसने इन दोनों शेरों को अपने साथ ले लिया हालांकि बॉल स्ट्राइकर की तुल्दा में कहीं अधिक सस्ते में समाप्त हो गई यहां सबक यह नहीं है यह अच्छे दामों के लिए बड़ी कीमते बना सकते हैं बॉल दो हजार दो में 21.19 डॉलर परती शेर पर समाप्त हुए जो जुलाई के निचले हिस्टे से 53 परतिसद उपर थी स्ट्राइकर ने 47 परतिसद की बढ़ोतरी के साथ 67.12 डॉलर पर साल समाप्त किया हर बार एक समय में मुल्य और विकास टॉप समान रूप से बिकरी पर जाते हैं आप किस विकल्प को पसंद करते हैं यह काफी हद तक आपके सुएं के व्यक्तितों पर निर्भग करता है लेकिन प्लेट के दोनों और मौल भाव किया जा सकता है पेर साथ नोर्टल एंड नोर्टेक फाइबर ऑप्टिकल उपकर्ण बनाने वाली कमपनी नोर्टल नेटवर्क्स के लिए 1999 की वार्सिक रिपोर्ट में दावा किया गया था कि यह आर्थिक रूप से एक स्वर्णिम वर्स था फरवरी 2000 तक 150 बिलियन डॉलर से अधिक के बाजार मुले पर नोर्टेल के स्टॉक ने कमाई के 87 सी गुना पर कारोबार किया वाल्ट स्टीट के विसलेसकों का अनुमान है कि कमपनी साल 2000 में उत्वादन करेगी वह अनुमान कितना विस्वसनिय था नोर्टेल ने बकाया खातों में जिन ग्रहकों को बिक्री की थी जिनोंने अभी तक बिल का बुक्तान नहीं किया था उन्होंने एक वर्स में एक बिलियन डॉलर का बुक्तान किया था कमपनी ने कहा कि वरदी 1999 की चोती तिमाई में बढ़ी हुई बिक्री से प्रेरित थी हालांकि इन्वेंट्रीज भी एक कोईट दो बिलियन डॉलर से गुपारा हो गई थी जिसका मतलब है कि नोर्टेल उन उपकरणों की तुलना में तेजी से उत्पादन कर रहे थे जो बढ़ी हुई बिक्री को अन्नोड कर सकते थे इस बीच नोर्टेल के लोंग टरम रिसिवेबल बिलो ने अभी तक बहु वर्षिय अनुबंदों के लिए बुपतान नहीं किया था 519 मिलियन डॉलर से 1.4 मिलियन डॉलर पर उच्छाल गया और नार्टल के लिए लागतों को नियंतित करने के मुश्किल समय आ रहा था जिसकी बिक्री सामाने और परशासने को गया या ओवर हेड़ खर्च 1997 में राजसो का 17.6% से बढ़कर 1999 में 18.7% हो गया था यह नार्टेक इंक की ही था जो ग्लेमर स्पेक्टरम के मंद चोर पर सामान का उत्पादन करता है विनाईल साइडिंग, डॉर चाइम्स, एकजास्ट फैन, रेंज हूट्स, ट्रेस कॉमपेक्टर आदी 1999 में नार्टेक ने शुद बिक्री में 2 बिलियन डॉलर में 49 मिलियन डॉलर कमाए 1997 में बिक्री की 1.1 मिलियन डॉलर के शुद आए में 21 मिलियन डॉलर से ज़्यादा लाब कमाया जो नार्टेक के लाब मार्जन का 1.9 के साथ लगबग एक तियाई बढ़ गई थी जिससे नार्टेक ने राजसो के 19.3% से 18.1% तक ओवर हेड खत्म कर दिया था निश्पक्षता से कहा जाए तो नार्टेक का अधिकांस विस्तार अन्य कमपनियों को खरीदने से आया था बलकि आंत्रे की विकास से नहीं नार्टेक के पास 1.1 मिलियन डॉलर का रेंड था जो एक छोटी सी फर्म के लिए एक बड़ा भार था लेकिन फर्वरी 2000 में नार्टेक के शेर की कीमत 1999 में अपनी कमाई से पांस गुना थी जो निराशावाद में एक स्वस्थ खुराक जैसी थी दूसरी और नार्टेल की कीमत आने वाले साल में 87 गुना हो सकती है यह आशावाद का एक बड़ा ओर्डोस था जब सभी ने ऐसा कहा और किया गया था तब उन्होंने कहा 1.30 डॉलर की कमाई के बजाए नारेल ने साल 2000 में परतिशेर 1.17 डॉलर खो दिया अंतमे 2002 में नास्टेल ने लाल निशान में 36 बिलियन डॉलर से अधिका खुन बहाया था दूसरी और नार्टेक ने 2000 में 41.6 मिलियन डॉलर 2001 में 8 मिलियन डॉलर और 2002 के पहले 9 महिनों में 55 मिलियन डॉलर कमाई इसका स्टॉक वर्स 2002 के अंतर तक 28 डॉलर के शेर से बढ़कर 45.75 डॉलर हो गया जन्वरी 2003 में नार्टेक के परवंदकों ने कमपनी को निजी कर लिया सारुजनिक निवेशकों से सभी शेर 46 डॉलर परती शेर पर खरीदे इस बीच नार्टेल का स्टॉक फर्वरी 2000 में 1.61 डॉलर से बढ़कर वर्स 2002 के अंतर तक 56.81 डॉलर पर बंद हुआ पेर आठ रेड हैट और ब्राउन शोज 11 अगस्त 1999 को रेड हैट इंक लिनेक सोफ्टेर के एक डेवलपर ने पहली बार जन्ता को स्टॉक बेचा रेड हैट रेड होट थे शुरुआत में 60 डॉलर की पेशकश की गई शेर 23 डॉलर पर कारोबार के लिए खुले और 26.031 डॉलर पर बंद हुआ एक ही दिन में 272 पर तिसद का लाब रेड हैट का स्टॉप पिछले 18 वर्सों में ब्राउन सूज से अधिक हो गया था 9 दिसंबर तक रेड हैट के शेर 4 महिनों में 143.13 डॉलर पर 1944 पर 30 तक हिट हुए ब्राउन शूज इस बीच जिसकी दोनों लेस एक साथ बंदी हुई थी 1878 में स्थाभित कमपनी बस्टर ब्राउन के जूते बनाती है और सेयुक्त राजे अमेरिका और कैनेडा में लगबग 1300 फूटवेर स्टोर चलाती है 11 अगस्त को ब्राउन शूज का स्टॉप 17.50 डॉलर परतिश शेयर था जो 9 दिसंबर तक घटकर 14.31 डॉलर हो गया 1999 में में ब्राउन शूज के शेयर 17.6 परतिशत आंक तक गिर गए यहां एक कूल नाम और गरम स्टॉप के अलावा रेड हाट के निवेशकों को क्या मिला 30 नवंबर को समाप्त होने वाले 9 महीनों में कमपनी ने राजस सो में 13 मिलियन डॉलर का उत्पादन किया जिस पर उसे 9 मिलियन डॉलर का शुद्ध घाटा हुआ रेड हाट का व्यावसाई सड़क के किनारे वाले डेलिकेट सेन की तुलना में मुश्किल से ही उससे बढ़ा था और बहुत कम आकरशक था लेकिन व्यापारियों जिने सोफ्टेर और इंटरनेट जैसे शबदों ने प्रेरित किया था ने 9 दिसंबर तक रेड हेट के शेयर का कुल मुल्य 21.3 बिलियन डोलर तक पहुँचा दिया पिछली तीन तिवाईयों में कमपनी के शुद विक्री में 1.2 बिलियन डोलर और कमाई में 32 मिलियन डोलर का उत्पादन किया था ब्राउन शू के पास लगबग डोलर नगद और अचल संपतियों के हिस्से थे बच्चे अभी भी बश्टर ब्राउन जूते खरीद रहे थे फिर भी 9 दिसंबर को ब्राउन शू के स्टोक का कुल मुल्य 261 मिलियन डोलर था बमुश्किल रेड हट का आकार भले ही ब्राउन शू के पास रेड हट के राजसों का 100 गुना था उस कीमत पर ब्राउन शू की वार्शिक आईका 7.6 गुना और इसकी वार्शिक आईका एक चोथाई से भी कम मुल्य था दूसरी ओर रेड हट का कोई लाब नहीं था जबकि इसका स्टोक इसकी वार्शिक विक्री से एक अजार गुना से अधिक पर विक रहा था रेड आट कमपनी ने लाल निशान को दबाई रखा और इसे जल्द ही शेर भी किया हलनकि ब्राउन शू ने अधिक मुनाफ़ा कमाया और इस तरह इसके शेर धरकों ने भी इन सवी से हमने क्या सिखा बाजार ने अलपाओदी में ग्राहम के सिदांतों की खिली उड़ाई थी लेकिन उन्हें हमेशा अंत में मान लेते हैं यदि आप किशे शेर को शुद्ध रूप से खरीते हैं क्योंकि इसकी कीमत बढ़ती जा रही है तो यह पूछने के बजाए कि अंतरनी हिट कंपनी का मुल्य बढ़ रहा है या नहीं इसके तुरंत बाद, बाद में आपको बेहत खेद होगा यह एक संभावना नहीं है, यह एक निश्चिंतता है धन्यवाद, hindi-audiobook.com आपका दिन शुब हो The Intelligent Investor, अध्याए 19, शेर धारक और परबंदन की लावांशनेती, hindi-audiobook.com सबसे खतरनाक ऐसत्य यह है कि सत्य थोड़े विक्रत होते हैं इंटेलेजेंट इन्वेस्टर का कोई भी अन्या हिस्सा, ग्राहम द्वारा इससे अधिक तेजी से नहीं बढला गया था पहले संस्करण में यह अध्याए एक में से एक था, जिसमें लगवग 34 प्रष्ट थे अपने अंतिम शंशोदित संस्करण के द्वारा मूल खंड, शेर दारकों के अधिकार, कार्पोरेट परबंदन की गुनमत्ता को पहचानने के तरीके और अंदरुनी सुत्रों और बहारी निवेशकों के बीच, हितों के टकराओ का पता लगाने वाली तकनिकों के बारे में बताता है हालांकि ग्राहम ने पूरी चर्चा को लाभांस के बारे में आठ से कम प्रष्टों पर वापस पूरा कर दिया ग्राहम ने अपने मूल तरक की तीन चोथाई से अधिक टोती क्योंकि दशकों के प्रवोधनों के बाद उन्होंने स्पस्ट रूप से उम्मीद छोड़ दी थी कि निवेशक कभी भी कॉर्परेट परवन्दकों के व्यवहार की निगरानी में कोई दिल्चस्पी नहीं लेंगे लेकिन गोटाले की नमेंतम महामारी जिसमें AOL, Enron, Global Crossing, Sprint, Tyco और World Cup जैसी प्रमुक फर्मों पर प्रवन्दकिय दुरुवेवार, Shady Accounting या Tax Maneware के आरोपों में एक स्पस्ट चेताउनी है कि ग्राहम के पहले शाष्वत सतरकता की आवशकता के बारे में चेताउनी पहले से कहीं अधिक महतपून है आईए वापस देखते हैं और आज की गटनाओं के परकाश में उनकी चर्चा करते हैं त्योरी बनाम प्रेक्टिकल ग्राहम ने अपने मूल पूस्तक की शुरुवात The Wester Age Business Owner की चर्चा करते हुए सिधान्त, स्टोक होल्डर एक वर्ग के रूप में दाजा है में बहुमत के रूप में कारिय करते हुए वे हायर एंड फायर परबंधन को अपने इच्छा से पूरी तरह से जुका सकते हैं लेकिन प्रेक्टिकल में ग्राहम कहते हैं शेयर धारक के पूर्ण वाश आउट है एक वर्ग के रूप में वे ने तो बुद्धिमान दिखते हैं और ने ही सतरक वे परबंधन जो भी सिफारिस करता है चाहे उस परबंधन का रिकोर्ड कितना ही भी खराब क्यों नहीं हो उनके लिए वे शेयप लीक फैशन में वोट करते हैं वसत अमेरिकी शेयर धारक को किसी भी स्वतंतर रूप से बुद्धिमान कारवाई के लिए प्रेरित करने का एक मातर तरीका उसके तहट एक पठाका विस्पोर्ट करके होगा हम विरोधा बासी तथ्ये को इंगित करने का विरोध नहीं कर सकते हैं जो लगता है कि भगवान ही अमेरिकी शेयर धारकों की तुलना में अधिक व्यवारिक व्यवसाई है ग्राहम चाहते हैं कि आपको कुछ बुनिया दी लेकिन ऐ विस्वस्निय रूप से गहरा ऐसास हो जब आपको स्टाक खरीकते हैं तो आप कंपनी के मालिक बन जाते हैं इसके प्रबंदक CEO तक सभी आपके लिए काम करते हैं इसके निदेशक मंडल को आपको जवाब देना चाहिए इसका कैश आपके पास है इसके व्यवसाई आपकी संपत्ती है यदि आपको यह पसंद नहीं है कि आपकी कंपनी का प्रबंदन कैसे किया जा रहा है तो आप यह मांग करने का अधिकार रखते हैं कि प्रबंदकों को निकाल दिया जाए निदेशकों को बदल दिया जाए या संपत्ती बेश दी जाए ग्रहम की गोष्णा के अनुसार स्टाक होल्डर्स को चागते रहना चाहिए इंटेलिजेंट मालिक आज के निवेशक ग्रहम के संदेश को भूल गए है उन्होंने अपना आधिकांस प्रयास स्टॉक खरीदने में वे बहुत थोड़ा बेचने में लगाया है निश्चित रूप से ग्रहम हमें याद दिलाते हैं कि स्टाक होल्डर बनने के उतने ही कारण है जितने के देखवाल और निर्ने लेने के लिए चाहिए होते हैं तो आपको एक बुद्धिमान निवेशक से एक बुद्धिमान मालिक बनने के लिए क्या करना चाहिए यह बताने से शुरू करते हैं कि इसके लिए केवल दो बुनियादी प्रशन है पहला क्या प्रबंदन या थोचित कुशल है? दूसरा क्या ओसत शेरधारक के हीतों को उचित मानेता मिल रही है? आपको अपने उद्ध्योग में समान कमपनियों से प्रतेक कमपनी की लाप प्रदता, आकार और प्रतिस परदा की तुलना करके प्रबंदन की डख्षता को नापना चाहिए क्या होगा यदि आप निशकर्ष निकालते हैं कि प्रबंदक अच्छे नहीं हैं तब ग्राहम आपको क्या बताते हैं कि अब क्या करना चाहिए? पहला अधिक प्रियाप्त स्टॉक होल्डरों में से कुछ को आस्वस्त होना चाहिए कि एक बदलाओ की आफशता है और उस बिंदू की और काम करने के लिए तैयार होना चाहिए दूसरा स्टॉक होल्डर्स की रेंक और फाइल को प्रोक्सी सामगरी को पढ़ने और दोनों पक्षों के तरकों को तोलने के लिए प्रियाप्त खुला होना चाहिए उन्हें कम से कम यह जानने में सक्षम होना चाहिए कि उनकी कमपनी कब तक एसवल रही है जो इंकमेट मैनेजमेंट के प्रती समर्पन के रूप में करत्रिम अपरादों से अधिक के मांग करने के लिए तयार है तीसरा यह सबसे सहाइक होगा कि जब आंकड़े स्पष्ट रूप से दिखाते हैं कि परिणाम ओसत से नीचे है और अगर यह बाहर के व्यवसाई इंजिनीरों को नीतियों और प्रबंदन की क्षमता पर पारित करने के लिए कौल करने का रिवास बन गया तब भी प्रोक्सी सामगरी क्या है और ग्राहम यह क्यों जोर देते हैं कि आप इसे पढ़ें एक प्रोक्सी व्यवन में एक कमपनी अपनी वारसिक बैठक के लिए एजेंडे की गोशना करती है और प्रबंदकों और निदेशकों के मुआउजे और स्टोक स्वामितों के बारे में व्यवनों का खुलासा करती है साथ ये अंदरूनी सुत्रों और कमपनी के बीच लेंदेन भी करती है तब कमपनी यह प्रोक्सी परतेक शेर धारक को भेजती है जिसके माध्यम से शेर धारकों को वोट करने के लिए कहा जाता है कि किस लेखा फर्म को उस्टकों का लेखा परिक्षन करना चाहिए और निदेशक मंडल में किसे से वापरदान करनी चाहिए यदि आप प्रोक्सी पढ़ते समय अपने सामान्य ग्यान का उप्योग करते हैं तो यह दस्तावेज कोईले की खान में एक कैनरी की तरह होता है यह एक प्रारंबिक चेतावनी प्रनाली है जो यह संकेत देती है कि कुछ गलत तो नहीं हो रहा है फिर भी ओसतन सभी विक्तिगत निवेशकों के लिए एक तियाई और आदे के बीच अपने प्रोक्सी को वोट करने के लिए परेशान नहीं किया जा सकता है लेकिन क्या वे उन्हें पढ़ते हैं अपने प्रोक्सी को समझना और वोट करना हर एक बीट के रूप में एक बुद्धिमा निवेशक बनने के लिए एक मौलिक आफशकता है क्योंकि समाचार का पालन करना और अपने विवेख को वोट देना एक अच्छा नागरिक होना है इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप किसी कमपनी के 10% के मालिक हैं या केवल 1% के मालिक हैं यदि आप कभी भी खुद के शेर के प्रोक्सी को नहीं पड़ते हैं और कमपनी बस्ट हो जाती है तो आपको जिस वेक्ति को दोसी ठहराना चाहिए वह है आप खुद ही हैं यदि आप प्रोक्सी पढ़ते हैं और उन चीजों को देखते हैं जो आपको परेशान करती हैं तो प्रतेक निर्देशक के खिलाब बोर्ड दें ताकि आप उन्हें ऐस्विकार कर सकें और वार्शिक बैठंग में भाग लें और अपने अधिकारों के लिए बोलें और स्टा हम का एक और विचार भी था जो आज के निवेशकों को लाप दे सकता है एक या अधिक पेशेवर और सुतंतर निवेशकों के चैयन के माध्यम से प्राप्त होने वाले फाइदे ये हैं कि आपको या किसी को व्यापक व्यावसाई कनुवव होने चाहिए जो उद्दम की आ कालिकों को चिंतित करता है क्या व्यावसाई बाहरी स्टोप होल्डर के लिए परेणाम दिखा रहा है जो उचित प्रबंदन के तहट इसकी उमीद की जा सकती है यदी नहीं तो क्यों और इसके बारे में क्या किया जाना चाहिए कोई केवल उस अडचन की कलपना कर सकता है जो कि ग्राहम का प्रस्ताव कार्पोरेट कार्नियो और गॉल्फिंग दोस्तों के बीच होगा जो आज के सुतंतर निदेशकों में से कई का गठन करते हैं वैसे यह किसका पैसा है अब ग्राहम की दूसरी कसोटी पर नज़र डालते हैं चाहिए प्रबंदन बाहरी निवे के साथ क्या करना है वे अच्छी तरह से जानते हैं ग्राहम ने इस प्रबंद की अदूर बहावना के माध्यम से यह देखा एक कमपनी का प्रबंधन व्यावसाय को अच्छी तरह से चला सकता है और फिर भी बाहर के स्टोक होल्डर्स को उनके लिए सही परिनाम नहीं दे स क्योंकि उसकी दक्षता संचालन तक ही सीमित है और यह पूंजी के सर्वत्म उप्योग तक सीमित नहीं है उसल संचालन का उदेश्य कम लागत पर उत्पादन करना और बेचने के लिए सबसे अधिक लाबदाएक रास्ता ढूनना है उसल वित के लिए आवशक है कि स्टाक कोर्डर्स का पैसा उनके हित के लिए सबसे उप्योगत रूपों में काम करें यह एक ऐसा सवाल है जिसमें परबंदन की बहुत कम रूची होती है वास्तों में यह लगबग हमेशा मालिकों से उतनी ही पूंजी चाहता है जितना कि वह अपनी वित्य समश्याओं को कम करने के लिए समभवत्य प्राप्ट कर सकता है इस परकार विशिष्ट परबंधन आवशक्ता से अधिक पूंजी के साथ काम करेगा अगर स्टोकदार की से अनुमुति देते हैं तो वे अक्सर ऐसा करेंगे 1990 के दसक के अंत और 2000 के दशक के शुरुवात में अगरनी टेकनोलोजी कमपनियों के परबंधन ने इस डैड़ी नोज बेस्ट रववये को एक नए टोप पर ले गए यह तरक इस तरह से चला आपको लाभांस की मांग क्यों करनी चाहिए जब हम उस नगदी को आपके लिए निवेश कर सकते हैं और इसे बढ़ते शेयर मुल्य में बदल सकते हैं जिस तरह से हमारे स्टोक में बढ़ोतरी हो रही है उस पर गोर करें इससे यह साबित होता है कि हम आपके पैनी को डॉलर में बदल सकते हैं एविश्वस नियरूप से निवेशक इसके लिए हुक, लाइन और सिंकर हो गए डेडी नोज बेस्ट इस तरह का सू समाचार बन गया जो 1999 तक केवल 3.7% कमपनियों ने पहली बार जनता को अपना बुक्तान किया, 1960 के दसक में सभी IPO ओस्तन 22.1% से नीचे थे, बस देखें कि लाभाश का बुक्तान करने वाली कमपनियों का परतिशत दूर हो गया, लेकिन डेडी नोज बेस्ट 4 पाई के अलावा कुछ भी नहीं था, जबकि कुछ कमपनियों ने अपने नगदी को अच् स्रेणियों में चले गए, जो पहली थी कि वे बस इसे बरबाद कर रहे थे, और दूसरी थी जो इसके तेजी से डेहर लगा रहे थे, लेकिन वे संभावताई से खर्च कर सकते थे, पहले समू में उधरन के लिए किराने का सामान और गैसोलीन में ना समझ उद्दम कर दिया, एशपोर्ट.com ने रिकोर्ड अब तक के दो सबसे बड़े नुकसाम, 2001 में जेडियस यूनिसेप के 56 बिलियन डॉलर और एयोल टाइम वारनर के 99 बिलियन डॉलर खत्म कर दिये, 2002 के बाद कमपनियों ने लाभाश का बुगतान नहीं करने का फैसला किया, जब अबनियों के साथ विले करने के लिए ऐसे समय में जब उनके शेरों का अत्याधिक पर चलन हुआ। इसलिए वास्त्विक सबूत स्पस्ट रूप से दिखाते हैं कि कई कमपनिया यह नहीं जानती है कि अतिरिक्त रिटर्न में अतिरिक्त नगदी को कैसे बदला जाए। प्राइव रदी की ओसत्दर 3.9 अंक अधिक थी जब लाभाश कम होने पर भी लाभाश अधिक थी। कोलंबिया के लेखा प्राध्यापक डोरोन निसीमोर अमीर जीव ने पाया कि जो कमपनिया अपने लाभाश को बढ़ाती है उन में ने केवल बहतर स्टोग रिटर्न होते हैं बलकि लाभाश वरदी कम से कम चार साल के लिए लाभाश परिवर्तन के बाद भविश्य के मु अप्तान करना महान परिणामों की गारंटी नहीं देता है लेकिन इससे पहले कि वे इसे या तो दूर कर सकते हैं या प्रबंदकों के हातों से कम से कम कुछ नगत निकालकर विशिष्ट स्टोग की वापसी में सुधार करते हैं कम पर बेचना अधिक पर खरीदना इस तरक के बारे में कि कमपनियां अपने शेरों को वापस खरीद कर बेहतर उपयोग के लिए अतिरिक नगदी कैसे डाल सकती है जब कोई कमपनी अपने स्टोग में से उसका पुनर खरीद करती है तो इससे उसके बकाया शेरों की संख्या कम हो जाती है यहां तक कि अगर इसकी शुद आई फ्लेट रहती है तो कमपनी की प्रती शेर आई बढ़ेगी क्योंकि इसकी कुल कमाई कम शेरों में फैलेगी बदले में यह स्टोक मुल्या को भी उपर उठाती है लाभांस के विपरित अभी तक बेहतर यह है कि एक बाई बैक उन निवेशकों के लिए करमुकत है जो अपने शेरों को नहीं बेशते हैं इस प्रकार यह उनके कर बिलको बढ़ाए बिना उनके स्टाक के मुल्या को बढ़ाता है और अगर शेर सस्ते हैं तो उन्हें पुनर खरीद करने के लिए अतिरिक्त नगत खर्च करना कमपनी की पूंजी का एक उत्करष्ट उपयोग होता है यह सब सिधान्त में सच है दुर्भाग्य से वास्त्विक दुनिया में शेर बाई बैक एक एसे उदेश्य की सेवा के लिए आए हैं जिसे केवल पापी की रूप में वर्नित किया जा सकता है अब जब स्टोक ऑप्शन की ग्रांट एक्जिकुटिव मुआवजे का एक बड़ा हिस्सा बन गई है तो कई कमपनियां विसेश रूप से हाई टेक उध्योगों में उन स्टार्क ऑप्सन्स का उप्योग करने वाले परवंद्गों को देने के लिए सेंकडों लाखों शेर जारी करने चाहिए लेकिन इससे शेरों की संख्या बकाया हो जाएगी और प्रती शेर कमाई कम हो जाएगी इसका कमजोर पढ़ने का परतिकार करने के लिए कमपनियों को वापिस मुड़ना चाहिए और खुले बाजार में लाखों शेरों की पुनर खरीद करनी चाहिए साल 2000 तक कमपनिया 1980 में 4.8% तक अपने स्वेंके शेरों को पुनर खरीद करने के लिए अपनी कुल शुद आए का 41.8% घर्च कर रही थी एक नजर सौफ्टेर दिगज औरेकल कार्परेशन पर डालते हैं एक जून 1999 और 31 मई 2000 के भी औरेकल ने अपने वरिष्ट अधिकारियों को 101 मिलियन शेर जारी किये और 484 मिलियन डॉलर की लागत से करमचारियों को 26 मिलियन और अन्य को 27 मिलियन डॉलर दिये इस बीच परती शेर आए के विखल्प को परती शेर अपनी आए को कम करने से रोकने के लिए और एकल ने 5.3 मिलियन डॉलर यानि उस वर्ष के कुल राजा सव का 52 परतीसत खर्च किया स्टोक के 290.7 मिलियन शेरों को वापस खरीदने के लिए और एकल ने 3.53 परतीसत परती शेर की ओसत कीमत पर अंदरुनिस उत्रों को स्टोक जारी किया और इसे 18.27 डॉलर की ओसत कीमत पर दोवारा खरीद लिया कम पर बेचें उच पर खरीदें क्या यह शेर धारक के मुल्य को बढ़ाने का कोई तरीका है 2002 तक और एकल का स्टाक साल 2000 के अपने मुल्य के आधे से भी कम हो गया था अब जब इसके शेर सस्ते थे तो और एकल ने और श्टाक खरीदने की जल्दवाजी की एक जून 2000 और 31 मई 2002 के बीच और एकल ने अपने पुनर खरीद को 2.8 बिलियन पर काट दिया जाहिर तोर पर क्योंकि इसे अधिकारियों और करमचारियों ने उस उस वर्ष कम विकल्पों का उप्योग किया था दरजनों अन्य परोदोगी की कमपनियों के समान कम पर बेचना उच पर खरीद पैटरन स्पष्ट था यहां क्या चल रहा है यहां पर दो आस्रे जनक कारक काम कर रहे हैं जिन में पहला है कमपनियों को तब कर में छूट मिलती है जब आधिकारी और करमचारी स्टोक विकल्पों का उप्योग करते हैं उधारन के लिए साल 2000 के बाद से 2002 के वित्यव वर्स में और एकल ने कर लाब में 1.69 बिलियन डोलर का भुगतान किया क्योंकि अंदरुनी सुत्रों ने ओप्शन्स पर कैश किया था स्प्रिंग कॉर्प्स ने 1999 और 2000 में ओप्शन मुनाफे में 1.9 बिलियन डोलर में बंद अपने अधिकारियों और करमचारियों के रूप में कर लाब में 688 मिलियन डोलर का निवेश किया दूसरा स्टोक ओप्शन के साथ भारी मुवावजा देने वाले एक वरिष्ट कारेकारी के पास लाबांश पर स्टोक बाई बैक के पक्ष में एक निहित स्वार्थ होता है जो इस तरह है कि तकनिकी कारणों से मुल्य में ओप्शन्स बढ़ते हैं जब किसी शेयर की कीमत में उतार चड़ाव अधिक चरम पर होता है जो एक शेयर की कीमत की एस्टरिता को गटाता है इसलिए यदि परवंदक लाबांश में व्रदी करते हैं तो वे अपने स्वें के स्टाक विकल्पों के मुल्य को कम कर देते हैं कोई आस्टरिय नहीं कि CEO वेतन लाबांश की तुलना में बहुत अधिक स्टोक खरी देंगे चाहे इस बात की परवा किये विना की शेयर कितने ओरलेवड हो सकते हैं या बाहर के शेयर धारकों के संसादनों को कैसे बरबाद कर सकते हैं उनके पसंद के ओपन आप्शन्स रखें अंत में डूबे उवे निवेसकों ने अपनी कमपनियों को ओवरपे अधिकारियों को उन तरीकों से मुक्त करने के लिए सोतंतर रूप से दिया है जो बस अचेतन थे साल 1997 में एपल के को फाउंडर स्टीव जोब्स कमपनी के अंतरी मुख्य कारियकारी के रूप में कमपनी में वापस आए पहले से ही एक धनी व्यक्ति जोब्स ने प्रती वर्ष एक डॉलर का नगत वेतन लेने पर जोर दिया 1999 के अंत में किसी भी मुखाउजे के बिना पिछले ड़ाई सालों के लिए सीईयों के रूप में कारियक करने के लिए जोब्स को बोर्ड ने उन्हें धन्यवाद के साथ गल्प स्ट्रीम जेट देने का फैसला किया जो 90 मिलियन डॉलर की कमपनी की लागत पर परस्तूत किया गया था अगले महिने जोब्स अपने नोकरी के शेर्ट से अंतरीम छोडने के लिए सहमत हुए और बोर्ड ने उन्हें 20 मिलियन शेरों पर ओप्संस के साथ पुरुशकर्ट किया इस तरह के ओप्शन्स अनुदान के पीछे सिधांत बाहरी निवेशकों के साथ परबंदकों के हितों को संरेक्षित करना है यदि आप एक बाहरी एपल शेर दारक हैं तो आप चाहते हैं कि इसके परबंदकों को केवल तभी पुरुशकर्ट किया जाई जब एपल का स्टोक बेहतर परतिफल अर्जित करे संबावताय आपके और कंपनी के अन्य मालिकों के लिए कुछ और उचित नहीं हो सकता है लेकिन वानगार्ड फंड के पूर वद्धेक्स जोन गोगल बताते हैं लगबग सभी प्रबंदक अपने विकल्बों का उप्योग करने के तुरंत बाद प्राप्त स्टोक को बेशते हैं ततकाल लाब के लिए लाखों शेरों को डंप करना संबावताय कंपनी के वफादार दिर कालिन शेर धारकों के साथ उनके हितों की रक्षा कैसे कर सकता है जोब्स के मामले में यदि एपल स्टाक 2010 की शुरुवात में सालाना 5% की दर से बढ़ता है तो वह 548.3 मिलियन डॉलर में अपने उप्शन्स को भुना सकेंगे दूसरे शब्दों में भले ही एपल का शेर कुल शेर बाजार के आदे से अधिक दिर कालिन ओसत पर्तिफल से बेहतर कमाई करता हो जोब्स एक आदे बिलियन डॉलर के विंड फॉल को उतारेंगे क्या यह एपल के शेर धारकों के साथ अपने हितों को रक्षित करता है या उस भरोसे को खराब करता है जो एपल के शेर धारकों ने निदेशक मंडल पर रखा है प्रोक्सी स्टेटमेंट को सतरक्रा से पढ़ते हुए बुद्दिमान मालिक किसी भी कार्यकारी मुआउजे की योजना के खिलाब मददान करेगा जो कंपनी के 3% से अधिक शेर को परबंदकों को बकाया में बदलने के लिए विकल्प अनुदान का उप्योग करता है इसके लिए आपको किसी भी योजना को विटो करना चाहिए जो बेहतर परिणामों के उचित और स्थाई उपाए पर विकल्प अनुदान नहीं बनाता है कम से कम 5 साल की आउदी के लिए एक यी उद्ध्योग में ओसत स्टोक को बेहतर बनाने के लिए कोई भी सीयो कभी खुद को अमीर नहीं बना सकता है यदि उसने आपके लिए खराब परिणाम उत्पन किये है अंतिम विचार ग्राम के इस सुजाओ को फिर से देखें कि प्रतेक कमपनी के सुतंतर बोर्ड के सदश्यों को शेर धारकों को लिखित रूप से इस बात की सूचना देनी चाहिए कि क्या उसके सही मालिकों की और से व्यवसाई का परबंदन ठीक से किया है तब क्या होगा यदि सुतंतर निदेशक भी लाभाश और सेर पुनर खरीड पर कंपनी की नीतियों को सही ठहराने लगे क्या होगा अगर उन्हें यह वर्णन करना होगा कि उन्होंने कैसे निर्धारित किया है कि कंपनी के वरिश परबंदक ओवरपेट नहीं थे और तब क्या होगा अगर हर निवेशक एक बुद्धिमान मालिक बने और वास्तों में उस रिपोर्ट को पढ़ें धन्यवाद हिंदी ओडियोबुक डोट कॉम आपका दिन शुब हो दा इंटेलिजेंट इन्वेस्टर अध्याए 20 सुरक्षा का मार्जन के रूप में निवेश की केंद्रिया आउधारना यदि हम अनपेक्षित संभावनाओं के ब्रमांड में एप्रत्यासित का अनुमान लगाने या एप्रत्यासित की उमीद करने में विफल रहते हैं तो हम खुद को किसी की दया या एसी किसी चीज की दया पर निर्वर मान सकते हैं जिसे क्रमबद, श्रेणीबद या आसानी से देखा नहीं जा सकता सबसे पहले खोना नहीं है जो खिम क्या है आपको इस बात का उत्तर उस आधार पर मिलेगा कि आपने इस परशन को कब और कहां पूछा है जैसे 1999 में जो खिम का मतलब पैसा कोना नहीं था इसका मतलब किसी और से कम पैसा कमाना था कई लोगों को डर था कि एक दिन उनसे बारवे की उटगराएगा और तब वे दिन वे दिन ट्रेडिंग करेंगे और डोटकॉम के शेरों से भी ज्यादा अमीर हो जाएंगे फिर 2003 के जोखिम से काफी हद तक यह मतलब निकल गया कि शेर वाजार में तेजी आ सकती है तब तक कितने भी नीचे गिरते रहो जब तक कि जो कुछ तुम्हारे पास बचा था वह भी चला जाए और आपको पता भी ने चले हलांकि इसका आर्थ लगबग चंचल और उतार चड़ाओ वाला हो सकता है क्योंकि वित्या बाजार खुद को जोखिम में डालते हैं जोखिम में कुछ गहरा और स्ताई गुन होता है जो लोग सबसे बड़ा रिस्क लेते हैं और वे बुल बाजार में सबसे बड़ा लाब कमाते हैं वे लगबग हमेशा बेर बाजार में सबसे खराब रूप से चोटिल होते हैं और एक बार जब आप बहुत ज़्यादा पैसे खो देते हैं तो आपको एक कठिन दोड या कैसे नो जुआरी की तरह उसे वापिस पाने के लिए और भी सक्त हो जाना चाहिए आपको तब तक लगे रहना चाहिए जब तक आप अभूत परोरोप से काम्याब नहीं होते तब तक इसके लिए एक नुस्का है जब वार्ट हाइम एंड कमपनी के प्रसिद फाइनेंसर जेके कलिंगे स्टेन के लंबे करियर में सब कुछ जानने के लिए पूछा गया कि अमीर कैसे बने तो कलिंगे स्टेन ने जवाब दिया हार मत मानो मतलब कल्पना कीजिए कि आप एक एसा स्टोक खरीते हैं जो आपको लगता है कि एक वर्स में यहां तक कि अगर स्टोक तब भी बाजार की वापसी को दुगना कर देता है तो बाजार से आगे निकलने में आपको सोला से अधिक साल लगेगे क्योंकि आपने बहुत अधिक भुगतान किया है और शुरुवात में बहुत अधिक हो दिया है कुछ पैसे खोना निवेश का एक अनिवारिय हिस्सा है और इसे रोकने के लिए आप कुछ नहीं कर सकते लेकिन एक बुद्धिमान निवेशक होने के लिए आपको यह सुनिश्चित करने के जिम्मेदारी लेनी चाहिए कि आप कभी भी अपने पैसों का नुकसान ने करें हिंदू धरम में धन की देवी लक्षमी को अकसर फाइवर स्टिप्स पर खड़े होकर चित्रित किया जाता है जो पलक जबकते ही दूर हो जाती है उसे प्रतिकात्मक रूप से रखने के लिए लक्षमी के कुछ भग उनके प्रतिमा को कपड़े की पटियों से ढख देंगे या फर्ष पैर पर रख देंगे बुद्धिमान निवेशक के लिए ग्राहम की सुरक्षा का मार्जिन एक ही कारिय करता है जिससे किसी निवेश के लिए बहुत अधिक बुगदान करने से इंकार करके आप उन आउसरों को कम कर देते हैं जिन से आपका धन कभी भी नश्ट हो जाएगा या अचानक नश्ट हो जाएगा इस पर विचार करें डिसंबर 1999 में स्वाप्त होने वाली चारती माईयों में फाइवर आप्टिक्स कमपनी जेडियस यूनिपेज कार्प ने शुद बिकरी में 673 मिलियन डॉलर कमाए जिस पर इसे 313 मिलियन डॉलर का नुकसान हुआ इसकी कुल मूर्च संपती 1.5 बिलियन डॉलर थी फिर भी 7 मार्च 2000 को जेडियस यूनिपेज के शेर में 153 डॉलर का हिस्सा था जिससे कमपनी को कुल 143 बिलियन डॉलर का कुल बाजार मुले मिला और फिर न्यू एरा के शेरों की तरह यह दुरुगट नागरस्त हो गया जो कोई भी उस दिन इसे खरीदा था और 2002 के अंत तक उससे जुड़ा रहता उसने इन संभावनाओं का सामना किया यदि आपने 7 मार्च 2000 को जेडियस यूनिपेज को 153.421 डॉलर के अपने चरम मुले पर खरीदा था और फिर भी इसे साल 2002 के अंत तक रखा तो वापसी की विविन वार्चिक ओसत दरों पर आपको अपनी खरीद मुले पर वापस आने में कितना समय लगेगा यहां तक की 10% वार्चिक रिटर्न की मजबूत दर पर इस अतिक खरीद पर भी 43 साल से अधिक समय लगेगा जोखिम हमारे स्टोक में नहीं बलकि अपने खुद में है जोखिम दूसरे आयाम में मौजूद है यानि आपके अंदर यदि आप यह समझते हैं कि आप वास्तों में किसी निवेश को कितना बेहतर समझते हैं या कीमतों में एक ऐस्ताई गिरावट को समझालने कि आपके ख्षमता में नहीं है तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप क्या करते हैं या बाजार कैसा है अंतते वितिय जोखिम यह तै करता है कि आपके पास किस परकार के निवेश हैं और आपकी इस तरह के निवेशक हैं यदि आप जानना चाहते हैं कि वास्तों में जोखिम क्या है तो अपने नजदी की बातरूम में जाएं और दरपन को देखें कांच से जो आपको देख रहा है वही जोखिम है जैसा कि आप खुद को आईने में देखते हैं वैसे आपको क्या देखना चाहिए नोबेल पूरुसकार विजेता मनोवगयनिक डेनियल का हनमेन उन दो कारकों की व्याख्या करते हैं जो अच्छे निरने लेते हैं पहला सही तरह से कैलिबरेटेड आतम विश्वास क्या मुझे यह निवेश समझ में आता है और मुझे लगता है कि मैं इसा कर सकता हूँ दूसरा सही परत्यासित पस्तावा अगर मेरा विश्लेशन गलत निकला तो मैं कैसे परतिकरिया करूँगा क्या पता लगाने के लिए कि क्या आतम विश्वास अच्छी तरह से कैलिबरेट किया गया है दरपण में देखें और खुद से पूछें क्या संभावना है कि आपका विश्लेशन सही है पहला मेरे पास कितना अनुबव है अतीत में इसी तरह के फैसलों के साथ मेरा ट्रेक रिकोर्ड क्या है दूसरा अन्य लोगों का विसिस्ट ट्रेक रिकोर्ड क्या है जिन्होंने अतीत में यह कोशिश की है तीसरा अगर मैं खरीद रहा हूं तो कोई और बेच रहा है यह कैसे संभाव है कि मैं कुछ ऐसा जानता हूँ जो इस दूसरे व्यक्ति या कमपनी को नहीं पता है पांचुमां क्या मैंने गंणना की है कि मेरे करों और व्यापार की लागतों के बाद भी इस निवेश को खरीदने के लिए मुझे कितना निवेश करने की आवशकता है अब आईने में देखें कि क्या आप उस तरह के व्यक्ति हैं जो अपने फस्तावे का सही अनुमान लगाता है अपने आप से पूछने से शुरुवात करें क्या मैं पूरी तरह से परिणामों को समझ सकता हूँ यदि मेरा विशलेशन गलत हो गया है तो अगर मैं सही हूँ तो मैं बहुत पैसा कमा सकता हूँ लेकिन क्या होगा अगर मैं गलत हूँ समान निवेशों के एतियासिक परदर्शन के आधार पर मैं कितना ख़ो सकता हूँ दूसरा क्या मेरे पास अन्य निवेश है जो मुझे इस बात से रूब रू कराएंगे क्या मैं इस नई निवेश के साथ अपनी बहुत अधिक पूंजी जोखिम में डाल रहा हूँ तीसरा, जब मैं खुद से कहता हूँ आपको जोखिम के लिए एक उच्छ सहिस्नू होना चाहिए मुझे कैसे पता चलेगा क्या मैंने कभी किसी निवेश पर बहुत पैसा खो दिया है इसे कैसे महसूस किया क्या मैंने अधिक खरीदा या क्या मैंने जमानत दी चोथा, क्या मैं अपनी इच्छा शक्ती पर भरोसा कर रहा हूँ कि मुझे गलत समय पर ऐस एहज होने से रोके या क्या मैंने निवेश अनुमंद पर अस्ताक्सर करके और डॉलर के जर्ये अपने स्वें के ओसत लागत व्यवहार को अग्रीम रूप से नियंद्रित किया है मनो वैग्यानिक पॉल सलोविक के सब्दों में आपको हमेशा याद रखना चाहिए कि जोखिम दो अवयवों की समान कुराक से पीसा जाता है संभ्यावता और परिनाम निवेश करने से पहले आपको यह सुनिश्चित करना चाहिए कि आपने वास्तिक रूप से सही होने की अपनी संभावना का आंकलन किया है और आप गलत होने के परिनामों पर कैसे प्रतिकिरिया देंगे बर्न स्टीन का निश्कर्श यह है कि एनिश्चित अता की स्थिति में निर्ने लेने में परिनामों को संभावनाओं पर हावी होना चाहिए हम भवीश्य को कभी भी नहीं जान पाते है इसी परकार ग्राहम ने आपको यह हर बात में याद दिलाया है कि बुद्धिमान निवेशक को केवल विशलेशन प्राप्त करने पर ध्यान के अंदरित नहीं करना चाहिए यदि आपका विशलेशन गलत हो जाता है तो आपको नुकसान के खिलाब भी सुनिश्चित होना चाहिए आपके निवेश के जीवन काल में कुछ बिंदू पर कम से कम एक गलती करने की संभावना लगबग 100% है और उन बादाओं को पार करना पूरी तरह से आपके नियंतर्ण से बाहर है हालांकि आपके पास गलत होने के परिणामों पर नियंतर्ण है कई निवेश को ने 1999 में अपने सभी पैसे को डोटकॉम स्टोग में डाल दिया 1999 में मनी मैगजिन द्वारा 1338 अमेरिकियों के एक ओनलाइन सर्विक्षन में पाया गया कि उन में से लगबग दस्वे हिस्से में इंटरनेट शेरों में कम से कम 85% पैसा लगाया था उन्होंने सुरक्षा के एक मार्जन के लिए ग्राहम की कोल को अंदेखा किया कि वे सही होने की संभावनाओं को जानते थे उन्होंने गलत होने के परिणामों से खुद को बचाने के लिए कुछ नहीं किया बस अपनी होल्डिंग्स को स्ताई रूप से विविद्धा पूर्ण रखते हुए आप मिस्टर मार्केट के नवीन तम सबसे लोगपरिये फैशन पर पैसे लगाने से इनकार करते हुए आप यह सुनिश्चित कर सकते हैं कि आपकी गलतियों के परिणाम कभी भी वयावय नहीं होंगे कोई फर्क नहीं पड़ता कि मिस्टर मार्केट आपको क्या परिणाम देता है बस आप हमेशा एक शांत आतों विश्वास के साथ कहे पाएंगे कि यह समय भी निकल जाएगा धन्यवाद हिंदी ओडियो बुक डोट कॉम आपका दिन शुब हो